Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. Ancient godly monarch chapter 401 to 410। इस वक्त आदित्य थोड़ा उदास महसूस कर रहे थे। वह जोंग कियान से बस परिचित था और फिर भी उसके साथ जोंग कबीले द्वारा काम पर रखे गए व्यक्ति के रूप में व्यवहार किया जा रहा था। और अब ऐसे लोग भी थे जो उससे निपटना चाहते थे। क्या बकवास है। उसकी टकटकी जोंग कियान पर आगे बढ़ गई, केवल उसे देखने के लिए उसी तरह अपनी हथेलियों के साथ विस्फोट किया जैसे कि देदीप्यमान तलवार की किरणें चमक रही थीं, जो उसके सामने तैरती हुई कई भयानक तेज तलवारों में बदल गई। वह फिर मुड़ा और आदित्य से बोला, भाई किन, इस मामले का तुमसे कोई लेना देना नहीं है। तुम पहले चले जाओ, वे वास्तव में मेरे साथ कुछ करने की हिम्मत नहीं करेंगे। आप छोड़ना चाहते हैं? क्या आपको लगता है कि आप सफल हो पाएंगे? बीच में बैठी मादा ठंडी सूंघती है, जैसे उसके हाथ में तेज तलवार दिखाई दे रही हो। स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी की तीन प्रमुख शक्तियों में से लगभग सभी ने अपनी खेती को तलवारों पर केंद्रित किया। आदित्य ने तेज तलवार की नोक को अपनी ओर इशारा करते हुए महसूस किया, उसके तेज को उसके खिलाफ उबाऊ महसूस किया। उसने अपने दिल में आह भरी, ये विरोधी युआनफू के नौवें स्तर पर थे और काफी मजबूत थे। लेकिन दुख की बात है कि युआनफू के नौवें स्तर के विरोधी उल्लेख के योग्य भी नहीं थे। बेहतर होगा आप अपनी तलवार हटा लें, आदित्य ने महिला की ओर देखा और भावहीन होकर बोला। मैं किन अभी स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में आया हूं और मैं किसी के खिलाफ लड़ने को तैयार नहीं हूं। हम उस महिला ने स्पष्ट रूप से उसके शब्दों की सराहना नहीं की। उसके भौहों के केंद्र में हत्या का इरादा इकट्ठा हो गया, जैसे ही उसने प्रतिवाद किया, चूंकि आपको जोंग कबीले द्वारा काम पर रखा गया है, आपको नियमों पर बहुत स्पष्ट होना चाहिए। आपको नौसिखिया होने का दिखावा क्यों करना पड़ता है, दूसरों से झूठ बोलना पड़ता है? वह किस उद्देश्य की पूर्ति करता है? और चूंकि तुम पहले से ही इस मामले में उलझे हुए हो, तुम्हें पहले से ही मौत के लिए तैयार रहना चाहिए। ली नियान, इतना बर्बर होना बंद करो। जोंग कियान की तलवार प्रकार की सूक्ष्म आत्मा हवा में मंडराते हुए आगे निकल गई, युद्ध के इरादे को विकीर्ण कर रही थी। मैं किसी निर्दोष को बख्शने के बजाय किसी को अन्यायपूर्ण तरीके से मारना पसंद करूंगा जो दोषी हो सकता है। ली नियान की आवाज में एक जानलेवा ठंडक थी। ओह, क्या तुम मेरे जोंग कबीले के लोगों को सिर्फ इसलिए धमका रहे हो क्योंकि तुम संख्या में जीतते हो? दूर से एक ठंडी खर्राटे आई। तेज गति से हवा को चीरती हुई उड़ती हुई तलवारों की सीटी के रूप में तलवार प्रकाश चमक उठा। उस क्षण में कई लोग जोंग कियान के पास के क्षेत्र में जमा हो गए, ली कबीले के तीनों के बारे में उदासीनता से। नियानेर। फिर भी हवा में एक और आवाज गूंज उठी। उन सब ने सिर झुकाया और उनके मुखड़े बदल गए। लगभग तीस वर्ष की आयु का एक चरित्र एक उड़ती हुई तलवार के ऊपर खड़ा था, जो उन सभी को घूरते हुए एक असाधारण आभा दिखा रहा था। ली रैन जोंग कबीले के लोगों के भाव अविश्वसनीय रूप से भद्दे हो गए जब उन्होंने इस व्यक्ति के आगमन को देखा।
ली कबीले में ली रैन का दर्जा काफी ऊंचा था। उसने तीस साल की उम्र में स्वर्गीय सप्तऋषि क्षेत्र में कदम रखा था और उसका युद्ध कौशल आश्चर्यजनक था। उन्हें उत्कृष्ट प्रतिभा वाले दुर्लभ कुलीनों में से एक माना जा सकता है, जो युवा पीढ़ी में सबसे मजबूत हैं। उसकी तलवार सुंदर बिजली की तरह थी, जो लोगों को इतनी जल्दी मारती थी कि उनकी तलवारों पर खून के धब्बे पड़ने से पहले ही वे मर जाते थे। निकट भविष्य में स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी की तीन प्रमुख शक्तियों ने तलवार की चट्टान के समतल क्षेत्रों के आसपास निष्कर्षण के दस साल के अधिकारों के लिए होड़ करने का इरादा किया। यह एक अत्यंत महत्वपूर्ण मुद्दा था। उनके लिए आपसी शत्रुता की स्थिति में खींचे गए खंजरों से अपने दांतों को नोचने के लिए पर्याप्त था। यह युवा पीढ़ी के सदस्यों के लिए विशेष रूप से सच था, क्योंकि वे इस पूरे आयोजन के केंद्र बिंदु थे। इसलिए जब ली कबीले के इन लोगों को पता चला कि आदित्य को जोंग कबीले द्वारा काम पर रखा गया है, तो उन्होंने उससे निपटने के लिए खुद को तैयार किया। अंत में आदित्य पर उतरने से पहले ली रैन की पैनी नजर सभी पर पड़ी। उसकी आंखों की तीव्रता आदित्य को भेदने में सक्षम लग रही थी, फिर भी ली नियान की ओर मुड़ने से पहले उसकी निगाहें केवल एक पल के लिए टिकी थीं। नियानर, क्या चल रहा है? यह व्यक्ति अफवाह फैलाने वाला शुरुआती तलवार कृषक था जो स्वॉर्ड रेवरेंस प्रीप्रेसिस में अभ्यास कर रहा था। लेकिन हमें पता चला कि यह सब झूठ था। वह पहले से ही तलवार चलाने में कुशल था और जोंग कबीले द्वारा काम पर रखा गया है। ली नियान ने शांति से बात की। ली रैन की नजरें वापस आदित्य पर टिक गईं और उन्होंने अलग भाव से कहा, इसमें मैं तुम्हें धमका नहीं दूंगा। ली नियान के खिलाफ लड़ो और अगर तुम जीत गए तो तुम जाने के लिए स्वतंत्र हो। क्या होगा अगर मैं हार गया? आदित्य का चेहरा बेहद उदासीन नजर आ रहा था। हाल ही में एक स्वर्गीय सप्तऋषि संप्रभु, वह मूल रूप से उसके जैसा ही स्तर था। वह ली रैन से बिल्कुल भी नहीं डरता था। भविष्य में जब आप मंच पर लड़ने के लिए जोंग कबीले का प्रतिनिधित्व करते हैं तो हार का मतलब मौत है। चूंकि यह मामला है तो अगर आप आज यहाँ हारते हैं तो आपको पहले से ही पता होना चाहिए कि क्या होगा। ली रैन ने लापरवाही से बात की, जैसे कि वह बिना किसी महत्व की बात कर रहा हो। आदित्य ठंडी हंसी। अगर वह जीत गया तो जा सकता है, लेकिन अगर वह हार गया तो इसका मतलब मौत है। अपनी बाहों को फड़फड़ाते हुए आदित्य ने अभिनय के लिए तैयार एक कदम आगे बढ़ाया। ली रान, हद से ज्यादा मत जाओ। इस समय जोंग कियान की आवाज निकली। उसकी आंखों में एक निर्मम प्रकाश कौंध गया और उसकी इच्छा के इरादे से उसके सामने एक छोटी सी तेज तलवार प्रकट हो गई। इस तलवार की तीक्ष्णता ने तलवार के इरादे की तीव्रता से पूरे अंतरिक्ष को झकझोर कर रख दिया। यह तलवार मुझे मेरे कबीले के एक बुजुर्ग ने दी थी। मुझे बहुत दूर मत धकेलो या मैं मुआवजे के रूप में ली नियान के जीवन को निश्चित रूप से ले लूंगा। जोंग कियान की अभिव्यक्ति बहुत ठंडी थी। ली नियान का चेहरा बदल गया, असाधारण रूप से भद्दा हो गया। वह तलवार को अपने ऊपर बंद महसूस कर सकती थी। वह तेजी से पीछे हटी, केवल यह देखने के लिए कि छोटी तलवार तुरंत आगे की ओर झूम रही है। तलवार की तीव्रता बढ़ने पर उसके सामने मंडरा रही है। अगर मैं तुम्हें मारना चाहता हूं तो तुम बच नहीं सकते, जोंग कियान की आवाज खतरे की प्रबल भावना से भरी हुई थी। यदि तुम उसे मारोगे तो तुम सब यहाँ मेरे हाथों मरोगे। यी रैन ने कदम आगे बढ़ाया और जैसे ही उसने ऐसा किया, ऐसा लगा जैसे एक विशाल तलवार ने पूरे आकाश को निगल लिया हो। जोंग कबीले के लोगों को ऐसा लगा जैसे उनके शरीर के टुकड़े टुकड़े होने वाले हैं।
यह तलवारों के दूसरे स्तर के जनादेश से दमन था। एक सांस और मैं उसका जीवन काटूँगा, जोंग कियान की आवाज़ बहुत ठंडी थी। उसने फिर आदित्य को देखा और बोला, भाई किन चलते हैं। शुरुआत में आदित्य पहले से ही एक्टिंग के लिए तैयार थे, लेकिन यह देखते हुए कि जोंग कियान उसके साथ एक मित्र के रूप में कैसा व्यवहार कर रहा था, वह जोंग कबीले से कोई परेशानी पैदा नहीं करना चाहता था और इसलिए ऐसा करने से परहेज किया। उसका स्वभाव अब पहले से अलग था। यहाँ तक कि ली रैन भी उसकी आंखों के सामने उल्लेख के योग्य नहीं था। उसे मारना या न मारना, यह केवल इस बात की बात थी कि वह ऐसा करना चाहता है या नहीं। इन गिने चुने विरोधियों में इतनी योग्यता नहीं थी कि वे उनका क्रोध भड़का सकें। थोड़ा सिर हिलाते हुए आदित्य जोंग कियान के साथ चला गया। छोटी तलवार की वह कीनिंग अभी भी ली नियान पर कसकर बंद थी, जिससे उसका चेहरा पीला पड़ गया था क्योंकि वह नपुंसक गुस्से से कांप रही थी। जोंग कियान और अन्य के गायब होने के कई क्षण बाद ही छोटी तलवार हवा में उड़ गई, वापस जोंग कियान के पास लौट आई। अगर मैं उनसे दोबारा मिलता हूं तो मैं निश्चित रूप से उन्हें मार डालूंगा, ली नियान ने शानदार ढंग से कहा। आपके पास जल्द ही ऐसा करने का अवसर होगा, इसके बारे में इतनी जल्दबाजी करने की कोई आवश्यकता नहीं है। उनके समूह के जाने से पहले ली रैन ने शांति से बात की। अभी आदित्य और जोंग कियान जोंग कबीले की ओर बढ़ रहे थे। जोंग कियान ने मुस्कुराते हुए कड़वाहट से अपना सिर हिलाया, कितना खतरनाक है। ली रैन वास्तव में शक्तिशाली है और उसे हमारी पीढ़ी में सबसे मजबूत में से एक माना जा सकता है। वह पहले ही स्वर्गीय डिपर में कदम रख चुका है और अगर यह मेरी तलवार के खजाने के लिए नहीं होता तो हम सभी आज बुरी तरह से पीड़ित हो सकते थे। भाई किन को इसमें फंसाने के लिए मुझे वास्तव में खेद है और विनम्रतापूर्वक आपसे क्षमा मांगता हूं। यह एक छोटी सी बात है, आदित्य ने लापरवाही से उत्तर दिया। भाई किन वास्तव में एक उदार व्यक्ति हैं, जोंग कियान हंसा। यह मामला तलवारों की उस श्रृंखला के अस्तित्व के कारण उत्पन्न हुआ। श्रद्धा तलवार की गहराई में एक प्राचीन दानव तलवार है जो भीतर धंसी हुई है। यह अफवाह थी कि यह स्वर्ग से उतरी है, जबकि अन्य लोगों ने यह भी कहा कि यह तलवार उन शक्तियों से पीछे रह गई थी जो आदिकालीन युग के दौरान एक दूसरे के खिलाफ युद्ध करती थीं। उसी तलवार से चट्टान को ही काट दिया गया था और अभी इस युग में यह अभी भी गहराइयों में बनी हुई है। यह नौ स्वर्गीय परतों के भीतर दानव संरेखित सूक्ष्म नक्षत्रों से राक्षसी प्रकाश को अवशोषित करने में सक्षम है। आखिरकार इसने नीचे तलवारों की एक श्रृंखला बनाई, कभी कभी भयानक राक्षसी जानवरों को प्रकट करने का कारण बना। क्या यह सच है? आदित्य की आंखों में एक तेज रोशनी कौंधी। उन्होंने श्रद्धा तलवार अवक्षेप से निकले हुए महान ऐश्वर्य को देखा था। क्या यह वास्तव में उस भयानक तलवार के प्रहार से पैदा हुआ था जिसने पृथ्वी को काट डाला था? अगर यह सच होता तो वह तलवार कितनी शक्तिशाली होती? हाँ, और उस तलवार की सीमा से कई कीमती तलवारें भी निकली थीं, इसलिए हर दस साल में तीन प्रमुख शक्तियां तीन लोगों को उत्खनन के अधिकारों के लिए चुनाव लड़ने के लिए चुनती हैं। उन्होंने गलती से मान लिया था कि भाई किन हमारे जोंग कबीले के कर्मचारी हैं और इसलिए उन्होंने आपके खिलाफ कार्रवाई करने की कोशिश की। जोंग कियान ने धीरे से समझाया, जैसा कि आदित्य ने समझने में सिर हिलाया। तो यही चल रहा था। प्रतियोगिता के लिए तीनों शक्तियां किसी बाहरी व्यक्ति की मदद ले सकती हैं।
कोई आश्चर्य नहीं कि उन्होंने इतनी संवेदनशील प्रतिक्रिया दी थी और उसे हटाना चाहते थे। विशेषज्ञ तीन शक्तियों में बादलों की तरह सामान्य हैं, लेकिन किसी ने अभी तक अपने लिए राक्षसी तलवार क्यों नहीं पकड़ी है? आदित्य ने आश्चर्य से पूछा। जोंग कियान के चेहरे पर एक कर्कश मुस्कान थी, यह तलवार बहुत राक्षसी है, दूसरों के खून को अवशोषित करने में सक्षम है। पहले वास्तव में ऐसे लोग थे जो इसे प्राप्त करना चाहते थे, लेकिन जैसे ही उन्होंने इसे छुआ, उनके शरीर का सारा खून निकल गया और वे सूखे भूसे में बदल गए। तलवार बहुत भयानक है और कोई भी इसे प्राप्त करने के बारे में सोचने का साहस भी नहीं कर सकता। वास्तव में यह एक दानव तलवार के रूप में अपने नाम पर खरा उतरता है, आदित्य ने सोचा। कुछ और भी विचित्र है। हर साल एक बार दानव तलवार उदासी से भरी चीखें निकालती है, जैसे कि वह एक मालिक के लिए तरस रही हो। हर बार जब रोना शुरू होता है तो राक्षसी ऊर्जा की एक बहुतायत ऊपर के नौ स्वर्गीय परतों में राक्षसी नक्षत्रों से उतरती है, तलवार की श्रृंखला को कंपन और विसर्जित करती है। मुझे पता है कि यह अविश्वसनीय लगता है, लेकिन तलवार की सीमा से जो भी तलवारें निकली हैं, वे सभी राक्षसी तलवारें हैं। वे राक्षसी संरेखित सूक्ष्म ऊर्जा को अवशोषित करने में सक्षम हैं, जो एक राक्षस के आकार जैसा दिखता है, और यहाँ तक कि आगे विकसित होने की क्षमता भी है। जोंग कियान ने बोलते ही अपना सिर हिला दिया। यदि वह व्यक्तिगत रूप से यह सब नहीं देख रहे होते तो उन्हें स्वयं इस पर विश्वास नहीं होता। वह अक्सर सोचता था, क्या भविष्य में कोई ऐसा पात्र होगा जो दानव तलवार पर अधिकार कर सके। इस समय आदित्य और अन्य तलवार कबीले में पहले ही आ चुके थे। जोंग कबीले के प्रवेश द्वार के बाहर नौ विशाल तलवारें पृथ्वी में धंसी हुई देखी जा सकती थीं, जिनमें से प्रत्येक 20 मीटर की ऊंचाई तक पहुंचती थी। एक भयानक तलवार का इरादा हवा में व्याप्त था, इतना मजबूत कि इसने लोगों को बेदम कर दिया। वास्तव में एक प्रमुख शक्ति के रूप में जो तलवारों पर ध्यान केंद्रित करती है, आदित्य ने हंसते हुए नौ तलवारों को देखा। भाई किन बहुत अच्छे हैं, जोंग कियान मुस्कुराया, केवल आदित्य से पूछताछ करने के लिए जोंग कबीले की जड़ें बहुत गहरी हैं, आपका कबीला वास्तव में कितना शक्तिशाली है। जोंग कियान थोड़ा हक्का बक्का रह गया और उसने आदित्य को घूरते हुए जवाब दिया, सच कहूं, मुझे यकीन नहीं है कि मेरा कबीला कितना मजबूत है। लेकिन मैंने एक बार अपने कबीले के स्वामी को यह कहते हुए सुना है कि हमारे जोंग कबीले के शिष्यों को जितना संभव हो उतना लो प्रोफाइल होना चाहिए, दुनिया के सामने अपनी प्रतिभा प्रकट करने के बजाय आरक्षित होने पर गर्व करना चाहिए। इसलिए हमारा जोंग कबीला लापरवाही से दूसरों को अपमानित करने से परहेज करता है। लेकिन यह केवल सामान्य समय के दौरान ही लागू होता है। तलवार की खेती करने वालों के लिए जब वे वास्तव में अपनी प्रतिभा के साथ विस्फोट करते हैं तो उन्हें यह सुनिश्चित करना होगा कि सभी उनके प्रदर्शन से चकाचौंध हो जाएं। उनके हाथों में तलवार के साथ स्वर्ग और पृथ्वी में कुछ भी उन्हें रोक नहीं सकता। अगर कोई है जो सिर्फ इसलिए हमारे सिर पर पांव रखने की हिम्मत करता है क्योंकि हम लो प्रोफाइल बनाए रखते हैं, तो हम तरह तरह से जवाबी कार्रवाई करेंगे। सिर हिलाने से पहले आदित्य का चेहरा थोड़ा जम गया। जोंग कबीले के कबीले के स्वामी के पास चरित्र की ऐसी ताकत थी। संसाधनों और प्रतिभाओं के संदर्भ में उनके पास छिपे हुए भंडार की मात्रा के साथ जोंग कबीले को दो अन्य प्रमुख शक्तियों से डरने की कोई आवश्यकता नहीं थी। आपके कबीले के स्वामी के सिद्धांत मेरे दिल में राग अलापते हैं।
क्या भाई जोंग मुझे उनसे मिलवाएँगे? आदित्य मुस्कुराया, उसके शब्दों ने जोंग कियान को आदित्य के प्रति उत्सुकता से देखा। आप कबीले के स्वामी से मिलना चाहते हैं? हम आदित्य ने हल्के से सिर हिलाया। यह आपको भविष्य में पता चलेगा, मेरे लिए अभी बहुत अधिक बात करना उचित नहीं है। हंसने से पहले जोंग कियान की आँखों में एक तेज रोशनी चमकी, ऐसा लगता है कि अगर मैंने भाई किन को आमंत्रित नहीं किया होता तो भी भाई किन मेरे जोंग कबीले से मिलने की पहल करते। लेकिन कोई बात नहीं, चूँकि भाई किन मेरे कबीले के स्वामी के साथ एक बैठक चाहते हैं, मैं प्रारंभिक परिचय करूँगा और आपके लिए मार्ग प्रशस्त करूँगा। बहुत धन्यवाद, आदित्य ने हाथ जोड़ लिए। उसे उम्मीद थी कि जोंग कबीले उसे निराश नहीं करेगा। हर कोई जानता था कि ग्रैंड जिया में तलवार की खेती करने के लिए कई जगह जा सकते हैं। स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी की तुलना में यान कॉन्टिनेंट सबसे अच्छे स्थानों में से एक था। हालाँकि आदित्य ने यहाँ आना चुना क्योंकि तलवारों के रास्ते पर खेती करने के अलावा उनके मन में एक और उद्देश्य था। लेकिन इससे पहले भाई किन को मेरे साथ तब तक पीना चाहिए जब तक हम दोनों संतुष्ट न हो जाएँ, जोंग कियान ने सीधे सादे ढंग से उत्तर दिया। आदित्य ने मुस्कुराते हुए उसका जवाब दिया। बेशक उत्कृष्ट शराब के साथ मैं इस तरह के निमंत्रण को कैसे अस्वीकार कर सकता हूँ? जोंग कबीले के अंदर एक अध्ययन कक्ष में एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति चुपचाप बैठा था, अपने सिर को नीचे करके स्क्रॉल का अध्ययन कर रहा था। उससे ज़्यादा दूर नहीं, धैर्यपूर्वक खड़े एक युवक का सिलहुट देखा जा सकता था। यह युवक कोई और नहीं बल्कि आदित्य था। जोंग कियान ने अपने वादे को पूरा किया और प्राथमिक परिचय दिया। आदित्य और जोंग कबीले के कबीले के स्वामी के बीच एक बैठक का मौका प्राप्त किया। कई क्षणों के बाद अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने धीरे से अपना सिर झुका लिया। उनके कनपटियों के दोनों ओर केशों में काले रंग के साथ मिश्रित सफ़ेद रंग की धारियाँ थीं। उन्होंने एक आरक्षित आभा का उत्सर्जन किया, फिर भी उस शांत और शांत व्यवहार के भीतर आदित्य भीतर छिपी एक भयानक तीक्ष्णता को महसूस कर सकते थे। उसकी एक नज़र आदित्य आत्मा की बहुत गहराई तक घुसने में सक्षम प्रतीत होती थी। जोंग कियान ने उल्लेख किया है कि आपने हाल ही में स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में कुछ प्रसिद्धि प्राप्त की है। केवल तीन महीनों में तलवारों के शासनादेश के पहले स्तर को पूर्णता सीमा तक समझना। जोंग कबीले के कबीले स्वामी का नाम जोंग था। उसने शांति से पूछताछ की और आदित्य की ओर लापरवाही से देखा। हम्मा आदित्य ने हल्के से अपना सिर हिलाया, जैसे कबीले के स्वामी की आँखों में एक अजीब सी चमक आ गई। तीन महीने में पहले स्तर के जनादेश की पूर्णता सीमा को समझने में सक्षम होना अजीब है। क्या ऐसा हो सकता है कि यह आपकी चौथी सूक्ष्म आत्मा हो? वरिष्ठ बुद्धिमान है, आदित्य मुस्कुराया। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, जोंग यी की आँखों में तेज चमक आ गई। आप पहले से ही सप्तऋषि क्षेत्र में हैं, आपका नाम क्या है? आदित्य। आदित्य ने शांति से कहा, और एक पल बाद जोंग यी की टकटकी में तीखापन और भी बढ़ गया, जो सीधे आदित्य पर निर्देशित तलवार की किरणों जैसा था। एक साल पहले हेवनली फेट रैंकिंग के पहले रैंक वाले आदित्य अभी भी जिनको में वर्मिलियन बर्ड फॉर्मेशन के भीतर फंसे हुए थे, जोंग यी ने आदित्य को देखा। मैं लगभग तीन महीने पहले स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी आया था। उस समय तक मैं फॉर्मेशन की दुनिया से बाहर निकल चुका था, आदित्य ने शांति से अपनी बात जारी रखी। जोंग ही अचानक खड़ा हो गया, उसकी पैनी नज़र अब भारीपन से भर गई थी। हेवनली फेट रैंकिंग का पहला रैंकर उसके जोंग कबीले में क्यों आया था?
जब से तुम आदित्य हो, क्या तुम नहीं जानते कि कितने लोग तुम्हारी जान चाहते हैं? क्या तुम्हें डर नहीं लगता कि इसके बदले मैं तुम्हें पकड़ लूँगा? जोंगी ने आदित्य को गौर से देखा, जैसे एक भयानक तलवार ने अध्ययन कक्ष को घेर लिया हो। तलवार उपयोगकर्ताओं को अपने दिल का पालन करना चाहिए और वह करना चाहिए जो वे करना चाहते हैं, अपने सिर को ऊँचा रखते हुए नौ स्वर्गों पर गर्व से हंसते हैं। कबीले के स्वामी के पास पूरा जोंग कबीला एक लो प्रोफ़ाइल रखता है, अपनी असली शक्ति का प्रदर्शन नहीं करता है। मुझे आश्चर्य है, क्या आपकी रगों में गर्म खून ठंडा हो गया है? आदित्य ने उत्तर नहीं दिया, बल्कि दूसरे प्रश्न का उत्तर देने का विकल्प चुना। जोंग यी की भौहें गहरी हो गईं। आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं? यहाँ तुम्हारा क्या प्रयोजन है? जोंग कबीले की तलवार को नियंत्रित करने के लिए आदित्य ने कबीले के स्वामी की आँखों में सीधे देखा जैसे कि उसके भीतर एक भयानक रोशनी चमक रही हो। उसने अपनी बाहें फैलाई, केवल यह देखने के लिए कि उसकी हथेलियों में एक प्राधिकरण टोकन जकड़ा हुआ है। उस पल में जोंग यी का शरीर हिंसक रूप से कांपने लगा, जैसे कि उसके दिमाग में अनगिनत बिजली गिर गई हो। भयानक तलवार आदित्य पर दबाव डाल सकती है, फिर भी आदित्य शांति से उसका सर्वेक्षण करता रहा, उसका चेहरा संकल्प का मुखौटा था। बस एक तलवार की हवा चली, जैसे अध्ययन कक्ष का दरवाज़ा बंद हो गया। आदित्य के हाथों में अधिकार के टोकन से चिपकी हुई थीं। और क्या होगा अगर मैं तुम्हें अभी मार दूँ? जोंग यी की आभा ऊपर की ओर बढ़ी। अभी अगर वह वास्तव में कोई दुर्भावनापूर्ण इरादा रखता था तो आदित्य निश्चित रूप से मर जाएगा। क्या कबीले के भगवान को पता है कि मैंने हेवनली फेट रैंकिंग में भाग लेने का फैसला क्यों किया? आदित्य ने पूछा। नहीं, जोंग यी ने उत्तर दिया। आपका कबीला पहला छिपा हुआ गुट नहीं है जिसमें मैं आया हूँ। जोंग कबीले से पहले मैंने जो पहला गुट पाया, उसकी सोच कबीले भगवान के समान थी। लेकिन बाद में हम एक समझौते पर पहुँचे, जब तक मैं स्वर्गीय भाग्य रैंकिंग में तीसरी रैंकिंग प्राप्त करता, वे बिना शर्त मेरा अनुसरण करते और मेरी हर आज्ञा को सुनते। वास्तव में मैं पहले स्थान पर था। आदित्य धीरे से बोला, जबकि जोंग यी की निगाहें टिमटिमा रही थीं, उसके दिमाग में कई विचार आ रहे थे। हालाँकि जोंग कबीला स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में रहता था, फिर भी उन्होंने ग्रैंडजिया की प्रमुख घटनाओं पर ध्यान दिया। वह जो स्क्रॉल पढ़ रहा था, उसमें एक साल पहले हुई हेवनली फेट रैंकिंग की सूचना रिपोर्ट थी। वह जानता था कि हाल की रैंकिंग की लड़ाई में प्रतियोगियों के सबसे मज़बूत बैचों में से एक था। यहाँ तक कि एक रहस्यमय शक्ति का उदय भी हुआ जिसने हेवनली फेट रैंकिंग के रैंकरों में से कुछ को मारने की कोशिश की थी। उस स्क्रॉल को पढ़ने के बाद जोंग ही ने आह भरी। यदि उनके जोंग कबीले में ऐसा चरित्र होता तो भले ही इसका मतलब उनकी सामूहिक मृत्यु हो, फिर भी वे उस व्यक्ति का समर्थन करने के लिए हर संभव प्रयास करते, ग्रैंड जिया को जीतने में उसकी सहायता करते। और अभी वह व्यक्ति अपने हाथों में एज्योर सम्राट टोकन के साथ ठीक अपनी आँखों के सामने खड़ा था। भव्य शब्द वास्तव में क्या उसके अंदर का गर्म खून ठंडा हो गया था? भव्य शब्द वास्तव में जोंग कबीले की तलवार को नियंत्रित करने के लिए थे।
जोंग कबीले को आपके नियंत्रण की कोई आवश्यकता नहीं है। जोंग यी के हाथों में एक भयानक प्राचीन तलवार दिखाई दी और हलचल के साथ उसने दूरी को बंद कर दिया और तलवार की नोक को सीधे आदित्य भौहों के केंद्र में इंगित किया। आदित्य मृत्यु से एक इंच दूर था, फिर भी उसके चेहरे पर जो संकल्प था वह कभी नहीं डगमगाया। क्या तुम डरते नहीं हो कि मैं तुम्हें मार डालूँगा? जोंग यी ने ठंडेपन से कहा। क्या कबीले भगवान आकाशीय लेक पैलेस के बारे में जानते हैं? आदित्य बेफिक्र होकर बोला। परी किंगमेई जोंग यी का चेहरा एक पल के लिए लड़खड़ा गया। परी किंगमेई और एज्योर सम्राट के बारे में बहुत सारी अफवाहें थीं। अगर मैं जोंग कबीले के अंदर मर जाता हूं तो जोंग कबीले को निश्चित रूप से एक सर्वनाश का सामना करना पड़ेगा। आदित्य ने शब्दों को बर्बाद नहीं किया। जोंग यी ने उसे देखा। क्या आप कह रहे हैं कि परी किंग में उत्तराधिकारी की रक्षक है? आदित्य ने कोई टिप्पणी नहीं की। जैसे ही उसके तीनों एस्ट्रल नोवा अस्तित्व में आए, अपनी ताकत से शून्य को कांपते हुए उसकी आंखें टिमटिमा गईं। कितना शक्तिशाली एस्ट्रल नोवास! जोंग यी ने अपने चेहरे पर एक जोरदार अभिव्यक्ति के साथ तीन नोवाओं को देखा, जिसके बाद उन्होंने आदित्य के सिर के ऊपर दिखाई देने वाली आदित्य चौथी सूक्ष्म आत्मा को देखा। उस भयानक शुद्ध सुनहरे कोरोना ने एक गहरी काली तलवार को घेर लिया, एक ऐसी आभा बिखेरी जिसने इसे देखने वालों को तुरंत जमा करने की इच्छा जताई। छठी स्वर्गीय परत जोंग यी का दिल पसीज गया। ऐसी प्रतिभा लगभग अविश्वसनीय थी। अगर कबीले के भगवान नहीं चाहते कि मैं जोंग कबीले को चलाने वाला बनूं, तो दो और विकल्प हैं। पहले, तुम मुझे मार डालो, जिसके परिणाम अज्ञात होंगे। दूसरा, तुम मुझे जाने दो। और अगर मैं जीवित रहता हूं और भविष्य में बाकी छिपे हुए गुटों को एकजुट करता हूं, तो मैं निश्चित रूप से जोंग कबीले को साफ करने के लिए वापस आऊंगा। आदित्य धीरे से बोला। उसके शब्दों के पीछे के दृढ़ संकल्प ने जोंग यी के चेहरे को डगमगा दिया। यह पहली बार था जब वह युवा पीढ़ी के किसी व्यक्ति के आमने सामने आने पर कांपने लगे। जोंग यी ने कभी नहीं सोचा था कि एक युवक उन्हें इतना दबाव देने में सक्षम होगा। बस तलवार को वापस खींच लिया गया क्योंकि तलवार शक्ति कमरे को पूरी तरह से घेर लेती थी। जोंग यी ने आदित्य को देखा और उसके चेहरे पर मुस्कान देखी जा सकती थी। ऐसा लगता है कि एज्योर सम्राट के पास एक सच्चा उत्तराधिकारी है। केवल आदित्य, हालांकि आपके पास उत्कृष्ट प्रतिभा है, लेकिन आपके वर्तमान कौशल के साथ विभिन्न शक्तियों के साथ सीधे संघर्ष करना एक पत्थर को तोड़ने के लिए अंडे का उपयोग करने जैसा होगा। क्या कबीले के भगवान को लगता है कि मैं गर्म दिमाग वाला और लापरवाह किस्म का हूं? जोंग यी के चेहरे पर गर्म मुस्कान देखने के साथ साथ तनाव के घुलने को महसूस करते हुए आदित्य भी हंसा, जैसे कि वह जोंग यी की पहले की हरकतों से परेशान न हो। जोंग यी के स्थान पर उसने भी शायद यही काम किया होगा। एक कबीले के मुखिया के रूप में सदस्य की भलाई की भारी जिम्मेदारी अपने कंधों पर उठानी पड़ती थी। वह अपने अधीन लोगों के जीवन और भाग्य को केवल एक अधिकार के टोकन को कैसे नियंत्रित कर सकता है? कम से कम उत्तराधिकारी के पास इतने उच्च स्तर की प्रतिभा होनी चाहिए कि वह निश्चिंत हो सके। और अगर पहले आदित्य मौत के सामने झुक गया होता तो जोंग यी को उस पर जरा सा भी भरोसा कैसे हो सकता था? जोंग यी ने अपना हाथ हिलाया और क्षण भर में एक छोटी तलवार आदित्य के सामने तैरने लगी। तलवार के शरीर पर जोंग शब्द का प्राचीन चरित्र उकेरा गया था। चूंकि एज्योर सम्राट का उत्तराधिकारी है, मेरा जोंग कबीला निश्चित रूप से आपके आगे का मार्ग प्रशस्त करने में सहायता करेगा। यह तलवार मेरे जोंग कबीले के तलवार पुत्र का प्रतीक है।
बड़े स्तर के पात्रों के अतिरिक्त सभी सदस्यों को आपकी आज्ञा का पालन करना होगा। आदित्य, क्या तुम इसे स्वीकार करने को तैयार हो? जोंग ही धीरे से बोला। आदित्य ने तलवार प्राप्त की और सिर हिलाया। मैं हूँ, आदित्य मुस्कुराया। जोंग यी ने हँसते हुए आराम से कहा, आदित्य, इस मामले को तब तक प्रकट नहीं किया जाना चाहिए जब तक कि समय सही न हो। भविष्य में जब हम खुले में हो तो आप मुझे अंकल जोंग के रूप में संबोधित कर सकते हैं, लेकिन अगर हमारे आसपास कोई नहीं है तो आप मुझे जोंग यी के रूप में संदर्भित कर सकते हैं। अंकल जोंग मजाक कर रहे होंगे। एक जूनियर के रूप में ऐसी कोई घटना कैसे हो सकती है जिससे मैं अपने सीनियर्स को सीधे उनके नाम से बुलाऊं? आदित्य स्वाभाविक रूप से समझ गया था कि कैसे कार्य करना है और उसने अपनी सूक्ष्म आत्मा और सूक्ष्म नोवास को वापस ले लिया, साथ ही छोटी तलवार जोंग यी ने उसे दी। अच्छा, जोंग यी ने गंभीरता से जवाब देने से पहले आदित्य के कंधों पर थपथपाया, तलवार चलाने वालों को अपने दिल की सुननी चाहिए, वही करना चाहिए जो वे करना चाहते हैं, अपने सिर को ऊंचा रखते हुए नौ स्वर्गों पर गर्व से हंसते हैं। जोंग कबीले का खून अभी भी गर्म है। चल दर, मैं तुम्हारे साथ घूमूंगा। जोंग यी बाहर निकल गया। आदित्य ने अपने चेहरे पर मुस्कान के साथ सिर हिलाया। जोंग कबीला सफेद हिरण संस्थान से अलग था। जोंग कियान के अनुसार कबीले के स्वामी जोंग यी अन्य बड़ों से परामर्श किए बिना सभी मामलों को निर्धारित करने में सक्षम थे। चूंकि कबीले के स्वामी ने उनका समर्थन किया, इसका मतलब यह था कि स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में आदित्य मिशन सफल रहा। कम से कम उस समय की तुलना में जब वह व्हाइट डियर इंस्टीट्यूट में गए थे, तब की तुलना में यह बहुत आसान था। व्हाइट डियर इंस्टीट्यूट के साथ वर्तमान में उनके नियंत्रण में दो गुट थे। हालांकि हालांकि इन दोनों गुटों ने खुद को अच्छी तरह से छिपा लिया था और अपने आप में बहुत शक्तिशाली थे, फिर भी उन्हें कुछ समय के लिए पोषित करने की आवश्यकता थी। यदि नहीं तो ग्रैंड जिया में अन्य पारलौकिक शक्तियों के खिलाफ खड़ा होना मूल रूप से असंभव था। बाद में जोंग कबीले ने यह खबर जारी की कि कबीले के स्वामी ने व्यक्तिगत रूप से जोंग कबीले का तलवार पुत्र बनने के लिए एक उम्मीदवार का चयन किया था। इस शख्स का नाम आदित्य था। पिछली पीढ़ी का तलवार पुत्र पहले से ही एक बड़े स्तर का पात्र बन गया था। इस पीढ़ी के लिए कबीले के स्वामी ने शुरू में अभी भी निर्णय नहीं लिया था। युवा पीढ़ी के साथ सदस्य इसके लिए चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन अब उन्होंने आदित्य को चुन लिया था। यह मामला पूरे जोंग कबीले में तेजी से फैल गया, जिससे भारी हंगामा हुआ। जोंग कबीले के इतिहास में यह पहली बार था जब तलवार पुत्र की उपाधि किसी बाहरी व्यक्ति के पास गई थी। यह कोई छोटी बात नहीं थी। कई लोग देखना चाहते थे कि यह आदित्य किस तरह का व्यक्ति है और युवा पीढ़ी के कई लोग थे जो उसे चुनौती देना चाहते थे। इस व्यक्ति ने यह खिताब कैसे हासिल किया? लेकिन आश्चर्यजनक रूप से बड़े स्तर का एक भी व्यक्ति आदित्य को खोजने के लिए आगे नहीं बढ़ा। सबसे अधिक संभावना है कि कबीले के स्वामी ने आदित्य का चयन करने के बाद उन्होंने बड़ों को विशेष निर्देश दिए होंगे। आखिरकार एज्योर सम्राट का मामला बेहद महत्वपूर्ण था और भले ही जोंग यी जोंग कबीले में क्या हुआ और उन्हें भविष्य की दिशा में क्या करना चाहिए यह तय कर सकते थे, फिर भी उन्हें अन्य बुजुर्गों के मौन सहयोग की आवश्यकता थी।
जब जोंग कियान को इस मामले का पता चला तो वह हक्का बक्का रह गया। इस समय वह जिस निगाह से आदित्य को निहारता था, वह विचित्रता से भरा हुआ था। भाई किन, आपने तलवार के शासनादेश को समझने के लिए केवल तीन महीने का समय लिया। आपकी समझ का स्तर चार्ट से बाहर है, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि आप मेरे जोंग कबीले के तलवार पुत्र बनेंगे। मैं वास्तव में तुमसे ईर्ष्या करता हूँ। जोंग कियान स्वॉर्ड सोन की उपाधि हासिल करने के लिए लड़ने वाले सात नामांकित व्यक्तियों में से एक थे। अफसोस की बात है कि उनमें से सात अभी भी कबीले के स्वामी का अनुमोदन प्राप्त करने में सफल नहीं हुए थे। वर्तमान में जोंग कियान बेहद उत्सुक था और वह सोचता था कि आदित्य और कबीले के स्वामी के साथ मुलाकात के दौरान क्या हुआ था। आपने और कबीले के स्वामी ने क्या बात की? जोंग कियान ने अनैच्छिक रूप से पूछताछ की। तलवार रेंज के अधिकार प्राप्त करने के मामलों के बारे में आदित्य हंस पड़ा। एज्योर सम्राट का मामला बहुत गोपनीय था और स्वाभाविक रूप से वह दूसरों के सामने बोलने से परहेज करेगा। ऐसा लगता है कि कबीले के स्वामी हमारी सहायता के लिए आपकी शक्ति का उपयोग करना चाहते हैं, इसलिए उन्हें आपकी क्षमताओं पर पूरा भरोसा होना चाहिए। हालाँकि तीन शक्तियों के बीच प्रतियोगिता में उनमें से प्रत्येक का प्रतिनिधित्व तीन सदस्यों द्वारा किया जाएगा। चूँकि कबीले के स्वामी ने आपको व्यक्तिगत रूप से तीन में से एक के रूप में चुना है, मेरा मानना है कि आप में अपनी लड़ाई जीतने की क्षमता है। हालाँकि मुझे विश्वास नहीं है कि हम अन्य दो जीतेंगे, विशेष रूप से डिपर स्तर की लड़ाई के लिए वह लड़ाई हमारे नुकसान में समाप्त होने की संभावना है। मुझे बहुत उम्मीद नहीं है कि हम इस बार विजयी होंगे। जोंग कियान ने आह भरी। तलवार रेंज के अधिकार प्राप्त करने में जोंग कबीले की संभावनाओं के बारे में उन्हें बहुत अच्छा नहीं लगा। वे दोनों जोंग निवास के चारों ओर चले गए, लेकिन ठीक उसी क्षण कई लोग आगे बढ़ गए, अपनी दिशा की ओर बढ़ते हुए जैसे ही तीक्ष्णता का उछाल आदित्य पर उतरा। जोंग कियान की नज़र अचानक इन लोगों पर पड़ी। उन्होंने कहा, जोंग होंग, तुम लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हो? कुछ समय पहले मैंने सुना कि ली कबीले के लोग कह रहे थे कि आप एक बाहरी व्यक्ति को यहाँ वापस लाए, उसे हमारे कबीले के लिए लड़ने के लिए आमंत्रित करना चाहते थे। लेकिन यह व्यक्ति इतना कायर था कि उसने ली नियान की चुनौती को स्वीकार करने की हिम्मत भी नहीं की और फिर भी आज उसे तलवार पुत्र की उपाधि से सम्मानित किया गया है। मैं जोंग होंग वास्तव में यह देखना चाहूँगा कि यह लड़का मेरे जोंग कबीले का तलवार बेटा बनने की योग्यता हासिल करने के लिए कितना प्रतिभाशाली है। जैसे ही जोंग होंग की आवाज़ फीकी पड़ी, उसने बाहर कदम रखा और अपनी तलवार सीधे आदित्य पर तान दी। जोंग कियान ने कहा, जोंग होंग, ब्रदर किन एक स्वॉर्ड सन है जिसे कबीले के स्वामी ने खुद चुना है। तो इसका क्या? यदि वह युद्ध करने का साहस नहीं करता है तो वह तलवार पुत्र होने के योग्य नहीं है। जोंग होंग ने तिरस्कार के साथ आदित्य को घूरते हुए अत्याचारी रूप से सूंघा। चिंता मत करो, चूँकि कबीले के स्वामी ने स्वयं तुम्हें व्यक्तिगत रूप से चुना है, इसलिए मैं तुम्हारी जान नहीं लूँगा। आदित्य ने जोंग होंग पर एक नज़र डाली, तुरंत अपने साधना आधार को समझ लिया, युआनफू का नौवां स्तर। अगर आदित्य उसके खिलाफ कोई कदम उठाता है तो यह निस्संदेह मज़बूत को कमज़ोर को कुचलने का मामला होगा। वह वास्तव में ऐसा करने में सहज नहीं थे।
जोंग कियान ने आदित्य पर हैरानी से नज़र डाली। वह जितने लंबे समय तक आदित्य से परिचित था, उतना ही उसे लगा कि वह उसके आर पार नहीं देख सकता। भले ही उसने ली रैन और ली नियान का सामना किया हो या जोंग होंग के खिलाफ, आदित्य अभी भी पानी की तरह शांत था, उसका दिल अटूट था। ऐसे स्वभाव वाले मनुष्य अत्यंत दुर्लभ थे और वे ऐसे लोग थे जिन्हें अपनी साधना में पूरे मन से ध्यान केंद्रित करना आसान लगता था। हालाँकि शायद जोंग कियान को यह नहीं पता था कि आदित्य ने कभी भी इन लोगों को अपना विरोधी नहीं माना था। ऐसे में वह उनसे नाराज़ क्यों हो? वास्तव में वह उसी तरह कार्य करता है जब ली नियान ने उसे चुनौती दी थी। इस तरह के चरित्र वाला व्यक्ति, वह मेरे जोंग कबीले का तलवार पुत्र होने के योग्य कैसे है? जोंग होंग ने ठंड से सूंघ लिया, क्योंकि उसके आसपास के अन्य लोग ठंडेपन से हंस रहे थे। ज़ाहिर है, वे सभी एक अलग उपनाम के साथ एक बाहरी व्यक्ति का चयन करने के कबीले के स्वामी के फैसले से नाखुश थे। बहुतों को इसे स्वीकार करना कठिन लगा। बस अचानक जोंग होंग के सामने एक तलवार के रूप में एक भनभनाहट की आवाज़ सुनी जा सकती थी। जोंग होंग जम गया, तलवार उसकी आँखों से केवल एक इंच की दूरी पर थी और एक भयानक तलवार का इरादा तलवार से उस पर ताला लगा हुआ था। चूँकि आप मेरी पहचान तलवार पुत्र के रूप में जानते हैं, यदि आप अभी भी अनादर दिखाने पर ज़ोर देते हैं तो मुझे हृदयहीन होने का दोष न दें। आदित्य ने बिना म्यान की तलवार वापस उसके पास उड़ने के लिए कोई हरकत करने से पहले ठंडेपन से बात की। वह फिर धीरे धीरे दूर चला गया, पूरी तरह से जोंग होंग और बाकी लोगों की अवहेलना करते हुए जो स्तब्ध अवस्था में वहाँ खड़े थे। कचा जोंग होंग ने अपनी मुट्ठी को कसकर पकड़ लिया क्योंकि उसकी आँखों में एक भयानक तीखापन आ गया। मुझे विश्वास नहीं होता कि आप अपने खोल में हमेशा के लिए छिप सकते हैं। आदित्य ने अभिनय किया जैसे उसने वह टिप्पणी नहीं सुनी थी जैसा कि उसका इरादा था। कुछ दिनों बाद एक और अफवाह फैली। आदित्य एक बाहरी व्यक्ति जो स्वॉर्ड सन बन गया, को स्वॉर्ड रेंज लड़ाई में भाग लेने के लिए चुना जा सकता है। यह खबर जोंग कबीले के आसपास प्रसारित की गई थी और कुछ लोग कह रहे थे कि वह चूहे की तरह कायर था। यह सब इसलिए था क्योंकि उसने जोंग होंग की चुनौती को स्वीकार करने की हिम्मत नहीं की थी। इतना ही नहीं, वह एक बार ली नियान के सामने पीछे हट गया था। आदित्य को लेकर कई तरह की अफवाहें थीं। आदित्य जानता था कि यह हंगामा उसके तलवार पुत्र की पहचान लेने के कारण हुआ है। तो क्या हुआ अगर उसने जोंग होंग को हरा दिया? उसे चुनौती देने के लिए एक और दस अन्य, सौ अन्य जोंग होंग होंगे। यदि वह चाहता था कि जोंग कबीले की युवा पीढ़ी चुप हो जाए तो उसके लिए एकमात्र विकल्प यह था कि वह अपने स्तर से कहीं अधिक ताकत और प्रतिभा का प्रदर्शन करे, जिससे वे मौन हो जाएँ। आदित्य वर्तमान में जोंग कबीले के पुस्तकालय में पालथी मारकर बैठा पढ़ रहा था। पुस्तकालय में स्क्रॉल में पिछली पीढ़ी के विशेषज्ञों द्वारा उकेरी गई तलवार की तकनीकें या खेती करते समय उनका सामना करने का इतिहास शामिल था। आदित्य तलवारों के शासनादेश का पता लगाने की कोशिश कर रहा था। पहला स्तर नींव था, सार्वभौमिक रूप से दूसरों के साथ समान था। लेकिन दूसरे स्तर को किसी के भाग्य और नीति पर निर्भर रहना पड़ता था। इसलिए वह अतीत में कृषकों के अनुभवों को पढ़कर अपने क्षितिज को व्यापक बनाना चाहते थे।
एक बार एक तलवार विशेषज्ञ था जो सात साल तक ध्यान में बैठा रहा। उन्होंने अपने दिल को अपनी तलवार से मिला लिया और अंतः तलवार दिल नामक एक दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को समझ लिया। आदित्य ने चुपचाप टिप्पणी की क्योंकि उन्होंने स्क्रॉल पढ़ा। प्रथम स्तर की अंतर्दृष्टि के बीच कोई अंतर नहीं था, लेकिन एक ही जनादेश की दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि की शक्ति उनकी शक्ति की डिग्री में अत्यधिक भिन्न थी। स्वॉर्ड हार्ट तलवार से गूंजने के लिए किसी के दिल का इस्तेमाल करता है, जिससे तलवार दूसरों के दिलों में गूंजने का इरादा रखती है, एक ही पल में विरोधियों के दिलों को चीर देती है। वह कितना भयानक था। दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि से वसीयत, स्वॉर्ड हार्ट अलोन, उसके हार्ट ब्रेक इको से बेहतर होगा। एक और तलवार विशेषज्ञ था जिसने दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि, स्वॉर्ड शैडो को समझा। हर बार जब वह अपनी तलवार से वार करता तो तलवार की रोशनी भ्रम में बदल जाती, जबकि उसकी तलवार की तलवार की परछाई वास्तविकता में बदल जाती, अथवा हमलों का एक अविश्वसनीय स्तर प्राप्त होता। इस दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि की समझ के साथ, जिस तरह से एक ने दूसरों को मारा वह निराकार होगा। आदित्य ने पढ़ना जारी रखा क्योंकि वह द्वितीय स्तर की विभिन्न प्रकार की अंतर्दृष्टियों की गहनता पर अचंभित था। एक ही क्षेत्र में कृषकों के बीच लड़ाई के दौरान एक तलवार तुरंत किसी के प्रतिद्वंद्वी के जीवन को चुराने के लिए पर्याप्त होगी। तलवारें हथियारों के बीच राजा थीं, केवल एक पल का उपयोग करके जीवन काटती थीं। शक्तिशाली तलवार विशेषज्ञों के खिलाफ लड़ने के लिए अत्यधिक सावधान रहने की आवश्यकता थी। ऐसा लगता है कि मुझे इसे समझने से पहले खुद को और अधिक संयमित करने की आवश्यकता है। बस यहाँ बैठकर और किताबों पर ताकझांक करने से ही मुझे अभी तक मार्गदर्शन मिल सकता है। धिक्कार है, मेरे पास ज्यादा समय नहीं बचा है। स्क्रॉल वापस रखने और लाइब्रेरी से बाहर निकलने से पहले आदित्य ने विचार किया। अभी यह पहले से ही रात में देर हो चुकी थी। जैसे ही सूक्ष्म ऊर्जा से निर्मित तलवार उसके पैरों के नीचे प्रकट हुई, आदित्य आकाश की ओर उड़ गया। वह एक निश्चित दिशा में तेजी से आगे बढ़ता रहा। सोर्ड रेवरेंस सिटी में उड़ती तलवारों पर उड़ने वाले कई लोग थे, इसलिए आदित्य ज्यादा खास नहीं दिखेंगे। कुछ पलों के बाद आदित्य सोर्ड रेवरेंस सिटी के बाहर खाई में पहुंचा। आदित्य नीचे की ओर उड़ गया, जहां उसके नीचे तलवार की रेंज ठंडी चांदनी में नहा रही थी। एक राक्षसी तलवार का इरादा आगे बढ़ा और उसके खिलाफ धक्का दिया, लेकिन उसके पैरों के नीचे सूक्ष्म तलवार ने लगातार अपनी शक्ति का विरोध किया। अंत में चांदनी के कारण आदित्य ने लगभग एक हजार मीटर लंबी एक विशाल तलवार को पृथ्वी के अंदर गहराई में दबा हुआ देखा। तलवार से एक अत्यंत भयानक तलवार निकल सकती थी, जिससे आसपास के पहाड़ उस शक्तिशाली दबाव के नीचे तलवार के आकार में बदल जाते थे। पास में कई काश्तकार पहरे पर खड़े थे। जब उन्होंने देखा कि आदित्य आ रहा है तो किसी ने पुकारा, तलवार की सीमा बंद है, आपको किसी भी निकट जाने से मना किया गया है। आदित्य ने एक बार जोंग कियान को यह कहते हुए सुना कि पिछले दस वर्षों में तलवार की सीमा स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के नियंत्रण में थी, इसलिए ड्यूटी पर मौजूद ये गार्ड उस समूह के सदस्य होने चाहिए।
यह तलवार बहुत भयानक है, आदित्य का दिल कांपने लगा। अकेले तलवार का शरीर एक हज़ार मीटर लंबा था और यह लगभग पहाड़ जितना ऊँचा था। अफवाहों में कुछ सच्चाई प्रतीत होती थी कि इस तलवार के वार से चट्टान का निर्माण किया गया था। वास्तव में, यद्यपि आदित्य इस समय तलवार के शरीर को स्पष्ट रूप से देख सकता था, फिर भी उसके और उस विशाल तलवार के बीच एक बहुत बड़ी दूरी थी। यदि यह स्थान चट्टान के नीचे नहीं होता, बल्कि समतल भूमि पर होता तो यह तलवार कई सौ मील दूर से भी दिखाई देती। कोई आश्चर्य नहीं कि इतने साल बीत जाने के बावजूद कोई भी इस तलवार को बाहर नहीं निकाल सका, आदित्य ने सोचा। यह तलवार वास्तव में कितनी भारी थी। यहाँ तक कि अगर एक स्वर्गीय सप्तऋषि शासक तलवार को बाहर खींच सकता है तो वह युद्ध में इसका उपयोग कैसे कर सकता है? यह बहुत बोझिल था और मूल रूप से असंभव था। सामान्य मनुष्यों के लिए इस तलवार को धारण करना पहले से ही बहुत कठिन कार्य था। स्वर्ग के गुंबद के ऊपर तारों का प्रकाश नीचे की ओर गिरते हुए दानव तलवार द्वारा अवशोषित कर लिया गया, जिससे क्षेत्र में राक्षसी क्यूई तीव्रता में और भी अधिक हो गई। दानव तलवार, विशाल तलवार। क्या इस तलवार के एक वार से सचमुच पृथ्वी चकनाचूर हो जाएगी? आदित्य पीछे मुड़ा, पास के पहाड़ों में एक गुफा बना ली और वहाँ एक पालथी मारकर बैठ गया। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि वह दानव तलवार हासिल करने के लिए पर्याप्त सक्षम है। जोंग कियान की कहानी सुनने के बाद वह केवल उत्सुक था और राक्षस तलवार से ऊर्जा के उतार चढ़ाव को व्यक्तिगत रूप से महसूस करना चाहता था। इसके बाद उन्होंने अपनी आँखें बंद कर लीं और ध्यान में लीन हो गए। जब तक वह तलवार की सीमा के भीतर कदम नहीं रखता, स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के वे सदस्य उसे परेशान नहीं करेंगे। आदित्य ने वहाँ मौन रहकर ध्यान किया। रात की गहराई में एक शैतानी हवा का झोंका आया, जिसमें रोने की हल्की हल्की आवाज़ थी, जैसे रोना। मौत का रोना। यह ध्वनि अत्यंत सूक्ष्म थी और यदि आदित्य शक्तिशाली बोध न होता तो उसे सुनाई न देता। यह करुण विलाप धीरे धीरे एक दानव के दयनीय हाहाकार में परिवर्तित हो गया। ऐसी दयनीय चीखों के भीतर तलवार की धार की आवाज़ सुनाई दे रही थी और फिर भी किसी तरह आवाज़ उसके लिए स्पष्ट होती जा रही थी। उनकी धारणा बहुत मज़बूत थी और राक्षसी प्राणियों के प्रति उनकी संवेदनशीलता भी बहुत अधिक थी। गर्जन। अचानक उसके कानों में एक भयानक शैतानी चीख सुनाई दी और आदित्य ने महसूस किया कि तलवार की एक किरण उसकी ओर तेज़ी से दौड़ रही है। वह तुरंत बिजली की तरह तेज गति से पीछे हट गया और जब वह दूर था, आदित्य ने अपनी उंगलियों को उसकी गर्दन पर छुआ, केवल अपनी उंगलियों पर एक गीली सनसनी महसूस करने के लिए उसे गंभीर रूप से चौंका दिया। उसका दिल जोरों से धड़क रहा था, वह भ्रामक तलवार का इरादा, साथ ही वह दुखद विलाप दोनों पूरी तरह से गायब हो गए जैसे कि वे कभी थे ही नहीं। उस पल में उसकी गर्दन लगभग कटकर अलग हो गई थी। इस तरह के एक भयानक दृश्य ने आदित्य के दिल को झकझोर कर रख दिया और वह समझ नहीं पाया कि क्या हुआ था। हूँ। आदित्य ने एक गहरी सांस ली और एक बार फिर बैठने की स्थिति में आ गया। अपने बोध की तरंगे बाहर भेजते हुए उन्होंने महसूस किया कि राक्षसी विलाप फिर से शुरू हो गया था। इतना ही नहीं, उस राक्षसी वायु के द्वारा पूरे क्षेत्र में व्याप्त होने के कारण ध्वनि तीव्र होती जा रही थी। यह ऐसा था जैसे आदित्य एक ड्रैगन के आकार की तलवार की छाया, एक सिंदूर के आकार की तलवार की छाया, एक सफ़ेद बाघ के आकार की तलवार की छाया और जुआनवू के आकार की तलवार की छाया देख सकते थे।
सभी प्रकार की तलवार की परछाइयां उनके सामने प्रकट हुई क्योंकि वे वास्तविकता में परिवर्तित हो गईं, उनकी धारणा स्कैन में स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही थीं। ये तलवार की परछाइयां उस आधारशिला से उत्पन्न हुई थीं जिसमें दानव तलवार जड़ी हुई थी। आधारशिला में ही एक शक्तिशाली तलवार का इरादा था और इतने सालों के बाद अगर तलवार की परछाइयां जमीन से प्रकाश में आ सकती हैं तो वे भावना प्राप्त करेंगे और राक्षसी तलवारें बन जाएंगी। ऐसा लगता है कि इस तलवार रेंज में राक्षसी तलवारों के बारे में मैंने जो कुछ भी सुना है वह वास्तविक है। आदित्य ने एक गहरी सांस ली, तभी अचानक क्रोधित राक्षसी ड्रैगन तलवार की गर्जना जैसी गर्जना गूंज उठी। आदित्य ने महसूस किया कि दबाव की एक तेज लहर उसकी ओर बढ़ रही है, वह जहां खड़ा था वहीं से उसे मारना चाहता था। आदित्य ने तुरंत अपनी धारणा वापस ले ली और एक पल बाद तलवार का इरादा पूरी तरह से गायब हो गया, जैसा कि उस जबरदस्त दबाव ने किया था और उस तलवार की कीनिंग ने। वास्तव में उम्मीद के मुताबिक आदित्य का दिल धड़क उठा। कितनी भयानक ऊर्जा है! क्या होगा यदि वह इसका उपयोग तलवारों के जनादेश में अपनी दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को समझने में सहायता करने के लिए कर सके? तब उसे किस प्रकार की अंतर्दृष्टि प्राप्त होगी? ध्यान में पूरी तरह डूबे आदित्य का हृदय उत्सुकता से धड़क उठा। जैसे जैसे समय बीतता गया सूरज और चांद ढलते गए। आदित्य सात दिन पहले ही गुफा में था। चूंकि यह तलवार की सीमा के इतने करीब स्थित था, अधिक से अधिक लोगों को इस क्षेत्र में दिखाई दे सकता था। यह सब इसलिए क्योंकि अधिकारों के लिए लड़ाई जल्द ही शुरू होने वाली थी। इन कुछ दिनों में जोंग कबीले का तलवार पुत्र आदित्य पूरी तरह से गायब हो गया था, जिससे चारों ओर अटकलें लग रही थीं। क्या यह बहुत अजीब नहीं था? क्या आदित्य छिपा हुआ था क्योंकि वह जानता था कि उसकी तुलना दो अन्य प्रमुख शक्तियों के विरोधियों से नहीं की जा सकती? ऐसा लग रहा था कि जिस दिन जोंग होंग ने उसे चुनौती दी थी, उस दिन आदित्य फिर कभी दिखाई नहीं दिया। वर्तमान में जोंग कबीले के निवास के एक क्षेत्र में लोगों के दो समूह एक दूसरे के साथ टकराव में थे। इन दो समूहों के नेता कोई और नहीं बल्कि जोंग होंग और जोंग कियान थे। जोंग होंग ने व्यंग्यात्मक टिप्पणी की, जिस अच्छे दोस्त को आपने आमंत्रित किया था वह इस समय के लिए कहाँ छिपा था? भाई किन के पास स्वाभाविक रूप से निपटाने के लिए अपने मामले हैं, उन्हें आप जैसे लोगों को अपने ठिकाने की सूचना देने की कोई आवश्यकता नहीं है, जोंग कियान ने उत्तर दिया। फिर भी जोंग होंग ठिठुर कर हंसा और उसके समर्थकों ने अपने चेहरे पर मजाक के भाव लिए। वे पूरी तरह से आश्वस्त नहीं थे और आदित्य को स्वीकार करने को तैयार नहीं थे, विशेष रूप से उनमें से एक जोंग पेंग। यह व्यक्ति एक नामित तलवार पुत्र था जिसे स्वॉर्ड रेंज की लड़ाई में हेवनली डिपर स्तर पर भाग लेने के लिए चुना गया था। इस लड़ाई को तीनों में सबसे महत्वपूर्ण माना गया था। अगर वह जीत जाता तो यह उनकी जीत को 100% सुरक्षित कर देता। एकमात्र अपवाद तब होगा जब तीन प्रमुख शक्तियों में से एक ने तीसरे और अंतिम मुकाबले से पहले युआनफू दायरे में लगातार दो लड़ाइयां जीती। जोंग पेंग ने हमेशा सोचा था कि लड़ाई के बाद स्वॉर्ड सोन की उपाधि उन्हें मिलेगी।
यह सोचने के लिए कि यह अब किसी बाहरी व्यक्ति को दिया गया था। तलवार की सीमा पर लड़ाई के बाद मैं उसका पद छीन लूँगा, जोंगपेंग ने जोंग कियान को देखा और शांति से यह कहा। उनके शब्दों ने आसपास के अन्य लोगों को ठंड में ठहाके लगाने का कारण बना दिया, हँसी का मज़ाक उड़ाते हुए, जैसे ही उन्होंने जोंग कियान की ओर अपनी आँखें घुमाईं। चट्टान के नीचे, तलवार की सीमा के बाहर, आदित्य अपनी दुनिया में डूबे हुए चुपचाप बैठे रहे। स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में आने का उनका एक मकसद पहले ही पूरा हो चुका था। इसके बाद उसे ध्यान केंद्रित करने और तलवारों के शासनादेश में अपनी अंतर्दृष्टि को और गहरा करने की आवश्यकता थी और बाद में एक एस्ट्रल नोवा को संघनित करते हुए कुल चार युवानफू के साथ आधिकारिक रूप से हेवनली डिपर में कदम रखा। रात पानी की तरह शांत थी, सितारों की रोशनी से पूरा क्षेत्र रोशन था। आदित्य ने अचानक भौहें चढ़ा लीं और जैसे ही उसने अपनी धारणा को बढ़ाया, वह क्षेत्र में लगभग तीस वर्ष की आयु के एक अत्यंत शक्तिशाली तलवार कृषक को देख सकता था। कल्टीवेटर को स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के सदस्यों द्वारा संरक्षित किया गया था, जो वर्तमान में तलवारों के जनादेश की समझ में सहायता के लिए इस स्थान का उपयोग कर रहे थे। दैत्य तलवार से मंशा वाली तलवार अत्यंत दबंग थी। हालाँकि इससे जो अंतर्दृष्टि प्राप्त हुई वह अंतः विभिन्न कारकों पर निर्भर करती थी और प्रत्येक कृषक के लिए अलग होगी। दूसरे पक्ष की धारणा तलवार के समान थी जो सीधे उस पर तलवार की किरणें मारती है। आदित्य का चेहरा नहीं बदला और वे पालथी मारकर बैठे रहे। जब वे तलवार की किरणें चेतना के आदित्य समुद्र में चुभ गईं, तो उनके भीतर आत्मज्ञान का प्रकाश होने के कारण उनकी आँखें अचानक खुल गईं। मानो वह कुछ समझ गया हो। आदित्य ने बड़बड़ाते हुए कहा, ऐसा लगता है कि इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिसके बाद वह गुफा से बाहर चला गया और अपनी आँखें बंद करके आसमान में उड़ गया। उसकी इच्छा के इरादे से उसकी पीठ पर बंधी प्राचीन तलवार उसके हाथों पर तैरने लगी। तलवार को आसमान से चीरते हुए तलवार की एक किरण उसमें से काट दी गई। फिर भी उस तलवार की किरण में शक्ति या क्रूरता का कोई संकेत नहीं था। ऐसा लगा जैसे कि स्लैश किसी विशेष तलवार कला या तलवार की तकनीक का रुख नहीं था। हालाँकि आदित्य ने तलवार की धारियों को झुलाना जारी रखा, मानक तलवार के रुख पर कोई ध्यान नहीं दिया। न तो उसने किसी तलवार के नियम का पालन किया और न ही तलवार के कानून का। फिर भी तलवार ही कानून थी। प्रत्येक तलवार में एक अनूठी तलवार ताल होती है, जो लोगों को एक अद्भुत अनुभूति देती है। लेकिन यह केवल इतना ही था, एक अद्भुत अनुभूति। उसमें पराक्रम का कोई भाव नहीं था। दूर से तलवार की सीमा पर आदित्य की दिशा में कई सिलहूट उड़ गए। आदित्य को मूर्खतापूर्ण ढंग से अपनी तलवार लहराते देखकर उनके चेहरों पर अनायास ही एक हास्यपूर्ण भाव प्रकट हो गया। वह तलवार तकनीक तुलना से परे अनाड़ी लगती है। क्या मज़ाक है, मुझे यकीन है कि हमारे संप्रदाय की कोई भी तलवार तकनीक इसे हराने में सक्षम होगी। एक लंबी और दुबली तली महिला आदित्य को घूर रही थी क्योंकि अवमानना ने उसकी आवाज़ भर दी थी। ऐसा लगता है कि वह और कुछ नहीं बल्कि एक साधारण तलवार कृषक है।
वह वास्तव में नहीं जानता कि आकाश कितना ऊँचा है। उनके स्तर पर तलवार को समझने के लिए यहाँ आना कुछ नहीं बल्कि समय की बर्बादी है, और उन्होंने वरिष्ठ भाई जियान फेंग की खेती को भी बाधित किया। समूह में से कोई व्यक्ति ठंडा हंसा। जब जियान फेंग नाम का उल्लेख किया गया था तो महिला में पहले पूजा की अभिव्यक्ति थी। उनके वरिष्ठ भाई जियान फेंग स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के तीन तलवार पुत्रों में से एक थे। प्रतिभा हो या शक्ति, दोनों ही क्षेत्रों में वे अत्यंत उत्कृष्ट थे। इससे पहले वरिष्ठ भाई जियान फेंग ने तलवार को समझने में परेशानी महसूस की, इसलिए उसने हमें जाँच के लिए बाहर भेजा। आदित्य ने आखिरकार अपनी हरकत रोक दी और लोगों के इस समूह पर नजर डालते हुए अपनी आँखें खोली। वह वर्तमान में अत्यंत हर्षित महसूस कर रहा था और उसके होठों के कोने एक मुस्कान में सिमट गए थे। उनका सुंदर चेहरा तारों के प्रकाश के नीचे राजसीपन के संकेतों से ओतप्रोत था और विशेष रूप से विपरीत लिंग के लोगों के लिए बेहद आकर्षक था। आदित्य को देखते ही महिला के हाव भाव बदल गए। हालाँकि वह फिर ठंडी हँसी, एक सुंदर उपस्थिति, फिर भी लड़ाई में पूरी तरह से बेकार। इसका क्या फायदा? महिला की बातें सुनते ही आदित्य के चेहरे पर अजीब से भाव आ गए। उसने अपनी आँखें उस पर फेर लीं और जैसे ही उनकी निगाहें मिली, महिला को लगा जैसे बिजली का एक उछाल उसके मस्तिष्क में प्रवेश कर गया हो, जिससे वह एक अज्ञात भावना से कांपने लगी। उसने फिर कहा, यह जगह कोई जगह नहीं है जहाँ आप रह सकते हैं, जल्दी से यहाँ से चले जाइए। मैं आपके स्वर्गीय तलवार संप्रदाय द्वारा निर्धारित सीमाओं से बहुत दूर हूँ, आदित्य ने ठंडेपन से उत्तर दिया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई वापस बात करने की? लड़की ने ठंडेपन से सूंघा। स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में स्वर्गीय तलवार संप्रदाय ने स्वर्ग में दूर तक एक स्थिति का आनंद लिया। किसी ने उनका अनादर करने का साहस नहीं किया और स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के शिष्य दूसरों से श्रेष्ठ थे। यहाँ तक कि जब वे बाहर शहर में टहल रहे होते थे, तब भी लोग उन्हें आदर और सम्मान की दृष्टि से रखते थे। आपकी अनाड़ी तलवार की तकनीकें एक आँख की किरकिरी हैं जो हमारी आँखों को गंदगी से भर देती हैं, महिला ने भारी अहंकार के साथ कहा। चूँकि यह आदेश उन्हें उनके वरिष्ठ भाई जियान फेंग द्वारा दिया गया था, स्वाभाविक रूप से उन्हें यह सुनिश्चित करना था कि इसका पालन किया जाए। यदि यह कृषक इतना घना और अक्खड़ होने वाला था तो वह उसे सबक सिखाने में कोई आपत्ति नहीं करेगी। मेरी तलवार तकनीक एक आँखों की रोशनी है जो आपकी आँखों को बदनाम कर रही है। आदित्य ने हल्के से मुस्कुराते हुए कहा, ऐसा नहीं है कि मेरी तलवार की तकनीक अनाड़ी है, यह सिर्फ इतना है कि कुछ लोगों की आँखें हैं लेकिन अंधे हैं, इसकी गहराई को देखने में असमर्थ हैं। बोलने के बाद आदित्य मुड़ा और इलाके से चला गया। तुम? उस महिला ने आदित्य की पीठ पर कांपती हुई उंगली से इशारा किया। उसकी बातों में दम घुट रहा था। हालाँकि उसे केवल घुसपैठियों से तलवार की सीमा की रक्षा के लिए एक अभिभावक के रूप में यहाँ भेजा गया था। वह बहुत कम से कम युआनफू के आठवें स्तर पर थी, जिसकी तलवारों का जनादेश पहले स्तर की परिवर्तन सीमा पर पहले से ही था। फिर भी वह अब आदित्य द्वारा यह कहकर उसका मजाक उड़ाया जा रहा था कि उसके पास आँखें थीं लेकिन वह अंधी थी। वह इसके लिए कैसे खड़ी हो सकती है?
अभिमानी, अज्ञानी, छोटी बहन, बस उसे अनदेखा करो, बगल में किसी ने टिप्पणी की। एक अन्य व्यक्ति ने सांत्वना देते हुए कहा, कितना हास्यास्पद है, यह आदमी तलवारों से इतना कमजोर है, फिर भी वह इतना बेशर्म होने की हिम्मत करता है। वह महिला अपने दांत पीसकर और दूर मुड़ने से पहले आदित्य की पीछे की ओर देखती रही, क्योंकि उनमें से बहुत से लोग उस स्थान पर वापस चले गए जहां से वे आए थे। उस महिला ने फिर अपनी आंखें एक यादृच्छिक दिशा में एक गुफा की ओर घुमाई जहां वर्तमान में जियान फेंग खेती कर रही थी। पूरे स्वर्गीय तलवार संप्रदाय में जियान फेंग के पास सबसे मजबूत तलवार प्रतिभा थी और वह तलवार पुत्र बनने के लिए चुने गए एकमात्र व्यक्ति थे। हालांकि वह वर्तमान में सबसे मजबूत नहीं था, किसी को भी उसकी भविष्य की उपलब्धियों पर संदेह नहीं था। इस बात की बहुत अधिक संभावना थी कि वह स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के नेता के रूप में समाप्त होगा। आदित्य ने क्षेत्र छोड़ दिया, लेकिन वह तुरंत चट्टान से नहीं हटे। उन्होंने स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी लौटने से पहले तीन दिनों के लिए एक और स्थान चुना और वहां खेती की। जब आदित्य जोंग कबीले में लौटा तो उसकी वापसी ने कई लोगों को नोटिस किया, जिसने उसके बारे में चर्चा का एक और तूफान खड़ा कर दिया। कुछ दिनों के दौरान जब वह गायब हो गया तो चर्चा के अधिकांश विषय उसी पर केंद्रित थे। वर्तमान में जोंग पेंग ने पहले ही खबर दे दी थी कि तलवार की सीमा पर लड़ाई के बाद वह आदित्य से उसका तलवार पुत्र का खिताब छीन लेंगे। और अब आदित्य वापस आ गया था। आदित्य अपने ऊपर दूसरों की निगाहें भांप सकता था, लेकिन उसने उनकी ओर कोई ध्यान नहीं दिया। अभी वह कुलपति जोंग यी को खोजना चाहता था क्योंकि उसे कुछ युवान उल्का पत्थरों की आवश्यकता थी। जैसे ही आदित्य एक प्रशिक्षण क्षेत्र से गुजरे, कई लोगों ने उनकी ओर देखा और आवाज सुनाई दी, किन वे। जब उसने अपनी निगाहें घुमाई तो उसकी नजर जोंगकियान पर पड़ी। जोंगकियान, क्या आप मुझे कबीले के स्वामी के पास ला सकते हैं? जरूर, जोंगकियान ने सिर हिलाया, ऊपर उड़ रहा था। नीचे के सभी लोगों के चेहरे पर ठंडी मुस्कान थी। जोंग होंग ने हस्तक्षेप करते हुए कहा, भाई किन, तुम कब तक कछुआ जा रहे हो? आदित्य ने अपना सिर हिलाते हुए जोंग होंग पर नजर डाली। जोंग होंग, आपका उद्देश्य अपने तलवार कौशल में सुधार करना और मुझे भड़काने की कोशिश करने के बजाय तलवारों के शासनादेश में अपनी दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को समझना होना चाहिए। यह देखकर कि आदित्य का लहजा एक अज्ञानी कनिष्ठ को व्याख्यान देने वाले एक बुजुर्ग की तरह लग रहा था, जोंग होंग का चेहरा ठंडा हो गया क्योंकि उसने प्रतिवाद किया, दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को समझना कुछ ऐसा नहीं है जो एक दिन में किया जा सकता है। और तो और, क्या तुमने मुझे व्याख्यान देने की योग्यता भी है? जब मैंने आपको पहले चुनौती दी थी तब आपने लड़ाई को चकमा दिया था और अब आप कई दिनों के बाद किसी न जाने कहाँ छिपे हुए स्थान पर छिपे हुए हैं। क्या आप हमारे कबीले के स्वामी की शरण लेने के लिए वापस आ गए हैं? बाकी सबकी निगाहें आदित्य पर टिकी थीं। उनमें से कई के चेहरे पर उपहास के भाव झलक रहे थे। यह देख आदित्य ने आह भरी और आगे बढ़ता गया। ऐसा कायर मेरे जोंग कबीले का तलवार बेटा होने के लायक नहीं है।
कैसा रहेगा अगर तुम तलवार बेटे की तलवार मुझे सौंप दो? जोंग होंग का लहजा तेज़ी से अहंकारी हो गया था और उसके भीतर की उत्तेजना स्पष्ट थी। आसपास खड़े अन्य सभी आदित्य के बारे में उपहास के साथ थे। तुम लोग मेरे लिए यहाँ रुको। जोंग कियान के साथ जाने से पहले आदित्य ने बेहोश होकर बात की। अचानक प्रस्थान ने जोंग होंग को अनजाने में पकड़ लिया। इससे पहले कि वह अपने चेहरे पर बर्फीली मुस्कान के साथ ठीक हो जाए, एक पल के लिए स्तब्ध रह गया। ठीक है, मैं यहाँ तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। अन्य लोगों में उत्साह की अभिव्यक्ति देखी जा सकती थी। यह समाचार तेज़ी से प्रसारित किया गया और जोंग कबीले में युवा पीढ़ी के अन्य सदस्य जल्द ही एकत्र हो गए। उनमें से कुछ ने आदित्य को हे दृष्टि से देखा और महसूस किया कि वह तलवार पुत्र की उपाधि के योग्य नहीं थे। अन्य केवल यह देखना चाहते थे कि उनके कबीले के स्वामी द्वारा चुना गया तलवार पुत्र कितना शक्तिशाली था। आदित्य और जोंग कियान अंतः जोंग यी से मिले। जब उन्होंने उनके आगमन पर ध्यान दिया तो उनके चेहरे पर मुस्कान थी। अंकल जोंग, आदित्य ने पुकारा। जोंग यी ने जवाब में सिर हिलाया और पूछा, मैंने सुना है कि आप पिछले दिनों जोंग कबीले में नहीं थे। आज आप अपने अंकल जोंग से मिलने के लिए स्वतंत्र क्यों हैं? अंकल जोंग से सच्चाई छिपाए बिना मुझे कई युवान उल्का पत्थरों की आवश्यकता है। मुझ पर उल्का पत्थर तब से सूख गए हैं और मुझे आश्चर्य है कि क्या अंकल जोंग से कुछ उधार लेना संभव है। आदित्य फूट फूट कर मुस्कुराया। यद्यपि वह एज्योर सम्राट का उत्तराधिकारी था, उसने जोंग कबीले में कुछ भी हासिल नहीं किया था और संसाधनों की मांग करते हुए पहले से ही अपना हाथ बढ़ा रहा था। आदित्य को कुछ शर्मिंदगी महसूस हुई, यह उसका सामान्य व्यवहार नहीं था। इसके बारे में चिंता मत करो, अगर आपको उनकी ज़रूरत है तो बस मुझे बताएँ। उधार शब्द का भी उल्लेख न करें। जोंग यी ने अपनी आस्तीनें हिलाई और पल भर में आदित्य के सामने भारी मात्रा में युवान उल्का पत्थर दिखाई दिए। चौथी स्वर्गीय परत से भी कुछ थे, जो इतनी भयानक ऊर्जा का उत्सर्जन कर रहे थे कि जोंग कियान के चेहरे पर सदमे की अभिव्यक्ति थी। कबीले के स्वामी ने वास्तव में आदित्य के साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया। अभी भी पर्याप्त नहीं है। आदित्य की मुस्कान और भी कड़वी हो गई। वह जिस एस्ट्रल नोवा का संघनन कर रहा था, वह अधिकांश अन्य लोगों से अलग था, इसलिए उसकी ऊर्जा की खपत तुलना में और भी अधिक खगोलीय होगी। जोंग यी जम गया, उसने कुछ समझने से पहले आदित्य की तरफ़ देखा। वह फिर मुस्कुराया, ठीक है ठीक है। बोलने के बाद उसने अपनी बाहों को लहराया और युवान उल्का पत्थरों का एक लघु पर्वत एक मानव से भी लंबा ढेर बनाने के लिए ढेर हो गया। यह देखकर जोंग कियान को ठंडी हवा का झोंका आया। आदित्य ने अपनी आस्तीनें घुमाई, सभी पत्थरों को अपनी इंटरस्पेशियल रिंग में इकट्ठा किया। उसकी निगाह जोंग यी पर पड़ी और उसने कहा, अंकल जोंग, मैं तलवार की सीमा पर लड़ाई में भाग लूँगा। जोंग यी ने अपना सिर हिलाया, आपकी उपस्थिति से मैं चिंताओं से मुक्त हूँ। यह उस समय की बात है जब उस तलवार रेंज के अधिकार हमारे जोंग कबीले के पास आ गए। मैं पहले जा रहा हूँ, आदित्य ने विदाई ली और जोंग कियान उसके साथ चला गया।
जोंग कियान कुछ अवाक था जब वह आदित्य टकटकी से मिला। यह बंदा उसने कबीले के स्वामी के साथ पहले क्या बात की थी? कबीले के स्वामी ने आदित्य पर जो रवैया दिखाया, वह उतना सरल नहीं था जितना कि एक कनिष्ठ के प्रति एक बड़े का। आदित्य पहले से ट्रेनिंग फ़ील्ड में लौटे थे। वह जोंग होंग को देखते हुए हवा में खड़ा हो गया क्योंकि उसका चेहरा अचानक तेज हो गया। आदित्य का अभी पहले से बिल्कुल अलग आभामंडल था, किसी की हिम्मत नहीं थी कि उसे तिरस्कार से देखे। आदित्य ने अलग भाव से कहा, जो लोग मुझे तलवार पुत्र के रूप में चुने जाने के कारण से आश्वस्त नहीं हैं, आप सभी अभी आगे खड़े हो सकते हैं। जोंग कबीले के कुछ लोगों ने जब यह सुना तो उन्होंने ठंडी खर्राटे निकाली। वे जोंग होंग के साथ खड़े थे। ये सभी लोग आदित्य के आने से पहले इस पीढ़ी के तलवार पुत्र के पद के लिए नामित थे। मेरे पास एक साथ आओ, आदित्य की आवाज़ निकली जैसे उसके लंबे बाल हवा में लहरा रहे थे। जोंग होंग और बाकी लोगों ने एक दूसरे को देखा, दोनों से एक भयानक तीक्ष्णता निकल रही थी जो आदित्य की ओर तेज़ी से बढ़ रही थी। चूँकि वह इसे इतना चाहते थे, वे आदित्य को पूरी तरह बर्बाद कर देंगे। पूरे आसमान को ढकने वाले धातु के ब्लेड से परावर्तित ठंडी रोशनी के रूप में तलवारों की चीखें गूंज उठीं। एक पल के लिए पूरा परिसर खामोश हो गया। इसे महसूस करो, आदित्य ने एक कदम आगे बढ़ाया और तुरंत उसकी पीठ पर बंधी प्राचीन तलवार ने अपने आप को अपनी म्यान से कुछ दूरी पर धकेल दिया, फिर भी पूरी तरह से अनसुना नहीं किया। तलवार के एक स्वर ने उस समूह से निकलने वाले तीखेपन की संपूर्णता को सील कर दिया। B Z Z Z Aditya ने एक और कदम आगे बढ़ाया और उसकी पीठ के पीछे की प्राचीन तलवार आधा इंच आगे निकल गई। तलवार की तेज आवाज़ फिर से सुनाई दी और उसमें से परावर्तित ठंडी रोशनी खून की तरह लग रही थी। एक भयानक ध्वनि हवा में लहरा रही थी। जोंग होंग और बाकी लोगों ने महसूस किया कि उनके चेहरे ठंडे पड़ गए हैं क्योंकि उनके गालों से ताज़ा खून टपक रहा था। एक क्षण बाद जब उन्होंने आकाश में आदित्य को देखा तो उनके चेहरे आतंक से भर गए। एक अविश्वसनीय रूप से ठंडी और तेज तलवार की मंशा ने पूरे क्षेत्र को ढक दिया, जिससे तलवारों के राजा जैसी महिमा का एहसास हुआ। क्या तुम लोग तलवार चलाने के योग्य भी हो? जैसे ही आदित्य की आवाज़ फीकी पड़ी, उसने एक और कदम आगे बढ़ाया। शून्य में गूंजती हुई आवाजों के रूप में एक हल्की कीन गूंज उठी। जोंग होंग और बाकी सभी बेहोश हो गए, ज़मीन पर गिर गए, उनके कपड़ों और गले पर चोट के निशान दिखाई दे रहे थे। अगर तलवार का इरादा उनके गले से आधा इंच गहरा टकराया होता तो वे बिना किसी संदेह के मर जाते। प्रशिक्षण क्षेत्र में सन्नाटा पसर गया। वहाँ सभी की वज्रपात भरी निगाहें हवा में खड़े व्यक्ति पर टिकी थीं। ठंडी सूंघने, अपनी बाहों को फड़फड़ाने और दूर जाने से पहले आदित्य ने अपनी टकटकी से नीचे देखा। एक पल बाद वह दमनकारी तलवार का इरादा पूरी तरह शून्य में गायब हो गया। जोंग कियान ने जो देखा उससे वह भी दंग रह गया। वह वहीं खड़ा रह गया और इससे पहले कि वह संभल पाता, आदित्य पहले ही वहाँ से चला जा रहा था। कितना शक्तिशाली है। जोंग कियान के चेहरे पर विस्मय के भाव थे। और सिर्फ़ वे ही नहीं, युवा पीढ़ी से उपस्थित सभी लोग इसी तरह के अत्यधिक सदमे की स्थिति में थे।
यह बहुत शक्तिशाली था, आदि से अंत तक आदित्य तलवार पूरी तरह से खोली भी नहीं गई थी। उसने केवल कुछ ही कदम आगे बढ़ाए थे और किसी तरह जोंग होंग और अन्य लोग ऐसी दयनीय स्थिति में समाप्त हो गए। वे जरा सा भी प्रतिरोध करने में असमर्थ थे और केवल मारे जाने की प्रतीक्षा कर सकते थे। यदि आदित्य ने एक और कदम आगे बढ़ाया होता तो अपनी तलवार को उसके म्यान से आधा इंच बाहर धकेल दिया होता, वे सभी पहले ही मर चुके होते। दोनों पक्ष पूरी तरह से अलग स्तरों पर थे। तलवारों के साथ आदित्य की प्रतिभा बहुत राक्षसी थी, क्या उसने वास्तव में केवल तीन महीनों में प्रथम स्तर की अंतर्दृष्टि की पूर्णता सीमा को समझ लिया था? जोंग कियान अंत में समझ गए कि कबीले के स्वामी आदित्य को इतना अधिक क्यों मानते हैं और उन्होंने उन्हें सीधे इस पीढ़ी के तलवार पुत्र के रूप में क्यों चुना। हूँ। एक गहरी सांस लेते हुए जोंग कियान की नजर जोंग होंग पर पड़ी और उसने कहा, अब आपको समझना चाहिए कि भाई किन ने आपकी चुनौती स्वीकार करने से परहेज क्यों किया। वह डरपोक नहीं है, बस इतना है कि आप दोनों मूल रूप से एक ही स्तर पर नहीं हैं। बोलने के बाद जोंग कियान मुड़ा और आदित्य के पीछे हो लिया। इस समय उनके चेहरे पर एक कड़वी मुस्कान थी। जब उसने आदित्य के प्रति ली नियान के उकसावे के साथ साथ अपने कार्यों के बारे में सोचा, आदित्य के सामने खड़े होकर उसे पहले जाने के लिए कहा, वह सब पूरी तरह से अनावश्यक साबित हुआ, क्योंकि उसने आदित्य की सच्ची ताकत देखी थी। वास्तव में वह सोच रहा था कि क्या होता अगर आदित्य वास्तव में उस समयली कबीले के स्वर्गीय डिपर स्तरीय तलवार पुत्र से टकरा गया होता। आदित्य को तलवारों के शासनादेश में दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि पहले ही समझ लेनी चाहिए थी। यदि नहीं तो तलवार का इरादा जो उसने पहले उत्पन्न किया था, वह संभवतः इतनी शक्तिशाली तलवार शक्ति को प्रकट नहीं कर सकता था। हालाँकि आश्चर्यजनक रूप से आदित्य साधना स्तर अभी भी युआनफू क्षेत्र में प्रतीत हो रहा था। युआन उल्का पत्थर अचानक जोंगकियान ने आदित्य को याद करते हुए कहा कि कबीले के स्वामी ने पहले खेती के संसाधनों के लिए कहा था। युआन उल्का पत्थरों की एक खगोलीय राशि सौंपने से पहले कबीले के स्वामी ने विरोध का एक शब्द भी नहीं कहा। यह हो सकता है। यह सोचकर जोंग कियान का दिल हिंसक रूप से तेज हो गया। क्या ऐसा हो सकता है कि आदित्य एक एस्ट्रल नोवा को संघनित करना चाहता हो? आदित्य और जोंग होंग के बीच की लड़ाई को लड़ाई भी नहीं कहा जा सकता था। यह बस आदित्य था जो उन्हें एक सबक सिखा रहा था, उन्हें दिखा रहा था कि किसी के लिए तलवार पुत्र शीर्षक का क्या मतलब है। आदित्य ने कहा कि वे तलवार चलाने के योग्य नहीं थे और उस परिस्थिति में उनके दाव दिल वास्तव में प्रभावित हुए थे। हालाँकि यदि वे वास्तव में इतने कमजोर दिमाग वाले होते तो उनमें से बहुत से लोग सोर्ड सोन पद के लिए उम्मीदवार होने के लायक भी नहीं होते। अब केवल यह देखना बाकी था कि क्या वे अपने हृदय में बनी गांठ को खोल सकते हैं, अपनी तलवार की तकनीक में अधिक दक्षता प्राप्त कर सकते हैं। लोग पहले से ही आदित्य की तुलना जोंग कबीले के नामित तलवार पुत्र जोंग पेंग से कर रहे थे, जो स्वर्गीय डिपर स्तर पर था। वे कयास लगा रहे थे कि अगर आदित्य जोंग पेंग से लड़े तो कौन जीतेगा। जोंग पेंग का कौशल बेहद शक्तिशाली था और जोंग कबीले की युवा पीढ़ियों के बीच कई स्वर्गीय डिपर सॉवरेन नहीं थे। जोंग पेंग उनमें से एक थे और तलवार की तकनीक में उनकी उल्लेखनीय दक्षता के कारण उन्हें सबसे मजबूत लोगों में से एक माना जाता था। उन्होंने एक बार यह भी कहा था कि रैंकिंग की लड़ाई के बाद वह आदित्य से अपने सोर्ड सन का खिताब छीन लेंगे।
लेकिन अब आदित्य की ताकत सामने आने के बाद कोई नहीं जानता था कि आखिर इन दोनों में से कौन जीतेगा। जिन लोगों ने व्यक्तिगत रूप से आदित्य की शक्ति को अपनी आँखों से देखा था, वे जानते थे कि वह निस्संदेह तलवार पुत्र की उपाधि पाने के योग्य है। ऐसे लोग भी थे जिन्होंने आदित्य की ताकत नहीं देखी थी और जो उम्मीद कर रहे थे कि जोंगपेंग आदित्य को इस उपाधि से वंचित कर देगा। उन्होंने महसूस किया कि तलवार पुत्र की प्रतिष्ठित उपाधि केवल उनके कबीले के किसी व्यक्ति को ही विरासत में मिलनी चाहिए। वर्तमान में जोंग पेंग के आँगन में जोंग होंग उसके सामने खड़ा था। उसका चेहरा उस हार से उपजी निरर्थकता के एक भारी निशान से उलट गया था। ऐसा लग रहा था कि वह एक बड़े प्रभाव से पीड़ित है। क्यों? क्या एक हार ही काफी है तुझे इस हालत में लाने के लिए? जोंग पेंग ने जोंग होंग को देखा और वह हल्का सा मुस्कुराया। जोंग होंग ने जोंग पेंग को बेबसी से अपना सिर हिलाते हुए देखा, आप नहीं समझते, वह लड़ाई। यह बहुत अपमान की बात थी। वह आदित्य के वर्चस्व के उस दृश्य को अपने दिमाग से कभी नहीं मिटा पाएगा। उस समय जब आदित्य एक एक कदम आगे बढ़ा तो जोंग होंग बढ़ते दबाव में चल भी नहीं सका। अगर आदित्य सच में उसे मरना चाहता तो वह वहीं मर जाता। यहाँ तक कि उसकी तलवार को भी पूरी तरह से म्यान से बाहर निकालने की जरूरत नहीं थी। आदित्य एक सोच से ही उसे मार सकता था। उस लड़ाई ने उन्हें बेहद निराश महसूस किया। उन्होंने तलवारों के जनादेश में दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को समझ लिया होगा, और यह अधिक शक्तिशाली प्रकारों में से एक है। स्तर एक अंतर्दृष्टि को दबाना सामान्य बात है। उसे किस बात का घमंड है? जोंग पेंग मुस्कुराया, जैसे जोंग होंग को सांत्वना देने की कोशिश कर रहा हो। लेकिन हमारे बीच की दूरी बहुत अधिक है, जोंग होंग ने जारी रखा, उस प्रभुत्व को भूलने में असमर्थ जो आदित्य ने छोड़ दिया था। मैं आपको दिखाता हूँ, जोंग पेंग खड़ा हो गया, उसकी हरकतों से जोंग होंग की आँखों में तेज रोशनी आ गई। जब से जोंग पेंग ने हेवनली डिपर में कदम रखा, क्योंकि असमानता बहुत अधिक थी, जोंग होंग जोंग पेंग के साथ मुकाबला जारी नहीं रख सका। अब वह वास्तव में देखना चाहता था कि उनके बीच कितनी दूरी थी। इसे स्पष्ट रूप से देखें, जोंग पेंग का सिलहूट टिमटिमाता हुआ नजरों से ओझल हो गया। जोंग होंग की टकट की कड़ी हो गई और वह तेजी से पीछे हट गया, लेकिन उस क्षण उसने अचानक देखा कि तलवार की छाया पूरे आसमान को ढक रही है। वह यह भेद नहीं कर सका कि तलवार की कौन सी परछाई वास्तविक थी और केवल वहीं खड़ा रह सकता था और मृत्यु की प्रतीक्षा कर सकता था। तलवार की परछाई गायब हो गई, जोंगपेंग उसके सामने खड़ा हो गया और उसने पूछा, क्या अब आप समझ गए? दूसरे और पहले स्तर के बीच असमानता वास्तव में बहुत बड़ी है, जोंग होंग ने सिर हिलाया। स्वाभाविक रूप से आपके साथ व्यवहार करते समय तलवार के शासनादेश में मेरी दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि आपको आसानी से नष्ट कर सकती है। आदित्य वही है, चूँकि उसने पहले ही दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को समझ लिया था, यह अजीब नहीं है कि वह आपको इतनी आसानी से दबाने में सक्षम था। आप केवल उसके रुख और आभा से डर गए थे। अगर मैं उसका सामना कर रहा होता तो क्या आपको लगता है कि वह मुझे हरा सकता है?
जोंग पेंग हंसे, जैसे जोंग होंग ने सहमति में अपना सिर हिलाया। वो जोंग पेंग से निकलने वाले आत्मविश्वास को स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था। अचानक जोंग होंग का दृढ़ विश्वास तीव्रता से भड़क उठा। वह भी एक दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को समझना चाहता था और शायद स्वर्गीय सप्तऋषि तक पहुंचना चाहता था। तभी वह आसमान छू पाएगा, तभी वह आदित्य से खिताब हथियाने की क्षमता रखेगा। मैं आपको एक सुझाव दूंगा। इससे पहले आपको मेरे दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को महसूस करना चाहिए था। अब आप आदित्य के पास जा सकते हैं और उन्हें अपना जनादेश दिखाने के लिए कह सकते हैं, फिर अपनी धारणा का उपयोग करके उनकी दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को सीधे समझ सकते हैं। उसके बाद आप आकर मेरे साथ अपने निष्कर्षों पर चर्चा कर सकते हैं और मैं आपको चीजें समझा सकता हूं। यह आपके ज्ञान को व्यापक बनाने में सहायता करेगा और इससे आपको आगे बढ़ने की उच्च संभावना मिल सकती है। जोंग होंग का मार्गदर्शन करते समय जोंग पेंग के चेहरे पर मुस्कान थी, जिससे जोंग होंग के दिल में कृतज्ञता के निशान खिल उठे। फिर भी अचानक उसने मायूसी से अपना सिर हिला दिया। मैं हमेशा उसे उकसाता था, तो वह मेरी मदद क्यों करेगा? बस इतना कहो कि तुम पहले गलत थे। चूंकि उनके पास तलवार पुत्र की उपाधि है, इसलिए उन्हें हमारे जोंग कबीले का हिस्सा भी माना जा सकता है। इतने महत्वपूर्ण पद के साथ यह स्वाभाविक ही है कि वह अपने से कनिष्ठों के मार्गदर्शन के लिए जिम्मेदार महसूस करेंगे। और यदि आप कहते हैं कि आपने गलत काम किया है और फिर उसके साथ शिष्टाचार और सम्मान के साथ व्यवहार करें, तो वह आपका मार्गदर्शन करने के लिए कैसे सहमत नहीं हो सकता है? यदि वह मना करता है तो वह वास्तव में हमारे जोंग कबीले का तलवार पुत्र होने के योग्य नहीं है। जोंग पेंग ने फिर जारी रखा, वास्तव में यदि आप अपने घमंड को छोड़ने में असमर्थ हैं तो मैं वास्तव में आपसे निराश हो जाऊंगा। बोलने के बाद जोंग होंग ने अपनी विदाई ली और चला गया। इस समय आदित्य एक आंगन के अंदर पालथी मारकर बैठा था। अंधेरा पहले ही उतर चुका है और वह अपने चौथे सूक्ष्म नोवा को घनीभूत करने की तैयारी कर रहा था। हालांकि उस पल में कदमों की आवाज सुनी जा सकती थी। जब आदित्य ने अपनी आंखें खोली और आंगन के प्रवेश द्वार की ओर देखा तो एक आवाज उसके ऊपर से गुजरी। जोंग होंग विनम्रतापूर्वक सीनियर के साथ दर्शकों से अनुरोध करता है, अंदर आओ, आदित्य धीरे से बोला। एक क्षण बाद जोंग होंग ने आंगन में प्रवेश किया और आदित्य ने उसकी आंखों में आश्चर्य से देखा। किन वेन, अतीत में हमारे बीच जो हुआ उसके लिए मैं माफी मांगता हूं। मैं आज यहां आपसे विनम्रतापूर्वक तलवार सीखने और आपका मार्गदर्शन लेने आया हूं। क्या आप मुझे अपने दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को महसूस करने की अनुमति दे सकते हैं? मैं अपने खुद के समझने के लिए इससे कुछ सुराग निकालना चाहता हूं, जोंग होंग ने समझाया। उनके शब्दों ने आदित्य के चेहरे पर अभिव्यक्ति को गर्म कर दिया। ऐसा लग रहा था कि आखिर यह आदमी इतना बुरा भी नहीं था। वह यह देखने में सक्षम था कि उसकी अपनी गलतियां कहाँ हैं और उनमें क्षमा मांगने और उन्हें ठीक करने का साहस था। अतीत की बातों को वास्तव में क्षमा किया जा सकता था। प्रथम स्तर की अंतर्दृष्टि आधार और नींव है, इसलिए सभी को समान प्रभाव प्राप्त होते हैं। दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि व्यक्ति पर निर्भर करेगी। हो सकता है मेरा रास्ता आपके अनुकूल न हो। आदित्य ने धीरे धीरे बात की, जैसा कि उन्होंने जारी रखा, आप विभिन्न प्रकार के दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि के बारे में जानने के लिए प्राचीन स्क्रॉल से परामर्श कर सकते हैं।
यह आपको अपनी खुद की समझ बनाने के बारे में एक बेहतर विचार देगा। किसी अन्य साधक की अंतर्दृष्टि को महसूस करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उनकी अंतर्दृष्टि उनका अपना मार्ग है, जो उनकी अपनी समझ से निर्मित है। जोंग होंग ने भौहें चढ़ा ली। आदित्य जो कह रहा था वह जोंग पेंग ने उसे जो बताया था उससे बिल्कुल अलग था। क्या ऐसा हो सकता है कि आदित्य सच में इतना स्वार्थी था? क्या वह उसका मार्गदर्शन करने के लिए पूरी तरह से अनिच्छुक था? मैं समझता हूँ, लेकिन मैं अभी भी आपके दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को महसूस करना चाहूँगा, जैसा कि उन्होंने कहा। जोंग होंग ने अपनी भौहें टेढ़ी कर ली। फिर भी आदित्य को कैसे मूर्ख बनाया जा सकता था? इससे पहले उसने जोंग होंग के चेहरे पर सूक्ष्म भाव देखे थे। वह केवल अपने दिल में आहें भर सकता था और इस तथ्य पर विलाप कर सकता था कि सबसे पहले जोंग होंग ने वास्तव में अपने दिल में कड़वाहट नहीं डाली थी और सच्चाई से मार्गदर्शन के लिए उसकी तलाश नहीं कर रहा था। मैं कह चुका हूं जो मैं कहना चाहता था। आप अभी जा सकते हैं, लेकिन मुझे वास्तव में उम्मीद है कि आप जल्द या बाद में इससे बाहर निकलने में सक्षम होंगे। आदित्य ने अपनी आंखें बंद कर लीं। अगर उसने जोंग होंग के चेहरे पर सूक्ष्म भावों पर ध्यान नहीं दिया होता तो उसने जोंग होंग के अनुरोध को पूरा किया होता और उसे अपने दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को महसूस करने की अनुमति दी होती। लेकिन अब वह केवल यह उम्मीद कर सकता था कि जोंग होंग उसकी नाराजगी से भस्म न हो जाए। आदित्य इतने उदार नहीं थे कि वह अपने विचारों से जोंग होंग को सीधा करने की कोशिश में समय लगाते। वास्तव में आदित्य ने जो कहा उसे सुनने के बाद जोंग होंग की भौहों में तेजी से झुरझुरी आ गई, क्योंकि उसकी आंखों में नाखुशी का भाव आ गया। उन्होंने ठंडेपन से कहा, एक तलवार पुत्र के रूप में तुमने वास्तव में मुझे अपने कार्यों से निराश किया है। यद्यपि आप शक्तिशाली हैं, मुझे दुख है कि मेरे जोंग कबीले ने आपको चुना है। जैसे ही उसकी आवाज की आवाज फीकी पड़ी, जोंग होंग ने अपनी आस्तीनें झाड़ लीं और चला गया। आदित्य ने उसकी ओर देखा और उसने अपना सिर थोड़ा हिलाया, इस मामले से संबंधित सभी विचारों को त्याग कर अपने दिल के मलबे को साफ करते हुए। इतनी छोटी सी बात उसके हृदय की स्थिति को प्रभावित नहीं कर सकती थी। जैसे जैसे रात गहरी हुई, आदित्य ने एक दिव्य शिलालेख की रचना की, जिससे उनका शरीर अस्तित्व में और बाहर झिलमिला उठा। उसके बाद उसने अपनी आंखें बंद कर लीं क्योंकि युवान उल्का पत्थरों की एक खगोलीय राशि उसके बगल में दिखाई दी। अभी उसके पास पहले से ही कुल तीन एस्ट्रल नोवा थे। भले ही उन्होंने नौ स्वर्गीय परतों से या युवान उल्का पत्थरों से सूक्ष्म ऊर्जा को अवशोषित किया हो, उनकी अवशोषण की गति पहले की तुलना में बहुत तेज थी। उत्तेजित जोंग होंग जोंग पेंग के निवास पर लौट आया। जोंग पेंग को क्या हुआ यह बताने के बाद जोंग पेंग की आंखें क्षण भर के लिए रोशनी के ठंडे झोंके से टिमटिमा उठीं, इससे पहले कि वह जल्दी से एक मुस्कान के साथ ठीक हो गए। जोंग होंग, आदित्य नैतिक स्थिति घृणित है, लेकिन आपको इसे दिल पर लेने की जरूरत नहीं है। महत्वपूर्ण यह है कि आपको अपनी साधना पर ध्यान देना चाहिए। अफसोस की बात है कि आदित्य पहले से ही तलवार पुत्र है।
ऐसा चरित्र आए। जोंग पेंग ने आह भरी। जोंग होंग ने ठंड से सूंघा, जोंग पेंग, आपको जल्द से जल्द उससे छुटकारा पाना चाहिए। बोलने के बाद जोंग होंग मुड़ा और चला गया। और बहुत तेज़ी से पूरे जोंग कबीले में कई अफवाहें फैली। इन अफवाहों में से अधिकांश आदित्य के नैतिक चरित्र को बदनाम करने वाली थीं। जोंग होंग ने ईमानदारी से उनका मार्गदर्शन लेने के लिए उनसे संपर्क किया था, फिर भी पूरी तरह से निष्ठाहीन रवैये के साथ उनका स्वागत किया गया। उसने उसे झाड़ दिया था, जबकि जोंग पेंग इसके बिल्कुल विपरीत था। आदित्य के लिए स्वॉर्ड सोन की उपाधि धारण करना उनके जोंग कबीले के लिए वास्तव में एक त्रासदी थी। आज रात जिस क्षेत्र में जोंग कबीला स्थित था, उस क्षेत्र में तारों की रोशनी बेहद चमकीली थी। कबीले के स्वामी जोंग यी की निगाहें आदित्य पर टिकी हुई थीं और उनकी आँखों के सामने एक मुस्कान आ गई। अगर यह युवक खुद को सही मायने में ऊपर उठने में सक्षम साबित करता है तो एक मौका है कि एज्योर सम्राट की अतीत की शानदार महिमा ग्रैंडजिया में एक बार फिर से दिखाई दे सकती है। और जब जोंग कबीले की युवा पीढ़ी के सदस्य आदित्य की निंदा कर रहे थे, तब उनके कबीले के स्वामी ने उस पर अपना भरोसा बनाए रखा। जोंग यी का मानना था कि भविष्य में आदित्य उनके जोंग कबीले का नेतृत्व करने वाले होंगे, जो उनकी फीकी महिमा को पुनर्जीवित करेंगे। एक झूठ जो बार बार दोहराया जाता है, उसे सच मान लिया जाएगा। अब जब जोंग कबीले के कई सदस्यों ने आदित्य के घटिया चरित्र और आचरण की चर्चा शुरू कर दी थी धीरे धीरे बाकी सभी भी इसे मानने लगे थे। जोंग होंग के बारे में अन्य सभी उसके चरित्र के बारे में बिल्कुल स्पष्ट थे। हालाँकि वह कुछ हद तक अहंकारी हो सकता है, लेकिन उसका चरित्र नीच नहीं था। चूँकि उसने कहा था कि वह तलवार सोन किन वेन के पास जाएगा तो यह झूठ नहीं होना चाहिए। जोंग होंग किन वेन से मिलने गया, उसने मार्गदर्शन मांगा और माफ़ी की भीख मांगी। फिर भी स्वॉर्ड सोन किन वेन युवा पीढ़ी के बीच अग्रणी व्यक्ति के रूप में इस तरह से काम किया था, लापरवाही से उसे सामान्य ज्ञान सलाह के कुछ शब्दों से दूर कर दिया। ज़ाहिर तौर पर किन वेन का चरित्र वास्तव में तलवार पुत्र के लिए अनुपयुक्त था। और धीरे धीरे कुछ बड़े स्तर के पात्र भी आदित्य को नापसंद करने लगे। विशेष रूप से उनमें से एक जोंग होंग के चाचा। वह व्यक्तिगत रूप से कबीले के स्वामी के साथ बात करने गए थे और आदित्य से तलवार पुत्र की उपाधि छीनने का अनुरोध किया था, फिर भी उन्हें इसके बजाय कठोर फटकार लगाई गई थी। उसके बाद वह कबीले के डॉयन स्तर के आंकड़ों से बात करने गया, केवल उनसे वैसा ही व्यवहार करने के लिए जैसा उसने कबीले के स्वामी से किया था। आदित्य स्वाभाविक रूप से यह सब नहीं जानता था। पिछले कुछ दिनों से वह अपने एस्ट्रल नोवा को संघनित करने में पूरी तरह से डूबा हुआ था। एक और रात बीत गई और जोंग कबीले के स्थान के ऊपर का आसमान अचानक तलवार की रोशनी से चमक उठा, जैसे कि तलवार के आकार के सूक्ष्म प्रकाश के स्तंभ स्वर्ग से नीचे गिरते हैं। अचानक एक बहुत ही भयानक तलवार ने पूरे जोंग कबीले को घेर लिया। जोंग कबीले के कई लोगों ने आसमान से चमकते सूक्ष्म प्रकाश को देखा। जब उन्होंने दबंग तलवार शक्ति को महसूस किया तो उनके दिल आतंक से कांप उठे। इस तलवार के इरादे में वास्तव में इसके भीतर एक राजसी आभा है, किसी ने बड़बड़ाया। यह इरादा वास्तव में किसका था? स्वाभाविक रूप से जोंग कबीले के कृषक तलवार के इरादे के प्रति बेहद संवेदनशील थे। उनमें से कई लोग आश्चर्यचकित थे कि ऐसा इरादा किसने पैदा किया था। केवल कबीले के स्वामी जोंगी को पता था कि आदित्य चौथा एस्ट्रल नोवा अभी अभी पैदा हुआ था। बहुतों ने अपनी धारणा को बढ़ाया, जिससे उनकी इंद्रियाँ तलवार के इरादे का पालन करने लगीं।
फिर भी अचानक वह तलवार का इरादा पूरी तरह से गायब हो गया। उनकी धारणा उन्हें एक आँगन में ले गई और वहाँ के अंदर आदित्य ज़मीन पर बैठ गया। उसके चेहरे पर एक फीकी मुस्कान के साथ आकाश को घूर रहा था। हम क्या चल रहा है? इतने में आदित्य बोला। स्वाभाविक रूप से वह महसूस कर सकता था कि वर्तमान में बहुत से लोग उस पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। धारणा की धाराएँ बहते ज्वार की तरह फीकी पड़ गईं और वे सभी अपने दिलों में बेहद हैरान महसूस कर रहे थे। किन वेन यहाँ क्यों थी? क्या वह पहले यहाँ खेती कर रहा था? पहले वह तलवार शक्ति जिसमें राजसी आभा थी, वह कहाँ से उत्पन्न हुई थी? धारणा की धाराएँ लुप्त होती देख आदित्य ने फिर आँखें बंद कर लीं। अब उनके चौथे युआनफू में तलवार के आकार का एस्ट्रल नोवा बैठा था। उनका चौथा युआनफू रिसेप्टेक धीरे धीरे एक परिवर्तन के दौर से गुजर रहा था, आकार में और विस्तार हो रहा था क्योंकि इसके भीतर सूक्ष्म ऊर्जा की गुणवत्ता में काफ़ी सुधार हुआ था। यह एक गुणात्मक विकास था। उनके चार युआनफू जुड़े और उनमें से प्रत्येक के भीतर देदीप्यमान सूक्ष्म ऊर्जा ने एक पुल का निर्माण किया, क्योंकि सूक्ष्म ऊर्जा उनके शरीर के भीतर प्रचंड रूप से फैल गई, जिससे एक अत्यधिक शक्तिशाली आभा उनसे आगे निकल गई। वह एक स्वर्गीय सप्तऋषि प्रभु की आभा थी। उनके चारों एस्ट्रल नोवा संघनित हो चुके थे। अंत में आदित्य ने आधिकारिक तौर पर डिपर दायरे में कदम रखा था। इतना ही नहीं, उसके पास चार युआनफू थे और पहले से ही एक भयानक अस्तित्व था जिसने स्वर्गीय सप्तऋषि क्षेत्र में कदम रखने से पहले चार सूक्ष्म नवों को संघनित किया था। दूसरों के लिए भले ही उनके पास अधिक एस्ट्रल नोवास हों, उनके सभी नोवा एक ही युआनफू में स्थित होंगे। Art of the nine astrarium के एक कल्टीवेटर के रूप में वह दूसरों से स्पष्ट रूप से अलग था। तब तक अंधेरा धीरे धीरे दूर हो गया और पूर्वी क्षितिज से प्रकाश की एक किरण चमकी जोंग कबीले के लोग एक नए दिन की शुरुआत कर रहे थे। रात आराम के लिए, ध्यान के लिए, साथ ही सोने के लिए थी, जबकि सुबह अपने अंगों और टेंडन को खींचने के लिए सबसे अच्छी थी, अपनी जन्मजात कलाओं और तकनीकों को विकसित करने या तलवारबाजी के मामले में एक दूसरे के खिलाफ लड़ने के लिए। धीरे धीरे आँगन से बाहर निकलने से पहले आदित्य ने खुद को फैलाया। उसने पिछले कुछ दिनों में अपने चौथे एस्ट्रल नोवा को संघनित करने पर पूरी तरह से ध्यान केंद्रित किया था और उसे कभी ठीक से आराम करने का मौका नहीं मिला। अभी सुबह की हवा बेहद ठंडी और ताज़ा थी और जोंग कबीले के चारों ओर टहलना एक सुखद गतिविधि की तरह लग रहा था। आदित्य अपनी चहलकदमी के दौरान काफ़ी लोगों से मिले। जब उन्होंने उसकी ओर देखा तो उन सभी ने जानबूझकर अपनी निगाहें फेर लीं, जिससे आदित्य के चेहरे पर एक कड़वी मुस्कान आ गई। क्या तलवार पुत्र के रूप में चुने गए किसी बाहरी व्यक्ति के लिए जनता से अनुमोदन प्राप्त करना वास्तव में इतना कठिन था? जैसे ही उन्होंने चलना जारी रखा, आदित्य जोंग कबीले के प्रशिक्षण क्षेत्र में पहुँचे, जहाँ कई युवा शिष्य वर्तमान में अपनी तलवारबाजी का अभ्यास कर रहे थे। इन शिष्यों में से अधिकांश युआनफू दायरे में थे। युआनफू के पहले स्तर से लेकर नौवें स्तर तक के लोग थे। हेवनली डिपर सॉवरेन सभी जोंग कबीले के महत्वपूर्ण पात्र माने जाते थे।
तीसरे स्तर और उससे ऊपर के हेवनली डिपर सॉवरेन के लिए वे एक एल्डर की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों को लेते हुए अपनी स्थिति को ऊँचा करने में सक्षम होंगे। छठे स्तर और उससे ऊपर के हेवनली डिपर सॉवरेन के लिए वे डॉयन स्तर के पात्र बनने में सक्षम होंगे। युवा ऊर्जा से भरे विभिन्न छायाचित्रों को देखकर आदित्य के चेहरे पर मुस्कान आ गई। हालाँकि उन्होंने साधना में केवल पाँच साल की एक छोटी सी अवधि बिताई थी, फिर भी वे अनगिनत परीक्षणों से गुजरे थे और अपने अनुभवों से संयमित थे। उन्होंने वर्तमान में अपनी उम्र के किसी व्यक्ति से शायद ही कभी देखी गई गंभीरता का प्रदर्शन किया। युवा पीढ़ी के अन्य काश्तकारों की तुलना में पूरी तरह से अलग उपस्थिति पेश की। शायद यह उसका परिणाम था जो उसने व्यक्तिगत रूप से अनुभव किया था, या शायद यह उसके उच्च साधना क्षेत्र का परिणाम था। हालाँकि आदित्य की तीव्र धारणा ने उन्हें जल्दी ही बता दिया कि जोंग कबीले के इन सभी युवाओं में उनके प्रति शत्रुता और मित्रता की भावनाएँ थीं। वह एक अलग उपनाम वाला व्यक्ति हो सकता है, लेकिन निश्चित रूप से उन्हें ऐसा व्यवहार करने की ज़रूरत नहीं थी, है ना? इसी दौरान करीब पंद्रह से सोलह साल की एक किशोरी आदित्य के पास चली गई। इस युवा लड़की में अति सुंदर विशेषताएँ थीं जिनमें अभी भी बचकानापन था। वह स्पष्ट रूप से आरक्षित तरीके अपनाते हुए आदित्य की तरफ़ चली गई। उसके लिए आदित्य बेहद शक्तिशाली महसूस कर रहा था। उस दिन उसकी ताकत का प्रदर्शन इससे पहले कि उसकी तलवार पूरी तरह से म्यान से बाहर हो गई, जोंग होंग और अन्य लोगों के पास वापस लड़ने का मौका भी नहीं था। किन वेन, क्या तुमने वास्तव में जोंग होंग को दूर कर दिया था जब वह मार्गदर्शन के लिए तुम्हारे पास गया था? उस युवा लड़की ने हल्के स्वर में पूछा। उसकी बातों से आदित्य की भौहें तन गईं। उसने फिर आश्चर्य से पूछा, क्या जोंग होंग ने कुछ कहा? आदित्य को देखने से पहले युवा लड़की के होंठ थोड़े हिल गए और जवाब दिया, किन वेन, हालाँकि तुम बहुत शक्तिशाली हो, तलवार बेटे के रूप में तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। ओ, चूँकि जोंग होम मार्गदर्शन के लिए आपसे मिलने गया था, इसका मतलब है कि वह पहले से ही माफ़ी मांगना चाहता था। इसके बजाय आपको उसका ठीक से मार्गदर्शन करना चाहिए। अपने सामने युवती की स्पष्ट दृष्टि देखकर आदित्य बता सकता था कि उससे पहले की युवती सरल और सीधी सादी स्वभाव की थी। लेकिन प्रशिक्षण के क्षेत्र में अन्य लोगों की निगाहें उनके दिलों में चुपचाप उन्हें कोसती हुई लग रही थीं। गपशप वास्तव में एक भयानक चीज़ है, आदित्य ने चुपचाप सोचा। जिसके बाद वह युवा लड़की की ओर देखकर मुस्कुराया, तुम्हारा नाम क्या है? जोंग लियान, युवा लड़की ने हल्के से उत्तर दिया। साधना एक ऐसा मार्ग है जो केवल स्वयं का है। हर कोई एक अलग रास्ता अपनाता है, प्रतिभा के विभिन्न स्तर, अलग अलग अनुभव और स्वाभाविक रूप से अलग अलग समझ होती है। जब आप भविष्य में साधना करते हैं तो कभी भी आँख बंद करके दूसरों के मार्ग का अनुसरण न करें क्योंकि आपको लगता है कि वह शक्तिशाली है। आपको जो करना है, वह आपके लिए सबसे उपयुक्त मार्ग खोजना है। अधिक से अधिक आप दूसरे की समझ को एक मामूली संदर्भ के रूप में ले सकते हैं, लेकिन इसे अपने मार्ग को निर्देशित न करने दें। जो आप चाहते हैं, उसे समझें, और केवल तभी आप जिस रास्ते पर चलेंगे वह आपके लिए सबसे उपयुक्त होगा। आदित्य मुस्कुराया और उसने जारी रखा, साधना को अपने दिल का पालन करना पड़ता है। यदि आपका हृदय आपके इच्छित मार्ग के बारे में निश्चित नहीं है तो आपकी साधना सुगम कैसे हो सकती है? यह मेरी समझ है। अच्छा सुनो, मैं आपको अपनी समझ के बारे में विस्तार से नहीं समझाऊँगा, आप पर एक ऐसी अवधारणा थोपूंगा जो अच्छे से ज्यादा नुकसान कर सकती है।
जोंग लियान गहरे चिंतन में थी, इससे पहले कि उसने अपना सिर हल्के से हिलाया, उसके चेहरे पर एक मुस्कान देखी जा सकती थी। उस मामले में ऐसा नहीं था कि आप जोंग होंग का मार्गदर्शन करने के लिए तैयार नहीं थे, बल्कि आप चाहते थे कि वह आपसे अत्यधिक प्रभावित न हो। जोंग लियान, यहाँ आओ, उसी क्षण एक ठंडी आवाज़ गूंजी। जोंग लियान ने आवाज़ की दिशा में घूरते हुए अपना सिर झुका लिया। इस आवाज़ का मालिक एक युवक था जिसकी आँखों में बेहद ठंडी नज़र थी। जोंग लियान ने आदित्य पर एक नज़र डालने से पहले अपनी जीभ बाहर निकाली और फुसफुसाई, मैं पहले जा रही हूँ। आदित्य ने उस आदमी की दिशा में अपनी निगाहें घुमाई, तभी उस युवक के पीछे जोंगपेंग और जोंग होंग के सिलहूट दिखाई दिए। वे भी इसी तरह आदित्य के डायरेक्शन को घूर रहे थे। जोंग होंग का चेहरा ठंडा था क्योंकि उन्होंने कहा, अगर मैं तुम्हें हरा सकता हूँ तो कृपया स्वॉर्ड सोन की उपाधि से खुद को दूर करें। आदित्य ने निराशा में सिर हिलाते हुए उसकी ओर देखा। उन्होंने फिर कड़ी टिप्पणी की, तलवार चलाने वालों का दिल ईमानदार होना चाहिए, तभी वे अपनी तलवार पर महारत हासिल कर सकते हैं। पहले तुमने मुझे भड़काने और अपमानित करने के लिए भाषा का प्रयोग किया, फिर भी मैंने तुमसे कोई झगड़ा नहीं किया। जब आप मेरे पास माफ़ी मांगने आए थे तो मैंने आपसे कहा था कि आप अपना रास्ता समझें, फिर भी आपने मेरी प्रतिष्ठा को नष्ट करने के प्रयास में मेरी पीठ के पीछे मेरा नाम लगाया। ऐसे चरित्र के साथ तुम तलवार चलाने के योग्य कैसे हो सकते हो? जैसे ही उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ गई, आदित्य ने तलवार की लहर के रूप में एक कदम आगे बढ़ाया, आगे बढ़ सकता था। उनकी आँखें तलवार की तरह तेज थीं और जैसे ही उनकी निगाहें बंद हुईं, जोंग होंग ने महसूस किया कि उनका शरीर अनैच्छिक रूप से कांप रहा है। आदित्य के शब्दों ने उसकी आत्मा को छू लिया, ऐसा लगा जैसे आदित्य उसकी तलवार दिल को तोड़ना चाहता है। तलवार की खेती करने वाले के रूप में आपका दिल पूरी तरह से अपनी तलवार के प्रति समर्पित होना चाहिए। आपकी तलवार का दिल जितना मज़बूत होगा, आपकी तलवार दाव उतनी ही मज़बूत होगी। एक तलवारबाज के रूप में पहचान ज़रूरी नहीं है, इसलिए खुद को एक कहने का क्या फ़ायदा? आप जानते हैं कि आप क्या हैं, लेकिन आपके मामले में आप पहले ही डूब चुके हैं। जोंग होंग बस अपने आप से यह पूछें, आप अपने हाथों में पकड़ी तलवार के योग्य कैसे हो सकते हैं? आदित्य ठंडेपन से बोला, उसकी टकटकी और भी तेज हो गई और उसके शब्दों से जोंग होंग का दिल कांप उठा। दिलेर! अपमान की एक आवाज़ सुनाई दी, केवल यह देखने के लिए कि एक अधेड़ उम्र की शख्सियत से आदित्य की ओर तलवार के इरादे ने उसे भीतर तक घेर लिया। उस व्यक्ति का गुस्सा ऊपर की ओर बढ़ गया क्योंकि उसने आदित्य को घूरते हुए बर्फीले स्वर में कहा, तलवार पुत्र के रूप में क्या आप इस तरह जोंग होंग को अपमानित करने में गर्व महसूस करते हैं? ज्येष्ठ आसपास के लोग उस अधेड़ उम्र की शख्सियत को घूर रहे थे जो बोल रही थी, क्योंकि वे सभी एक हल्के से धनुष में डूबे हुए थे। यह बुजुर्ग कोई और नहीं बल्कि जोंग होंग के चाचा थे। यह ठीक वही था जो कबीले के स्वामी के पास शिकायत करने गया था, आदित्य से उसकी तलवार पुत्र की उपाधि छीनने की मांग कर रहा था। आदित्य ने स्पीकर पर अपनी नज़र घुमाई। इस व्यक्ति का साधना स्तर स्वर्गीय डिपर के तीसरे स्तर पर था। तलवार पुत्र के रूप में कमजोरों को धमकाने के लिए अपनी ताकत का उपयोग करना। जब जोंग होंग ने सलाह के लिए व्यक्तिगत रूप से आपसे सलाह लेने की मांग की तो आपने उसे मूर्ख की तरह दूर कर दिया। कबीले के स्वामी आप जैसे किसी व्यक्ति को तलवार पुत्र की उपाधि कैसे दे सकते हैं?
वह बुज़ुर्ग धीरे धीरे बाहर निकल गया, क्योंकि उसकी भयानक तलवार का इरादा हवा के माध्यम से आदित्य पर उबाऊ हो गया था। आदित्य चुपचाप वहीं खड़ा रहा, उसके भावों में कोई उतार चढ़ाव नहीं आया और वह बड़े को घूरता रहा। शीर्षक तलवार बेटा, आदित्य ने सिर हिलाया। आप कितने निराशाजनक रूप से मूर्ख हो सकते हैं? क्या कहा आपने? उस बुज़ुर्ग की आवाज़ और भी ठंडी हो गई। आदित्य ने वास्तव में खंडन करने का साहस किया। किन वेन, तुम बहुत दूर चली गई हो, इस समय जोंगपेंग, जो अब तक चुप था, अंत में बोला। उनकी निगाहें आदित्य पर टिकी थीं क्योंकि उन्होंने ठंडेपन से कहा, हम अपनी ताकत से कमजोरों को धमकाने के लिए आपको अलग कर सकते हैं, लेकिन आज आपने एक बड़े के खिलाफ बहस करने की भी हिम्मत की। आप तलवार पुत्र होने के अयोग्य हैं। आपका शीर्षक जनता के क्रोध को भड़काता है। मैं जोंगपेंग शुरू में स्वॉर्ड रेंज की लड़ाई खत्म होने के बाद आपसे आपका खिताब छीनना चाहता था, लेकिन अब चूँकि तुम इतने निर्दयी साबित हुए हो, मेरे पास अब कार्य करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। जैसे ही उसकी आवाज फीकी पड़ी, जोंगपेंग बाहर निकल आया। जैसे ही उसने आदित्य की आँखों में देखा, तलवार का इरादा उसी तरह उससे आगे निकल गया। मैं जोंगपेंग तुम्हें युद्ध के लिए चुनौती देता हूँ। अगर मैं जीत गया तो मैं आपके लिए चीजों को कठिन नहीं बनाऊँगा, लेकिन आपको तलवार पुत्र की स्थिति सौंपनी होगी। आप अयोग्य हैं। आदित्य ने अपनी निगाहें जोंगपेंग की ओर घुमाई, फिर उसे अपने बगल में जोंगहोंग पर शिफ्ट किया। जोंगहोंग की निगाह गहरे चिंतन में टिमटिमा रही थी। जाहिर तौर पर आदित्य द्वारा पहले बोले गए शब्द कुछ हद तक जोंगहोंग तक पहुँच चुके थे। हालाँकि यह व्यक्ति घमंडी और अहंकारी था, फिर भी वह किसी नीच व्यक्ति की तरह नहीं लग रहा था। जोंगपेंग की ओर अपनी निगाहें फेरते हुए, जिसका चेहरा झूठे न्याय से रंगा हुआ था, आदित्य को लगा कि वह एक पाखंडी को देख रहा है। आप अयोग्य हैं, आदित्य धीरे से बोले। उनके शब्दों ने सभी को स्तब्ध कर दिया। क्या बेशर्म बंदा है। आदित्य के सामने आने से पहले जोंगपेंग उन कुछ लोगों में से एक थे जिनके पास वास्तव में स्वॉर्ड सोन शीर्षक के लिए लड़ने की शक्ति थी। फिर भी जब उसने उसे एक चुनौती जारी की तो आदित्य ने कहा कि वह योग्य नहीं था। आदित्य के शब्दों को सुनने के बाद जोंगपेंग से तलवार क्यूई की तीव्रता बढ़ गई। एक प्राचीन तलवार सूक्ष्म आत्मा के रूप में सूक्ष्म प्रकाश का एक विस्फोट उसके सिर के ऊपर प्रकट हुआ। एक चार रंग का तलवार प्रकार सूक्ष्म आत्मा। उस क्षण में तलवार की एक लहर क्यूई ने पूरे आकाश और पृथ्वी को तहस-नहस कर दिया। अपने भीतर एक ऐसी आभा लिए हुए थी जिसने पूरी तरह से विनाश का वादा किया था। आदित्य ने कहा कि जोंगपेंग योग्य नहीं थे। कितना शक्तिशाली है, दर्शक कांपने लगे, उनके चेहरे पर सिहरन दौड़ गई। आदित्य से पहले जोंगपेंग सबसे मजबूत उम्मीदवार थे, जिसके सोर्ड सोन बनने की सबसे अधिक संभावना थी। उनकी चौथी सूक्ष्म आत्मा पांचवीं स्वर्गीय परत से उत्पन्न हुई और छाया की तलवार के रूप में दिखाई दी, बिना किसी निशान या रूप के एक भयानक ताकत से बाहर निकल रही थी। आदित्य बिल्कुल चिंतित नहीं लग रहा था। वास्तव में उसने जोंगपेंग पर एक नजर भी नहीं डाली थी।
जोंग होंग पर अपनी निगाहें टिकाए हुए आदित्य ने एक कदम आगे बढ़ाया और तलवार की भारी दमनकारी लहर ने जोंग होंग को घेर लिया। इस तलवार शक्ति की प्रकृति न तो अत्याचारी थी और न ही दुर्भावनापूर्ण थी, और यह सकारात्मक धार्मिकता और महिमा की हवा से भरी हुई थी, जो जोंग होंग के तलवार दिल पर दबाव डाल रही थी। आदित्य ने उसे सीधे देखा और आदित्य की भौहों के बीच में ऐसा लगा जैसे वहां कोई तीसरी आंख थी जो जोंग होंग पर भी अपना ध्यान केंद्रित कर रही थी। उस रात वह कौन था जिसने तुम्हें मुझे खोजने के लिए कहा था? जैसे ही उन्होंने बात की, उन्होंने एक और कदम आगे बढ़ाया। उनकी शक्तिशाली इच्छा जोंग होंग की चेतना के समुद्र में बह गई, जो धीरे धीरे जोंग होंग की इच्छा को मिटा रही थी। दमघोंटू आभा ने उसे सांस लेने में लगभग असमर्थ बना दिया था। वह जोर से चिल्लाया, जोंग पेंग, किन वेन, तुम अपनी बदमाशी से बहुत आगे निकल गई हो। जोंग पेंग गुस्से में दहाड़ा और बाहर निकला। आदित्य ने अपनी निगाहें उस पर डाली, जैसे ही उसकी भयानक इच्छा जोंग पेंग की चेतना के समुद्र में गरजने लगी। उस डरावनी तीसरी आंख की ताकत ने जोंग पेंग के कदमों को अचानक रोक दिया। आदित्य ने उसे नजरअंदाज कर दिया, जोंग होंग की ओर देखते हुए जैसे वह बेहोश होकर बोला, तलवार की खेती करने वाले के रूप में आपका दिल पर्याप्त रूप से दृढ़ नहीं है। यही कारण है कि अन्य लोग आपका उपयोग करने में कामयाब रहे। वापस जाओ और इस पर ठीक से विचार करो। जैसे ही उनकी आवाज की आवाज फीकी पड़ी, आदित्य ने अपनी हथेलियों से आगे की ओर दबा दिया। उसी क्षण जोंग होंग का शरीर उत्पन्न बल से पीछे की ओर उड़ गया और दूर एक प्रशिक्षण मंच पर जा गिरा। खांसते हुए खून निकल रहा था। जोंग होंग का चेहरा अचानक आत्मज्ञान की झलक के साथ रंग गया था। उसके लिए वह छोटा सा समय अनंतकाल की तरह महसूस हुआ। जब आदित्य का सामना करना पड़ रहा था तो उसे लग रहा था कि आदित्य एक अतुलनीय विशाल पर्वत है जिसे पार करना उसके लिए असंभव है। उनके और आदित्य के बीच का अंतर वास्तव में बहुत अधिक था। हालांकि आदित्य द्वारा पहले कहे गए शब्दों से उसके दिमाग में खतरे की घंटी बजने लगी। उसका तलवार दिल पर्याप्त रूप से दृढ़ नहीं था, इसलिए लोग उसका उपयोग करने में सक्षम थे। आपने वास्तव में मेरी उपस्थिति के सामने कमजोर लोगों को धमकाने की हिम्मत की, हवा में बड़े गुस्से में बोले। उससे निकलने वाली तलवार का इरादा तेजी से भयानक हो गया। आदित्य ने अपना सिर उसे घूरने के लिए झुकाया। उसके चेहरे में कोई उतार चढ़ाव नहीं था। वह एक अतुलनीय रूप से तेज तलवार की तरह था क्योंकि वह सीधे उस बुजुर्ग की निगाह से मेल खाता था। एल्डर, मुझे इसे संभालने दो। यह व्यक्ति बहुत अनियंत्रित है। जोंग पेंग ने एक गहरी सांस ली और तलवारों की कीनिंग की आवाज ने पूरे स्थान को भर दिया। हवा के बीच में उनका चौथा एस्ट्रल नोवा देदीप्यमान तलवार की रोशनी से चमक उठा और उस पल में पूरा स्थान तलवार के वार और कीनों के कोलाहल से गूंज उठा। अन्य सभी दर्शक पीछे हट गए, वे इसके पास जाने से भी डर रहे थे। यदि किसी की तलवार का इरादा पर्याप्त शक्तिशाली होता तो वे इसका उपयोग दूर से ही अपने विरोधियों को मारने के लिए कर सकते थे। जोंग पेंग पहले से ही दो साल के लिए स्वर्गीय डिपर दायरे में था और अपने चौथे एस्ट्रल नोवा को संघनित करने में सफल रहा। इस प्रकार वह अत्यधिक शक्तिशाली था। जैसे ही उसने आदित्य को देखा, उसकी आंखों में युद्ध का इरादा तीव्रता से बढ़ गया। आदित्य की निगाहें धीरे धीरे जोंग पेंग पर चली गईं।
जोंग होंग की हरकतों को जोंग पेंग ने उकसाया था। यदि ऐसा होता तो उसके सामने खड़ा व्यक्ति अत्यंत कुटिल था। वह तलवार पुत्र की स्थिति को दूर करना चाहता था, फिर भी खुलकर कार्य नहीं करता था। उसने सबसे पहले आदित्य प्रतिष्ठा को नष्ट करने का फैसला किया, जिससे आदित्य के लिए जोंग कबीले में अपना पैर जमाना मुश्किल हो गया। जोंग पेंग के चरित्र को एक ही शब्द का उपयोग करके वर्णित किया जा सकता है, नीच। पेंग। आकाश और पृथ्वी कांपते हुए आदित्य बाहर निकल आए। एक शाही तलवार फूट सकती है और एक पल बाद दर्शकों की पीठ पर बंधी तलवारें बिना रुके हिंसक रूप से हिलती हुई प्रतिक्रिया करने लगीं। एक ही क्षण में सैकड़ों तलवारों पर सैकड़ों फुफकारने की आवाज सुनी जा सकती थी, जो एक अंतहीन कोलाहल का निर्माण करती थी। जोंग पेंग ने एक उंगली बाहर की ओर घुमाई और तुरंत उनका चौथा और सबसे शक्तिशाली एस्ट्रल नोवा विस्फोटक गति के साथ आगे बढ़ा। हालाँकि उसी क्षण आदित्य ने एक और कदम आगे बढ़ाया क्योंकि उसकी पीठ के पीछे प्राचीन तलवार का पट्टा थोड़ा ऊपर की ओर चला गया। राजसी तलवार शायद सब कुछ खत्म कर दे और यहाँ तक कि जोंग पेंग के एस्ट्रल नोवा को भी जबरदस्ती दमन द्वारा रोक दिया गया। यह मध्य हवा में हिंसक रूप से कांपने लगा, एक इंच भी आगे बढ़ने में असमर्थ रहा। इस तरह के विचित्र दृश्य ने उपस्थित सभी लोगों की आँखें नम कर दी, जैसे कि उनके चेहरे पर गहरा सदमा लगा हो। यह कैसे संभव है? उनकी आँखों के सामने का दृश्य बिल्कुल अविश्वसनीय था। विशेष रूप से जोंग पेंग के लिए, जिसकी टकटकी कड़ी हो गई थी, जैसे कि उससे निकलने वाली तलवार भी वास्तव में सुस्त हो गई थी। उनके एस्ट्रल नोवा को ऐसा लगा जैसे यह एक बल द्वारा बाधित किया जा रहा है। यह आगे नहीं बढ़ सका। मारना। जोंग पेंग गुस्से में चिल्लाया और अपनी उंगली से आगे बढ़ना जारी रखा। एक पल बाद में स्वॉर्ड हो सकता है, सीटी अपने एस्ट्रल नोवा पर ध्यान केंद्रित करते हुए, इसे शक्ति प्रदान करते हुए, इसे जबरन आगे बढ़ने की अनुमति देता है। हालाँकि उस समय आदित्य ने एक और कदम आगे बढ़ाया। उस सरल कदम के कारण उस स्थान के भीतर तलवार की सारी ची एक ही शरीर में एकत्रित हो गई। वह इस तलवार क्यूई का मूल था, वह इस तलवार दाव का शासक था। गड़गड़ाहट। आदित्य से निकली एक अत्यंत भयानक तलवार की मंशा, राक्षसों के हाहाकार के समान। जोंग पेंग का एस्ट्रल नोवा, जो जबरदस्ती आगे बढ़ रहा था, एक बार फिर धीमा हो गया। इस दृश्य को एक बार फिर होते देख जोंग पेंग ने अपना सारा चेहरा खो दिया। अपने एस्ट्रल नोवा के सामने खड़े होने के लिए आसमान में चढ़ते ही वह गुस्से में दहाड़ने लगा। तलवारों के जनादेश की उनकी इच्छा उनके नोवा को शक्ति प्रदान करते हुए एक उन्माद में फूट पड़ी। उसके हाथ की एक लहर के साथ उसके जनादेश की इच्छा तलवारों के एक पर्दे में तब्दील हो गई जिसने उसके नोवा को पूरी तरह से ढक दिया। प्रकाश की शानदार किरणों के साथ फूट पड़ा जैसे कि दिन को और भी अधिक चमकदार बनाने में सक्षम हो। अपने नीच चरित्र के साथ तुम मेरे लिए मेरी तलवार खींचने के योग्य नहीं हो। आदित्य धीरे से बोला, उसकी शांत आवाज शून्य को हिला रही थी। दर्शकों के दिल पहले ही सदमे की चरम सीमा पर पहुँच चुके थे, आगे बढ़ने में असमर्थ। जोंगपेंग वह कितना शक्तिशाली था। फिर भी आदित्य ने वास्तव में घोषणा की कि जोंगपेंग उसके चेहरे पर तलवार खींचने के योग्य नहीं था। उस क्षण में आदित्य आभा प्रस्फुटित हुई, जिससे दूसरों को अपने लिए सत्य देखने की अनुमति मिली। उसकी साधना जोंग पेंग के समान ही थी, वह स्वर्गीय सप्तऋषि क्षेत्र के पहले स्तर में भी था।
फिर भी उसके शरीर से राजसी तलवार शक्ति की एक लहर बाहर की ओर निकल रही थी। यह ऐसा था मानो वह राजा था, उसके सामने हर चीज का राजा। आदित्य ने एक और कदम आगे बढ़ाया। तलवार की कीन लगातार चलती रही जैसे एक कर्कश कर्कश आवाज ने हवा को पंचर कर दिया। हवा में जोंगपेंग ने वास्तव में कराहने की आवाज निकाली। वह समझ सकता था कि जिस एस्ट्रल नोवा को उसने बुलाया था वह टुकड़ों में बिखरने वाली थी। Astral nova heavenly dipper sovereign की नींव थे। एक बार उनका एस्ट्रल नोवा बिखर गया तो उनका युआनफू भी क्षतिग्रस्त हो जाएगा। हेवनली डिपर सॉवरेन के लिए जो केवल एक नोवा को संघनित करता है, एक बार जब उनका नोवा बिखर जाता है तो उनका युआनफू टूट जाएगा। लेकिन अगर एक सॉवरेन ने कुल चार एस्ट्रल नोवस को संघनित किया था, जब एक बिखर गया था तो उनके युआनफू की सतह पर बड़ी दरारें दिखाई देंगी, जिससे उनका युद्ध कौशल बेहद कम हो जाएगा। फिर भी यदि उसका चौथा एस्ट्रल नोवा बिखर गया तो युआनफू पूरी तरह से नष्ट हो जाएगा और हेवनली डिपर सॉवरेन अपंग से ज्यादा कुछ नहीं होगा। इस समय जोंगपेंग अभी भी आदित्य का सामना कर रहा था और वह पहले से ही महसूस कर सकता था कि उसका एस्ट्रल नोवास टूटने के संकेत दिखा रहा था। यह दमन था, सूक्ष्म नोवा का दमन। आदित्य तलवार प्रकार एस्ट्रल नोवा वास्तव में कितना मजबूत था। चारों ओर से एक स्पष्ट और तीक्ष्ण ध्वनि गूंज उठी और जब आदित्य आगे बढ़ा तो दर्शकों की पीठ पर बंधी तलवारें टुकड़े टुकड़े हो गईं। सारी जगह तलवारों के वार की आवाज से भर गई थी। जोंग पेंग ने महसूस किया कि उसके गले में कुछ मीठा दौड़ रहा है और अंत में वह अब और नहीं रुक सका और एक और ताजा खून उगल दिया। उसका चेहरा पीला सफेद हो गया। अपना हाथ रखो। हवा में बुजुर्ग ने महसूस किया कि कुछ बेहद गलत था और उसने आदित्य को रोकने का प्रयास किया, लेकिन यह तब था जब आदित्य ने एक उंगली पर वार किया, जिससे तुरंत एक चमकदार तलवार फूट पड़ी जो जोंगपेंग के एस्ट्रल नोवा की ओर चुभ गई। कच कच बिखरने की आवाजें लगातार सुनाई दे रही थीं और जोंगपेंग ने एक खून जमा देने वाली चीख निकाली और कई और ताजा खून निकाला। अंत में सूक्ष्म नोवा पर दिखाई देने वाली दरारें अधिक से अधिक चौड़ी हो गईं, अंतः टुकड़ों में बिखर गईं। शक्तिशाली जोंगपेंग, उसका एस्ट्रल नोवा पूरी तरह से टुकड़ों में टूट चुका था। टकराना। जोंगपेंग के शरीर को बेरहमी से जमीन पर पटक दिया गया था। उसका चेहरा कागज की तरह पीला और बिना रंग का था। आभा के उतार चढ़ाव से वह वर्तमान में उत्सर्जित हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि उसकी जीवन शक्ति किसी भी क्षण गायब हो सकती है। उसका चौथा एस्ट्रल नोवा नष्ट हो गया था, वह अपंग हो गया था। अपना सिर झुकाकर जोंगपेंग ने आदित्य को मुश्किल से देखा। उसकी आंखों में अत्यधिक घृणा और अतुलनीय विष भरा हुआ था। उन्होंने जोंगपेंग ने कई वर्षों तक कड़वाहट से खेती की थी और अंततः कुल चार एस्ट्रल नोवा को जन्म दिया। यह उसके वर्षों का मुख्य आकर्षण होना चाहिए, उसके लिए सबसे अधिक चमकने का समय, और फिर भी आदित्य जोंग कबीले में केवल कुछ दिनों के लिए था और अन्य जोंग कबीले के सदस्यों के सामने अपने एस्ट्रल नोवा को तोड़ दिया। आप वास्तव में दुर्भावनापूर्ण हैं, जोंगपेंग की आवाज में ठंडक थी जो रसातल से आई थी। आदित्य ठंडी हंसी, जब से तुम मेरे खिलाफ कार्रवाई करने की योजना बना रहे हो, मेरी प्रतिष्ठा को नष्ट कर रहे हो और मुझे चुनौती भी दे रहे हो। अब आपके पास जो अंत है वह सब आपके अपने हाथों से आयोजित किया गया था। तुम जोंग कबीले के सदस्य होने के योग्य नहीं हो।
पूरे परिवेश में सन्नाटा पसरा हुआ था, जबकि उपस्थित सभी लोगों के दिल हिंसक रूप से धड़क रहे थे। अब भी दर्शकों को अपने होश में आना बाकी था। जब उन्होंने जोंग पेंग को देखा तो वे सभी स्तब्ध रह गए। जोंग पेंग के एस्ट्रल नोवा को आदित्य ने चकनाचूर कर दिया था और फिर भी लड़ाई की शुरुआत से अब तक आदित्य तलवार ने अपनी म्यान भी नहीं छोड़ी थी। आदित्य ने जोंग पेंग से उतनी ही आसानी से निपटा, जितनी आसानी से जोंग होंग से निपटे, दोनों ही केक का एक टुकड़ा थे। इस समय जोंग होंग ज़मीन पर बैठा था, उसके चेहरे पर अविश्वास के साथ अंतिम परिणाम देख रहा था। उस दिन जोंग पेंग के शब्दों ने उन्हें महसूस कराया कि आदित्य का दिल संकीर्ण और क्षुद्र है। उसकी ताकत जोंग पेंग से काफ़ी नीचे थी और भविष्य में जोंग पेंग ने कहा कि वह निश्चित रूप से आदित्य से स्वॉर्ड सोन की उपाधि ले लेगा। लेकिन आज जब सच्चाई सामने आई तो जोंग पेंग एक लड़ाई में पूरी तरह से दब गए व्यक्ति के रूप में समाप्त हो गया। इससे जोंग होंग को उस दिन अपने कार्यों पर विचार करना पड़ा, क्या उसने वास्तव में गलत किया था? क्या जोंग पेंग वास्तव में उसका इस्तेमाल कर रहा था? उस दिन आदित्य ने अहंकारी तरीके से उसे झाड़ा नहीं था। शुरू से ही उनके लिए उनके सटीक शब्द उन्हें प्राचीन पाठ का अधिक अध्ययन करने के लिए कह रहे थे, अपने रास्ते पर चलने से पहले अधिक दृष्टिकोण बटोर रहे थे। आदित्य अत्याचारी तलवार दाव, क्या वह उसके अपने मार्ग पर चलने का परिणाम नहीं था? अब जब उसने इसके बारे में सोचा, जब जोंग होंग ने फिर से युवक पर नज़र डाली तो उसे वास्तव में अपनी हीनता पर शर्म का गहरा एहसास हुआ। आदित्य भी उनसे छोटे लगते थे। तलवारों के दाव में आदित्य प्राप्ति ने आज यहाँ उपस्थित सभी को पहले ही आश्वस्त कर लिया था। हालाँकि ताकत होना ताकत होना था, उसने वास्तव में जोंग पेंग को अपंग बना दिया था। जोंग पेंग अभी भी उनके जोंग कबीले का सदस्य था, जबकि आदित्य एक अलग उपनाम वाला एक बाहरी व्यक्ति था। जिस बात ने लोगों को अवाक कर दिया, वह यह थी कि पहले जब बड़े ने उसे रुकने के लिए कहा तो आदित्य ने अपनी उंगली से वार करना जारी रखा, जोंग पेंग को नष्ट कर दिया। और जब उस बुज़ुर्ग ने अंतः कार्य करना चाहा तो उसने बहुत धीमी प्रतिक्रिया दी थी और एक कदम देर हो गई थी। इस समय वह जोंग पेंग के टूटे हुए नोवा के सामने खड़ा था और वह आदित्य को गुस्से से घूर रहा था। उसकी दृष्टि एक तेज तलवार की तरह थी, जो आदित्य के आर पार भेदना चाहती थी, जबकि उसके शरीर से एक विशाल हत्या का इरादा फूट पड़ा था। आप बहुत अच्छा, ऐसा लगता है कि कबीले के स्वामी की ओर से कचरा साफ करना चाहिए। उस बुजुर्ग का शरीर थोड़ा कांपने लगा जैसे ही उसकी आभा बढ़ी, वह जोंग होंग की तुलना में कई गुना अधिक मजबूत था। आदित्य टकट की पूरी तरह से भय से रहित थी, क्योंकि उसने उस बुजुर्ग के साथ गजलों का मिलान किया। ठंडे स्वर में कहा, मुझे आश्चर्य है कि अगर जोंग पेंग वह था जिसने मुझे पहले अपंग किया था तो क्या एल्डर कार्रवाई करेगा? हम बुजुर्ग ने एक कदम आगे बढ़ाया, उसके मारने के इरादे से भीड़ का दिल कांपने लगा। आदित्य ठंडी हँसी और अपनी कलाई के एक झटके से उसने तलवार निकाली जो कि तलवार पुत्र का प्रतीक थी, इसे मध्य हवा में मंडराने से पहले आसमान में उड़ती हुई भेजती थी। मैंने एल्डर को नाराज कर दिया है, इसलिए एल्डर मुझे मारना चाहता है।
लेकिन तलवार पुत्र के रूप में मेरी पहचान से जोंगपेंग ने अपने वरिष्ठ अधिकारियों के खिलाफ जाकर मुझे नाराज़ कर दिया। मुझे उसे पंगु बनाने में क्या हर्ज है? आदित्य ने ठंडी ठंडी हँसी जारी रखी और चूँकि यह मामला है, सबूत के रूप में सोन सोन की प्रतीकात्मक तलवार के साथ मैं वास्तव में देखना चाहता हूँ कि तुम मुझे जोंग कबीले के तलवार पुत्र को कैसे मारोगे। जैसे ही उनके शब्दों की आवाज़ फीकी पड़ी, आदित्य आगे बढ़े, आसमान में उड़ गए। वह वास्तव में बड़े के खिलाफ लड़ना चाहता था। इस दृश्य ने आसपास की भीड़ के विद्यार्थियों को अविश्वास में चौड़ा कर दिया। एक बार फिर उनके दिल बिना रुके हिंसक रूप से तेज हो गए, उनके विस्मय में पूरी तरह से स्तब्ध। हवा के बीच में, जहाँ तलवार क्यूई पूरे शून्य में बह गई, आदित्य की निगाहें उस जोंग कबीले के बुज़ुर्ग पर टिकी हुई थीं, क्योंकि एक भयानक लड़ाई का इरादा उससे निकला था। इस युवक ने सहजता से जोंग पेंग को अपंग कर दिया, जो उसके समान ही साधना के स्तर पर था, और अब वह वास्तव में एक बुज़ुर्ग के खिलाफ मुकाबला करना चाहता था। उस बुज़ुर्ग ने आदित्य को घूरते हुए कहा, ठीक है, मैं वास्तव में देखना चाहता हूँ कि तुम कितने सक्षम हो। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, एक भयानक सूक्ष्म नोवा प्रकट हुआ, जो हवा में उसके ऊपर तैर रहा था। इस एस्ट्रल नोवा में एक अत्यंत भयानक तलवार शक्ति निहित थी। इसके चारों ओर अनगिनत पतले और महीन तलवार के धागे घूमते देखे जा सकते थे। इतना तेज था मानो तलवार का एक धागा ही लोगों को मारने के लिए पर्याप्त था। इतना ही नहीं, इन तलवार के धागों की गति अत्यंत भयानक थी, जैसे अंतरिक्ष में घूमने वाली प्रकाश किरणें एक तीव्र और देदीप्यमान तलवार प्रकाश उत्सर्जित करती हैं। उस बुज़ुर्ग ने फिर आदित्य की ओर एक कदम बढ़ाया क्योंकि तलवार के सभी धागे तेज गति से घूमने लगे, सीधे आदित्य स्थान की ओर जा रहे थे। ऐसा लग रहा था कि वह अपनी एक सोच से ही आदित्य को मार सकेगा। आदित्य के शरीर से कटने की आवाज़ें आने लगीं। एक पल बाद में एक तलवार की कीन की आवाज़ ने शून्य को पार कर लिया क्योंकि उस राजसी तलवार की एक अतुलनीय चमकदार अभिव्यक्ति उसके सिर के ऊपर तैर रही थी। इस समय उस तलवार के चारों ओर की चमक पूरी तरह से तुलना से परे थी और केवल एक नज़र ही यह निर्धारित करने के लिए पर्याप्त थी कि वह परम सर्वोच्च तलवारों के स्तर पर थी। ऐसा लग रहा था जैसे तलवार के शरीर का हर हिस्सा तलवार के सार के अनगिनत बार बार होने वाले संघनन से बना है। दर्शकों में से किसी ने भी इस तरह के भयानक सूक्ष्म नोवा को पहले कभी महसूस नहीं किया था। इसके अलावा, इस तलवार ने एक महान भव्यता की आभा बिखेरी, जैसे कि यह सभी तलवारों का राजा था, एक ताकत पेश कर रहा था जैसे कि यह उसके सामने अन्य सभी तलवारों को नष्ट करने की कोशिश कर रहा हो। क्या यह उनका एस्ट्रल नोवा है? यह इतना शक्तिशाली कैसे है? भीड़ के दिल कांप उठे और बुज़ुर्ग के एस्ट्रल नोवा ने भी उन्हें ऐसा महसूस नहीं कराया। इतना ही नहीं, ऐसा लग रहा था कि बुज़ुर्ग का नोवा आदित्य द्वारा बेहोश करके दबाया जा रहा था। आदित्य सीधे बड़े की आँखों में सीधे घूरता है, उसका चेहरा भावहीन सभी भावों से अलग है। बुज़ुर्ग का एस्ट्रल नोवा कांपने लगा और हल्के से कंपन करने लगा, जिससे लगातार भनभनाहट होने लगी। इस तरह के एक दृश्य ने बुज़ुर्ग को राख कर दिया। उनके हाथों की एक लहर के साथ लाखों करोड़ों तलवार के धागे तलवार की रोशनी की एक तीव्र किरण में तब्दील हो गए, सीधे आदित्य पर निशाना साधते हुए उन्हें भीतर से घेरने का लक्ष्य रखा।
आदित्य की अभिव्यक्ति ठंडी हो गई और उसने उसी तरह अपना हाथ बढ़ाया और अपनी उंगली को बाहर की ओर घुमाया, जिससे उसका एस्ट्रल नोवा हवा के माध्यम से शटल करने लगा, क्योंकि तलवारों की अंथीन आवाजें सुनी जा सकती थीं, जो राक्षसी जानवरों के उन्मादी तीखे रोने के समान थीं। प्रकाश के एक फटने से क्षेत्र में बाढ़ आ गई, जिससे एक प्रकाश स्क्रीन बन गई। अनगिनत तलवार के धागों से बनी उस तीव्र तलवार की किरण को वास्तव में अवरुद्ध किया जा रहा था। आदित्य सूक्ष्म नोवा द्वारा जबरन उस बिंदु तक दबा दिया गया था जहां से वह आगे नहीं बढ़ सकता था। मैं वास्तव में देखना चाहता हूं कि आप वास्तव में कितने मजबूत हैं। एक बुजुर्ग जो सही और गलत के बीच भेदभाव नहीं करता है, लोगों को सिर्फ इसलिए दंडित करना चाहता है क्योंकि आप ऐसा करने के लिए उपयुक्त हैं, आदित्य ने ठंड से सूंघा। उसके शरीर के भीतर तेज आवाजें सुनी जा सकती थीं, जैसे राक्षसी ऊर्जा गड़गड़ा रही थी, जिससे उसका तीसरा एस्ट्रल नोवा प्रकट हो रहा था। यह एस्ट्रल नोवा उनकी एस्ट्रल सोल के आकार में भी था, जिसमें एक लंबी और शक्तिशाली काया थी, जो आदिम युग के एक प्राचीन दानव से मिलती जुलती थी। राक्षसी ची की भारी मात्रा ने हवा को भर दिया और इसके द्वारा प्रक्षेपित ऊर्जा का अत्याचार इतना तीव्र था कि आसपास का स्थान भी कांपने लगा। क्या भयानक राक्षसी क्यूई है! दर्शकों के हावभाव सुस्त पड़ गए। आदित्य ने हाल ही में स्वर्गीय डिपर दायरे में कदम रखा था, फिर भी उनके दोनों सूक्ष्म नोवा इतने दबंग थे, लोगों को भारी दमन की भावना से छोड़ दिया गया था। वे इतने शक्तिशाली थे कि दूसरों के एस्ट्रल नोवा को चकनाचूर कर सकते थे। जाना आदित्य ने अपनी उंगली से एक बार फिर इशारा किया कि भयानक राक्षसी सूक्ष्म नोवा एक अजगर जैसी दहाड़ती है। उस सूक्ष्म नोवा ने हवा के माध्यम से जूम किया, अत्याचार की भावना पेश करते हुए राजा की तलवार द्वारा उत्पादित दमन प्रभाव को जोड़ा। उस बुजुर्ग के एस्ट्रल नोवा के माध्यम से कंपन की तीव्रता में वृद्धि हुई, अस्थिरता की भावना उत्पन्न हुई, जैसे कि यह किसी भी क्षण अलग हो सकता है। इस समय वह आखिरकार समझ गया कि आदित्य की तलवार के म्यान से पहले ही क्यों जोंग पेंग का एस्ट्रल नोवा बिखर गया था। यह एस्ट्रल नोवा की गुणवत्ता के कारण दमन था। आदित्य एस्ट्रल नोवा का ग्रेड बाकी की तुलना में एक स्तर अधिक था। आसपास के कई शिष्य इस युद्ध को देख रहे थे। उस बुजुर्ग ने पहले कहा था कि वह जोंग कबीले की गंदगी साफ करते हुए आदित्य को मारना चाहता था। वह पहले से ही एक घुड़सवार बाघ की पीठ पर था, जो उतरने में असमर्थ था। चाहे कुछ भी हो, उसे यह लड़ाई जीतनी थी या बड़ों की प्रतिष्ठा चली जाएगी, सब उसके हाथों से फेंक दिया जाएगा। उसकी आंखों में प्रकाश की एक भयानक चमक झिलमिला उठी। बुजुर्ग के शरीर में एस्ट्रल नोवा एक एक करके प्रकट हुआ, जैसा कि उसके जनादेश की इच्छा ने उन सभी को लिपित किया। वे दोनों एक स्वर्ग सुंदर युद्ध में प्रवेश करने वाले थे। अनुमान। एक शक्तिशाली चीख ने दर्शकों के शरीर में रक्त और क्यूई को बेतहाशा प्रसारित कर दिया, जिसमें वज्र के समान प्रभावशाली प्रभाव था, यहां तक कि कुछ कमजोर दर्शकों की चेतना को भी धुंधला कर दिया। आदित्य और वृद्ध दोनों के युद्ध के इरादे अचानक से समाप्त हो गए। उस शक्तिशाली चिल्लाहट की शक्ति से भारी मात्रा में केंद्रित शॉकवेव शून्य में गायब हो गए। कबीले भगवान, मैं पहले ही पूरी प्रक्रिया समझ चुका हूं कि ऐसा क्यों हुआ है। आप दोनों में से किसी को भी आगे समझाने की जरूरत नहीं है।
जोंग पेंग ने जोंग होंग का उपयोग किया, उसे मार्गदर्शन के लिए सोर्ड सोन की तलाश करने के लिए कहा। आदित्य ने जानबूझकर उनके लिए चीजों को मुश्किल नहीं बनाया, फिर भी जोंग होंग ने जानबूझकर सोर्ड सोन की प्रतिष्ठा को धूमिल किया। इस बीच आप एक बुजुर्ग के रूप में मुझसे इस मामले पर परामर्श किए बिना उसका शीर्षक छीनने का इरादा रखते थे। मैंने आपको बड़े होने के नाते मुंह दिया और चुप रहा, फिर भी आपको चीजों की गंभीरता का कोई अंदाजा नहीं है और वास्तव में कचरे के कबीले को साफ करना चाहते हैं। आप किसके लिए कचरा साफ कर रहे हैं? आमतौर पर हालांकि जोंग यी थोप रहे थे, लेकिन दूसरों के साथ बातचीत करते समय उनका चरित्र बेहद गर्म था। फिर भी अब वह वास्तव में क्रुद्ध था। पूरे परिवेश में तुरंत सन्नाटा छा गया। सभी कबीले के स्वामी की आभा से भयभीत थे। हालांकि उस बुजुर्ग के दिल में असंतोष था, उसने भी अपना सिर नीचे कर लिया और बहस करने की हिम्मत नहीं की। आखिरकार जोंग यी की तुलना में उनकी स्थिति अलग थी। जोंग यी कबीले के बड़े थे जबकि वह केवल एक बुजुर्ग थे। उसके ऊपर अभी भी डॉयंस थे। जोंग पेंग का दिल भटक गया था, यही वजह थी कि किन वेन को हस्तक्षेप करना पड़ा। इसके अलावा अब से जब तलवार सोन किन वेन कार्रवाई करती है तो किसी को भी उससे सवाल नहीं करना चाहिए या उसके इरादों की जांच भी नहीं करनी चाहिए, जोंग यी ने कहा। जिसके बाद उन्होंने जोंग होंग पर अपनी नजर घुमाई, जैसे उन्होंने कहा, जोंग होंग, मुझे पता है कि तुम्हारा चरित्र बुरा नहीं है, फिर भी तुम्हारा दिल पर्याप्त रूप से दृढ़ नहीं है। यही कारण है कि दूसरों को आपका उपयोग करना इतना आसान लगता है। मैं फिलहाल स्वॉर्ड सन नॉमिनी के तौर पर आपकी उपाधि वापस ले रहा हूं। एकांत में जाओ और अपने कार्यों पर विचार करो। हाँ, कबीले के स्वामी जोंग होंग ने जोंग यी को नमन किया। इससे पहले जब उन्होंने आदित्य को शक्ति का प्रदर्शन देखा तो उनका दिल बुरी तरह हिल गया था। वह जानता था कि आदित्य शुरू से ही उससे बहस करने की जहमत नहीं उठा सकता था। ऐसी शक्ति के साथ और आदित्य के चरित्र के साथ उसने जोंग होंग जैसे अस्तित्व के लिए जानबूझकर चीजों को मुश्किल नहीं बनाया होता। यदि नहीं तो जब उसने पहले उसे कुछ बार उकसाया था और चुनौती दी थी तो आदित्य आसानी से उसे आसानी से मार सकता था, बस एक ताड़ के प्रहार से। आज का मामला आज समाप्त हो जाएगा, कोई और इसे आगे नहीं बढ़ाएगा। वास्तव में जाओ और अपने आप को तैयार करो, तलवार की सीमा पर नियंत्रण के लिए लड़ाई पांच दिनों में शुरू हो जाएगी। जब समय आता है तो मुझे यह मत बताओ कि तुम केवल एक दूसरे को दिखाने के लिए अच्छे हो, जोंग यी ने अपनी आस्तीनें उछालने और जाने से पहले कहा। शुरू से अंत तक उसने आदित्य से एक शब्द भी नहीं कहा था, फिर भी हर कोई समझ गया था कि कबीले के स्वामी जोंग यी ने आदित्य पर बहुत भरोसा किया था और जाहिर तौर पर उसका पक्ष ले रहे थे। लेकिन सच कहूं तो आदित्य स्तर की शक्ति ने वास्तव में उनके क्षितिज को व्यापक किया। यह सोचने के लिए कि उसने एक बड़े के खिलाफ लड़ने की भी हिम्मत की। इस समय दर्शकों ने अनैच्छिक रूप से सोचा कि अगर आदित्य तलवार की सीमा के लिए लड़ाई में भाग ले रहे थे तो शायद इस बार उनके जोंग कबीले को जीतने का अवसर मिला। इस पीढ़ी के शिष्यों के लिए स्वर्गीय तलवार संप्रदाय और ली वंश दोनों अत्यधिक शक्तिशाली थे, जबकि जोंग कबीले के शिष्य पर्याप्त रूप से उत्कृष्ट नहीं थे। हालांकि वे अक्सर खुद को दिलासा देते थे, हर कोई जानता था कि उनके पास स्वॉर्ड रेंज की लड़ाई जीतने का बहुत अधिक मौका नहीं था। सबसे अधिक संभावना है विजेता स्वर्गीय तलवार संप्रदाय होगा।
लेकिन अब उम्मीद की किरण दिखी थी। एक विचार के साथ आदित्य ने अपने एस्ट्रल नोवास को वापस अपने युआनफू में वापस ले लिया, फिर उसने क्षेत्र को मोड़ने और प्रस्थान करने से पहले एल्डर पर नजर डाली। यह मामला उनके दिल को हिला नहीं पाया। अपने आप को भाग्यशाली समझो, उस बुजुर्ग के चेहरे पर एक गंभीर भाव था क्योंकि उसने भी अपने एस्ट्रल नोवा को वापस ले लिया था। फिर भी वह मदद नहीं कर सकता था, लेकिन ठंडेपन से शब्दों को उगल देता था, जैसे कि अगर यह कबीले के स्वामी की उपस्थिति के लिए नहीं होता तो आदित्य निश्चित रूप से मर जाता। आदित्य उसे पूरी तरह से अनदेखा करते हुए दूर चला गया। जरा सी शिकन बनाए रखने के लिए उस बुजुर्ग के पास अपनी बात कहने के अलावा कोई चारा नहीं था। फिर भी अगर वे दोनों वास्तव में युद्ध में लगे हुए हैं तो नुकसान उठाने वाला निश्चित रूप से आदित्य नहीं होगा। सभी दर्शक सोचने लगे, अगर कबीले का स्वामी प्रकट नहीं होता तो किन वेन और बड़े के बीच लड़ाई में कौन विजेता होता। आदित्य एस्ट्रल नोवा बेहद भयानक था, फिर भी एल्डर ने खेती के स्तर के मामले में एक फायदा उठाया। यदि वे वास्तव में लड़े तो अंत अज्ञात था। लेकिन लड़ाई जीतने वाले बुजुर्ग की संभावना, जो खेती के आधार के मामले में दो स्तर अधिक थी, थोड़ी अधिक थी। स्वाभाविक रूप से यह मामला हमेशा एक रहस्य बना रहेगा, इसका कोई उत्तर नहीं होगा। किन वेन बहुत शक्तिशाली है, युवा लड़की जोंगलेंग ने आदित्य की आंखों में एक विस्मय भरी नजर के साथ पीछे हटते हुए देखा। पहले की लड़ाई ने वास्तव में उसे झकझोर दिया था। कबीले के स्वामी के पास वास्तव में अच्छा निर्णय था, कोई आश्चर्य नहीं कि उसने इस व्यक्ति को तलवार पुत्र के रूप में चुना। इस मामले ने पूरे जोंग कबीले में तीव्र गूंज पैदा कर दी। जोंग पेंग के परिवार के सदस्य अपने दिल में एक जुनून के साथ आदित्य से नफरत करते थे, लेकिन चूंकि कबीले के स्वामी ने बात की थी, उनमें से किसी ने भी कोई कार्रवाई करने की हिम्मत नहीं की। हालांकि युवा पीढ़ी के उन सदस्यों के लिए जिन्होंने लड़ाई देखी थी, वे लंबे समय से आदित्य की प्रतिष्ठा को प्रभावित करने वाले जोंगहोंग के मामले को भूल गए थे। उन्हें केवल इतना याद था कि जब आदित्य युद्ध कर रहा था तो वह कितना विस्मयकारी था। वह अत्याचारी तरीका और सहज विजय जो उसने प्राप्त की थी, उनकी स्मृतियों में गहराई तक अंकित हो गई थी। जोंग पेंग को अपंग बना देना, यहां तक कि अपनी तलवार को बिना म्यान में रखे, बिना किसी डर और आतंक के एक बुजुर्ग का सामना करना, ऐसा चरित्र वास्तव में असाधारण था। वास्तव में कई युवा पीढ़ियों ने आदित्य के लिए अपने दिल में पूजा महसूस की। वे मार्गदर्शन के लिए आदित्य के निवास पर अक्सर जाते थे। आदित्य ने उनमें से किसी को भी अस्वीकार नहीं किया और धैर्यपूर्वक कुछ ऐसे मामलों को समझाते थे जो उन्हें साधना में आ सकते थे, जिससे उन युवाओं को अत्यधिक लाभ होता था। जिन लोगों ने उनका मार्गदर्शन प्राप्त किया, उन्होंने वापस जाकर अपने वरिष्ठों और बड़ों को इस मामले की जानकारी दी और थोड़ी देर के बाद आदित्य की लोकप्रियता और जोंग कबीले में युवा पीढ़ी के बीच प्रतिष्ठा थोड़े समय के लिए निर्विरोध हो गई। आदित्य ने शायद नहीं सोचा था कि चीजें इस तरह से भी बदल जाएंगी। पलक झपकते ही पांच दिन बीत गए। आज जोंग कबीले के प्रशिक्षण क्षेत्र में कई सिलहूट एकत्र हुए। एक ऊंचे मंच के ऊपर कुलपति जोंग यी जोंग कबीले के शिष्यों को देख रहे थे। तलवार रेंज लड़ाई अगले दस वर्षों के लिए तलवार रेंज के नियंत्रण को प्रभावित करेगी। चलो आशा करते हैं कि इस बार मेरा जोंग कबीला विजयी होगा, जोंग यी बोला और एक इशारे के साथ उसके पैरों के नीचे एक प्राचीन तलवार दिखाई दी जब वह उस पर खड़ा था। जो लोग देखना चाहते हैं वे भी साथ आ सकते हैं।
हटो, जोंग यी निष्क्रिय रूप से बोला, और एक पल बाद वह जिस तलवार पर खड़ा था, वह आसमान में उठी और तलवार की सीमा के स्थान की ओर जूम किया। हर कोई क्रमशः अपनी तलवारों पर खड़ा था, और कुछ ही क्षणों के बाद तलवार क्यूई प्रशिक्षण क्षेत्र में हवा में व्याप्त हो गई, जैसे एक के बाद एक सिलहुट ने आसमान के माध्यम से उड़ान भरी, जिससे एक अत्यंत शानदार दृश्य बन गया। नेतृत्व करने वाला कोई और नहीं बल्कि जोंग यी था, जबकि उसके बगल में अन्य लोग जोंग कबीले के डॉयंस थे। अगली पंक्ति में बुज़ुर्ग थे, आदित्य उनके पीछे पीछे चल रहे थे, क्योंकि वह शिष्यों के समूह को आगे बढ़ा रहे थे। आदित्य अपनी प्राचीन तलवार पर खड़ा था, अपनी बाहों को अपनी छाती के सामने पार करके एक अतुलनीय शांत आभा बिखेर रहा था। कई गज सभी उस पर उतरे, लड़ाई जीतने में ज़िम्मेदारी का भार सोर्ड सोन पर बहुत अधिक निर्भर करेगा। सोर्ड रेवरेंस सिटी के बाहर उड़ते हुए जोंग कबीले के सदस्य एक साथ बाहर चले गए। हालाँकि विशाल तलवार दूसरी दिशा में निकल सकती थी, क्योंकि लोगों का एक और समूह दिखाई दिया। जब दोनों पक्षों के लोगों ने अपनी निगाहें मिलाईं तो एक निराकार तलवार का इरादा हवा के बीच में एक दूसरे से टकरा गया। दूसरी party sword reverence city, Li clan की तीन प्रमुख शक्तियों में से एक थी। वो भी आ गए थे। ली कबीले की युवा पीढ़ी के नेता स्वाभाविक रूप से ली रैन थे। वह स्वर्गीय सप्तऋषि स्तर पर युद्ध के लिए उनका प्रतिनिधि होगा। वे सदस्य जो उसके पीछे पीछे चल रहे थे, उन सभी ने अपनी निगाहें जोंग कबीले के लोगों पर डाली। उनकी आँखें उत्तेजना के साथ साथ भारी तिरस्कार से भरी थीं। जो दूसरे समूह के ठीक सामने खड़ा था, स्वाभाविक रूप से ली क्लान ली जेंटियन का कबीला स्वामी था। जोंग यी की दिशा में मुड़ते ही इस आदमी की टकट की अत्यधिक तीक्ष्णता से भर गई। उनकी निगाह गणमान्य व्यक्तियों, बड़ों के साथ साथ उनके पीछे खड़े व्यक्ति आदित्य पर भी गई। क्या यह आपके जोंग कबीले की तलवार है? जैसे ही उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, ली कबीले की युवा पीढ़ी के सभी सदस्य आदित्य के पास चले गए। जोंग यी के बगल में यह युवक कितना करीब खड़ा था, यह देखकर उसकी स्थिति सामान्य नहीं होनी चाहिए। इस बात की बहुत अधिक संभावना थी कि वह स्वॉर्ड सोन जोंग ही हो सकता है, जिसे स्वॉर्ड रेंज के अधिकारों को नियंत्रित करने के लिए लड़ाई में भाग लेने के लिए चुना गया हो। ली रैन और ली नियान पहले भी आदित्य से मिल चुके थे। ली नियान ने तब कहा, यह आदमी वह व्यक्ति था जिसके बारे में अफवाह थी कि उसने तलवारों के शासनादेश में प्रथम स्तर की अंतर्दृष्टि की पूर्णता सीमा हासिल करने के लिए केवल तीन महीने बिताए थे। पहले उसने अभी भी यह कहते हुए इनकार कर दिया था कि उसे जोंग कबीले द्वारा आमंत्रित किया गया था, लेकिन अब मुझे इसका कारण समझ में आ गया है, वह मृत्यु से डरता है। उस समय अगर जोंग कियान ने अपना दिव्य हथियार नहीं निकाला होता तो वह आदमी पहले ही मर चुका होता। ओह, ली जेंटियन के चेहरे पर रुचि के भाव थे। जिसके बाद वह ठंडे स्वर में हंसा, ऐसा लगता है कि जितना अधिक समय बीतता है, उतना ही जोंग क्लान बिगड़ता जाता है। जोंग यी ने खंडन जारी किए बिना केवल उस पर एक नज़र डाली। इस बार सबसे ज़रूरी चीज़ तलवार की सीमा पर नियंत्रण हासिल करना था। आदित्य ने ली नियान की तरफ़ एक नज़र डालने की भी जहमत नहीं उठाई। उस दिन अगर वह अभी शहर में नहीं आया होता और अपने प्रतिद्वंद्वी पर खुद को ज़्यादा परेशान करने के लिए तैयार नहीं होता तो ली नियान आज यहाँ नहीं होता।
फिर भी यह सोचने के लिए कि अब जिस क्षण इस महिला ने उसे देखा, वह अभी भी इतनी अहंकारी होने का साहस कर रही थी। अगर हम पीछे नहीं हटे होते तो मरने वाला व्यक्ति भाई किन नहीं होता, बल्कि आपके प्रतिभाशाली वरिष्ठ भाई ली रैन होते। जोंग कियान ने ठंडेपन से सूंघा। जोंग कबीले को पहले से ही आदित्य के कौशल के बारे में पूरी तरह से पता था। जोंग कबीले के सभी युवा सदस्यों के चेहरे पर ठंडी मुस्कान थी, क्योंकि वे ली नियान का मजाक उड़ा रहे थे। कौन डींग मारना नहीं जानता। मुझे उम्मीद है कि जब हम आपसे तलवार रेंज की प्रतियोगिता के लिए युद्ध के मैदान में मिलेंगे, तब भी आप इस तरह के आत्मविश्वास को बनाए रखने में सक्षम होंगे, ली नियान ने प्रतिवाद किया। आप ठीक कह रहे हैं। जैसा आप कहते हैं वैसा ही है, हर कोई शेखी बघारना जानता है। जोंग कबीले के मेरे सदस्य आपके साथ जुबानी जंग नहीं छेड़ेंगे। जब लड़ाई का समय आता है तो मैं देखना चाहता हूं कि क्या आप अब भी अपने चेहरे पर वह मुस्कान बरकरार रख सकते हैं। जोंग कियान कमजोर दिखने को तैयार नहीं था, क्योंकि उसने ली नियान का मुकाबला किया। स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में नियंत्रण साझा करने वाली तीन प्रमुख शक्तियों के साथ साथ राक्षसी तलवार रेंज की उपस्थिति के साथ उनके रिश्ते पानी और आग की तरह थे। केवल रुख की तुलना करने पर भी वे कैसे बलहीनता में हार सकते थे। आदित्य पूरी तरह से बेफिक्र लग रहा है। जोंग कबीले के लोगों ने अपने दिलों में विचार करते हुए आदित्य पर नजर डाली। जब तलवार की सीमा की लड़ाई का समय शुरू होता है तो ली नियान को निश्चित रूप से ऐसा महसूस होगा जैसे आज उन्होंने जिन शब्दों का आदान प्रदान किया वे उसके चेहरे पर एक जोरदार थप्पड़ की तरह थे। लोगों के दो समूहों ने जल्दबाजी की और जल्द ही वे चट्टान पर आ गए। वे सीधे खड्ड की तलहटी में उतरे। स्वॉर्ड रेंज के आसपास के क्षेत्र में एक वास्तविक युद्ध क्षेत्र मंच देखा जा सकता है। स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के लोग इसके किनारों पर खड़े थे, सभी हरे रंग के कपड़े पहने हुए थे और उनकी पीठ के पीछे तलवारें बंधी हुई थीं, जो एक असाधारण व्यवहार प्रदर्शित कर रहे थे। ली और जोंग कबीले के आगमन को देखते हुए एक भयानक तलवार का इरादा ऊपर की ओर बढ़ गया, जो अत्यधिक तीक्ष्णता बिखेर रहा था। प्रतियोगिता शुरू होने से पहले ही वे अपने युद्ध के इरादे का खुलासा कर रहे थे। ली कबीले और जोंग कबीले ने अपने अपने कोने ले लिए और तीनों प्रमुख शक्तियां एक त्रिकोणीय गठन में पंक्तिबद्ध हो गईं। ली जेंटियन और जोंग यी दोनों ने स्वर्गीय तलवार संप्रदाय की दिशा में एक कदम आगे बढ़ाया। स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के संप्रदाय के नेता ने इत्मीनान से बाहर कदम रखा और जब उनकी निगाह उन दोनों के संपर्क में आई तो उन्होंने कहा, मुझे विश्वास है कि पिछली बार जब से हम मिले थे तब से दो कबीले के स्वामी ठीक हैं। ली जेंटियन ने अपने हाथ जोड़कर कहा, संप्रदाय के नेता वुयू, आइए अतीत के बारे में याद न करें। दस साल की अवधि समाप्त हो गई है और यह प्रतियोगिता बाद में तय करेगी कि हम में से किसके पास अगले दस वर्षों के लिए तलवार की रेंज का अधिकार होगा। क्या युद्ध के नियम पहले जैसे ही रहेंगे? स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी की तीन प्रमुख शक्तियां सभी अत्यंत शक्तिशाली थीं, फिर भी उनमें से कोई भी अन्य दो को पूरी तरह से कुचल नहीं सकती थी। यदि नहीं तो वह शक्ति लंबे समय तक स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी पर हावी रहती। और इस नाजुक संतुलन के कारण तीनों शक्तियों ने तलवार की सीमा के अधिकारों को नियंत्रित करने की लड़ाई में अपने अधीन शिष्यों को प्रतिनिधि बनने की अनुमति देकर कुछ हद तक नरम तरीका चुना। किसी ने संतुलन बिगाड़ने की कोशिश नहीं की।
लड़ाई के नियमों के अनुसार प्रत्येक शक्ति कुल तीन उम्मीदवारों का चयन करेगी, इस मानदंड के साथ कि तीनों की आयु तीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। युआनफू क्षेत्र में कुल दो शिष्य और स्वर्गीय सप्तऋषि क्षेत्र में एक का चयन किया जाएगा और दिव्य हथियारों का उपयोग निषिद्ध था। कुल तीन राउंड विजेता का फैसला करेंगे। प्रत्येक दौर के लिए तीनों शक्तियों द्वारा चुने गए उम्मीदवार मंच पर खड़े होंगे और अंतिम व्यक्ति विजेता होगा। तीन लड़ाइयाँ और अगर कोई ऐसा मामला होता है जहाँ एक ही शक्ति दो युद्ध जीतती है तो वे सीधे अगले दस वर्षों के लिए तलवार की सीमा को नियंत्रित करने के अधिकार प्राप्त कर लेंगे। यदि तीनों शक्तियाँ एक मैच जीत जाती हैं तो उस स्थिति में हेवनली डिपर स्तर की लड़ाई को प्राथमिकता दी जाएगी। इसलिए स्वर्गीय सप्तऋषि स्तर पर लड़ाई सबसे महत्वपूर्ण थी। लेकिन इस स्थान पर केवल तीन प्रमुख शक्तियाँ ही उपस्थित नहीं थीं। करारा के किनारे पर कई छायाचित्र दिखाई दिए। चाहे वे यहाँ अकेले हों या समूह में, वे सभी यहाँ युद्ध देखने आते थे। स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में स्वॉर्ड रेंज के नियंत्रण अधिकारों के लिए लड़ाई कोई छोटी बात नहीं थी। हर दस साल में एक बार आयोजित होने वाले तीन प्रमुख शक्तियाँ अपने कबीले की युवा प्रतिभाओं का पोषण करने की पूरी कोशिश करेंगी ताकि उनके पास लड़ाई जीतने का मौका हो। दूसरे शब्दों में, आज यहाँ की लड़ाई युवा पीढ़ी के लोगों के बीच शिखर की लड़ाई होगी। हम पुराने नियमों से चिपके रहेंगे, मुझे लगता है, जोंग ही ने शांति से जोड़ा। उसके पीछे उन सभी के चेहरों पर मुस्कान थी, जब तक आदित्य यहाँ थे, हेवनली डिपर। स्तर की लड़ाई मूल रूप से उनकी जेबों में थी, बशर्ते कि पहली दो लड़ाइयों में एक शक्ति ने कुल दो जीत हासिल न की हो। ऐसा लगता है कि ली और जोंग कबीले दोनों ही बेहद आश्वस्त हैं। जोंग ही और ली जेंटियन कैसे अभिनय कर रहे थे, यह देखकर सभी दर्शक गहनता से चर्चा करने लगे। हालाँकि अफवाहों के आधार पर इस बार सबसे मज़बूत उम्मीदवार स्वर्गीय तलवार संप्रदाय से होना चाहिए। स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के कुछ उत्कृष्ट शिष्य थे और वे सभी अत्यंत शक्तिशाली थे। ठीक है, चूँकि दोनों कबीले के स्वामी चाहते हैं कि ऐसा ही हो, हम पुराने नियमों से चिपके रहेंगे। पहली लड़ाई के लिए जियान हान जाओ, जियान वुलू ने लापरवाही से बात की, एक युवक के रूप में जिसने ठंडक की आभा बिखेरी, केंद्र में स्थित पत्थर के मंच तक चला गया। तुरंत एक ठंडी और बर्फीली तीक्ष्णता अतुलनीय रूप से अत्याचारी निकली। ली नियान, तुम ऊपर हो, ली जेंटियन, ली कबीले के कबीले के स्वामी ने कहा। ली नियान का सिलहूट टिमटिमाता हुआ आया क्योंकि उसने सूट का पालन किया और मंच पर खड़ा हो गया। जोंग कियान, आप पहले दौर में लड़ेंगे। जोंग यी ने जोंग कियान को चुना। तीन उम्मीदवार पत्थर के मंच के ऊपर खड़े थे। उनके सामने इस दृश्य ने कई दर्शकों को हैरान कर दिया। ली कबीले के ली नियान की तुलना में जियान हान निश्चित रूप से अधिक शक्तिशाली था। फिर भी ली जेंटियन ने वास्तव में उसे पहली लड़ाई के लिए चुना था। चयन कुछ नासमझी भरा लगा। यह और भी अजीब था जब ली नियान और जियान हान दोनों ने वास्तव में हाथ मिलाया और एक ही समय में जोंग कियान की ओर बढ़े। तुम लोग। जोंग कियान का चेहरा ठंडा हो गया क्योंकि उनकी सूक्ष्म आत्माएँ भड़क उठीं। फिर भी ठंड की एक लहर ने उसे पहले ही ढक लिया था जैसे तलवार की किरण अतीत में चमकती है, उसके भीतर मौत की ठंडक होती है।
ली नियान ने जोंग कियान के पीछे जाने के लिए अपनी आंदोलन तकनीकों का इस्तेमाल किया, जिससे उसका पीछे हटने का रास्ता बंद हो गया। तलवार के फूल खिल गए, जैसे शून्य में प्रकाश की चुभन खिल गई। जोंग कियान कमज़ोर भी नहीं था। उसने अपनी उंगली बाहर निकाली, जिससे एक विशाल तलवार प्रकट हुई जिसमें एक पहाड़ की ताकत थी। यह जियान हान की ओर फिसला, उसे दबाना चाहता था। उसी समय उनका बायां हाथ डगमगाया और ली नियान की ओर एक शक्तिशाली हथेली की छाप छोड़ी। पुची। एक कर्कश आवाज़ गूंजी, दर्शकों ने देखा कि जियान हान आगे की ओर दौड़ता रहा। उसने जोंग कियान के हमले को नजरअंदाज कर दिया। तलवार को जोंग कियान के गले को अलग करने के लिए उसकी अपनी तलवार के बदले में उसके शरीर पर स्वतंत्र रूप से वार करने की अनुमति दी। जोंग कियान को एक ही पल में जीवन और मृत्यु के बीच चयन करते हुए निर्णय लेना था। उसने अपनी बाईं हथेली को पीछे हटा लिया और जियान हान की तलवार को हथियाने के लिए इसका इस्तेमाल किया। उसी समय उसके शरीर पर ताड़ का प्रहार हुआ। उसके कपड़े तुरंत नष्ट हो गए क्योंकि भयानक तलवार क्यूई सीधे उसके शरीर में घुस गई। इस दृश्य के कारण जोंग कबीले के लोगों के भाव लड़खड़ा गए। मरना जियान हान वह था जिसने पहले से ही दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को समझ लिया था। एक तलवार की रोशनी जिसने बहते पानी के गुणों का अनुकरण किया, पूरी तरह से अनब्लॉकेबल। जोंग कियान जल्दी से विस्फोटक गति से पीछे हट गया, मंच से कूद गया। तभी वह जियान हान की तलवार के प्रहार से बाल बाल बचे। हूँ। एक गहरी सांस लेते हुए जोंग कियान राख हो गया। भले ही बदले में जियान हान को चोट लग गई हो, फिर भी वह उसे मंच से उड़ा देना चाहता था। जिसके बाद दर्शकों ने घायल जियान हान को ज़बरदस्त लाभ का आनंद लेना जारी रखा क्योंकि उसने आसानी से ली नियान को दबा दिया। इस तरह के प्रदर्शन ने दर्शकों के दिलों को हैरत से भर दिया। ली कबीले ने ली नियान को लड़ाई के लिए चुना, फिर भी ली नियान ने खुद को हारने की अनुमति देने से पहले जोंग कियान को हराने के लिए जियान हान के साथ संयुक्त सेनाएँ बनाई। ली कबीले ने स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के साथ एक समझौता किया होगा। भीड़ के चेहरों पर भाव अकड़ गए। जोंग यी ने भी इसकी भविष्यवाणी की थी और वास्तव में अगली विधि के लिए ली कबीले ने थोड़ा अधिक शक्तिशाली उम्मीदवार भेजा जबकि स्वर्गीय तलवार संप्रदाय ने एक कमज़ोर उम्मीदवार को भेजा। इसने पहले ही संकेत दिया कि दूसरी लड़ाई के लिए स्वर्गीय तलवार संप्रदाय ली कबीले को उद्देश्य से जीतने की अनुमति दे रहा था। जब लड़ाई शुरू हुई तो ली कबीले और स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के उम्मीदवार एक साथ जोंग कबीले के उम्मीदवार की ओर बढ़े और उनकी संयुक्त सेना ने उन्हें मंच से बाहर निकाल दिया। जिसके बाद ली क्लान ने आसानी से दूसरे राउंड में जीत हासिल कर ली। ली कबीले और स्वर्गीय तलवार संप्रदाय ने एक एक लड़ाई जीती थी। नाली का कीड़ा। क्या षड्यंत्रकारी दोनों ली कबीले और स्वर्गीय तलवार संप्रदाय। उन्होंने वास्तव में इस तरह के घृणित तरीके का इस्तेमाल करने का विकल्प चुना। जोंग कबीले के सभी सदस्य क्रोधित हो गए क्योंकि उन्होंने इस निष्कर्ष को ठंडेपन से कहा। फिर भी उनके कबीले के स्वामी जोंग ही अविचलित रहे। उन्होंने चुपचाप दूसरी पार्टी को घूरते हुए कहा, कबीले के स्वामी ली और संप्रदाय के नेता जियान को बहुत मज़ा आ रहा है।
जियान वुलू ने उदासीनता से जोंग यी पर नजर डाली और उसके बोलने से पहले ही ली जेंटियन के चेहरे पर अवमानना का एक रूप देखा जा सकता था क्योंकि उसने मजाक में कहा था, इस पीढ़ी में आपके जोंग कबीले के सदस्य सबसे कमजोर हैं। उनके पास मूल रूप से तलवार की सीमा पर नियंत्रण के लिए यहाँ लड़ने की भी कोई योग्यता नहीं है। आइए मान लें कि आपके जोंग कबीले को सीधे प्रतियोगिता से बाहर कर दिया गया है ताकि आपके कबीले की प्रतिष्ठा को बचाया जा सके। जोंग कबीले के सदस्यों के पास अगली लड़ाई में भाग लेने का कोई अधिकार या क्षमता नहीं है। ली जेंटियन के शब्दों से कोई भी अनुमान लगा सकता है कि वह स्पष्ट रूप से जोंग कबीले की पूरी युवा पीढ़ी को हे दृष्टि से देखता था। उसका स्वर्गीय तलवार संप्रदाय से हाथ मिलाना इसलिए नहीं था क्योंकि वह जोंग कबीले के लिए डरता था, बल्कि यह इसलिए था क्योंकि जोंग कबीले के पास उनसे मुकाबला करने की योग्यता भी नहीं थी। अगर ऐसा होता तो वे पहले उन्हें खत्म भी कर सकते थे। दूसरी ओर ली कबीले और स्वर्गीय तलवार संप्रदाय दोनों को अपने स्वर्गीय सप्तऋषि तलवार पुत्र पर अत्यधिक विश्वास था। स्वॉर्ड रेंज के नियंत्रण अधिकार हासिल करने का मौका वे अगली लड़ाई पर यह सब दांव पर लगा रहे थे। जोंग कबीले के लिए उन्हें दो प्रमुख शक्तियों द्वारा एक तरफ धकेला जा रहा था। इस तरह की अवहेलना ने जोंग कबीले के सदस्यों को गुस्से से उबाल दिया। ली कबीले ने निश्चित रूप से हद पार कर दी थी। जोंग यी ने अभिमानी ली जेंटियन को देखा और उसके चेहरे पर अभिव्यक्ति अभी भी पहले की तरह शांत थी। युवा पीढ़ी के सदस्य वास्तव में तुलना में थोड़े कमजोर थे। स्वर्गीय तलवार संप्रदाय से जियान फेंग, ली कबीले से ली रैन दोनों अत्यधिक शक्तिशाली थे। कोई आश्चर्य नहीं कि दोनों नेता इतने आश्वस्त थे और आखिरी लड़ाई उन दोनों पर छोड़ना चाहते थे। और इन दो शक्तिशाली उम्मीदवारों की उपस्थिति के कारण दर्शकों का कोई भी ध्यान और ध्यान जोंग कबीले के लोगों पर केंद्रित नहीं था। यदि नहीं तो पिछले कुछ दिनों में वे निश्चित रूप से यह पता लगाने में सक्षम हो गए होंगे कि उस समय के दौरान उनके जोंग कबीले में एक अथाह शक्तिशाली तलवार पुत्र दिखाई दिया था। जियान फेंग, हम इसे आपके अच्छे हाथों में छोड़ देंगे, जियान वुलू ने अपने पीछे वाले व्यक्ति को देखा। यह व्यक्ति जियान फेंग कोई और नहीं बल्कि वह था जिसे आदित्य बोध ने महसूस किया था जब वह तलवार रेंज में ध्यान कर रहा था। जियान फेंग स्वर्गीय तलवार संप्रदाय का एक शिष्य, उनतीस वर्ष की आयु, उत्कृष्ट प्रतिभा वाला व्यक्ति जिसका वर्तमान साधना आधार स्वर्गीय सप्तऋषि क्षेत्र में पहले स्तर पर था। ली रैन, आप आज लड़ाई का फैसला करने के लिए उसके खिलाफ लड़ेंगे, ली जेंटियन ने शांति से बात की। अगले दस वर्षों के लिए तलवार की सीमा पर नियंत्रण अधिकार बिल्कुल स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के हाथों में नहीं आना चाहिए। जियान फेंग और ली रैन दोनों ने केंद्र में पत्थर के मंच पर कदम रखा। यद्यपि उनका प्रभामंडल अभी भी समाहित था, वहां खड़े होने मात्र से ही लोगों को यह आभास हो जाता था कि वे अत्यंत तीक्ष्ण तलवारों के अतुलनीय पराक्रम को विकीर्ण कर रहे हैं, मानो वे दोनों ही तलवारें हों। किन वेन जाओ, जोंग यी चुपचाप बोला। आदित्य ने जवाब में अपना सिर हिलाया और आगे बढ़ा। इस समय जोंग कबीले के सभी लोगों की निगाहें आदित्य पर टिकी थीं। इससे पहले उन्होंने एक बार इस युवक को तिरस्कृत और तिरस्कारपूर्ण दृष्टि से देखा था। फिर भी आज जब उन्होंने आदित्य को बाहर निकलते देखा तो उनके शरीर के भीतर का रक्त गर्म होते ही उनका हृदय जलने लगा।
उन्होंने सोचा कि कैसे उनके साथ अन्याय हुआ होगा, पहले ली कबीले के अपमानजनक शब्दों से और फिर स्वर्गीय तलवार संप्रदाय द्वारा दिखाई गई घोर अवहेलना से। स्वॉर्ड सोन आदित्य जोंग कबीले की खातिर स्लेट को ज़रूर धोएगा। जोंग पेंग के साथ उसके द्वंद्व के दौरान जोंग कबीले के सदस्य पहले से ही जानते थे कि आदित्य कितना शक्तिशाली था। घोर निरंकुश उसके वर्णन के लिए केवल यही शब्द थे। यहाँ तक कि अपनी तलवार को बिना म्यान के आदित्य ने जोंग पेंग के एस्ट्रल नोवा को चकनाचूर कर दिया था। हालाँकि ली नियान और जियान फेंग जोंग पेंग की तुलना में अधिक मज़बूत हो सकते हैं, लेकिन क्या वे आदित्य की तरह कर पाएँगे? पूरी तरह से और ज़बरदस्ती जोंग पेंग को दबा दें, एक सहज जीत प्राप्त करें। वर्तमान में जोंग कबीले के सदस्य इस बात को लेकर चिंतित थे कि लीनियान और जियान फेंग युवा पीढ़ियों के बीच अपनी अपनी शक्ति में सबसे मज़बूत आदित्य से निपटने के लिए सेना में शामिल हो सकते हैं। वो व्यक्ति कौन है? अभी चट्टान के किनारों पर कुछ दर्शकों की निगाहें आदित्य पर टिकी थीं। उन्होंने पहले कभी आदित्य का नाम नहीं सुना था। हालाँकि जोंग कबीले के लोगों की आँखों में ऐसा लग रहा था कि उनके भीतर एक धधकती हुई आग है। ऐसा लगता था जैसे उन्हें इस व्यक्ति पर बहुत विश्वास था और उन्हें विश्वास था कि वह निश्चित रूप से ली रैन और जियान फेंग दोनों को हराने में सक्षम होंगे। फ़िलहाल कुछ ऐसे भी थे जो आदित्य को पहचानते थे। वापस तो जब आदित्य ने अपनी तलवार को चट्टान पर चढ़ाया तो कई ऐसे थे जो उसके साथ रास्ते पार कर गए थे। अभी उन्होंने अनैच्छिक रूप से शुरुआत की तो जिस व्यक्ति से वे पहले मिले थे, वह एक सहायक था जिसे जोंग कबीले द्वारा आमंत्रित किया गया था। लेकिन फिर भी ली रैन और जियान फेंग के सामने यह युवक चाहे कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो, वह अधिक से अधिक एक दर्शक के रूप में भूमिका निभाएगा। उससे कोई लेना देना नहीं था क्योंकि सीधे शब्दों में कहें तो उसकी तुलना दोनों में से किसी से नहीं की जा सकती थी। आपने वास्तव में डिपर स्तर की लड़ाई में भाग लेने का साहस किया। इस समय ली कबीले की दिशा में ली नियान की आँखों के सामने एक अजीब सी चमक आ गई, जैसे वह बोल रही थी, कुछ हैरान महसूस कर रही थी। ली नियान, अगर भाई किन उस दिन आपको नष्ट करने के लिए तैयार नहीं होते तो क्या आपको लगता है कि आप आज भी यहाँ होते? जोंग कियान ने प्रतिकार किया। ली रैन की नज़रें भी आदित्य पर चली गईं। उनके चेहरे पर तिरस्कार का भाव देखा जा सकता था जब उन्होंने कहा, बस मंच से उतर जाओ। अगली लड़ाई उसके और जियान फेंग के बीच की लड़ाई थी। वह बहुत लंबे समय से इस लड़ाई का अनुमान लगा रहा था, इसलिए स्वर्गीय तलवार संप्रदाय और ली कबीले ने एक समझौता किया, जोंग कबीले को प्रतियोगिता से बाहर कर दिया। उनकी जीत ली रैन और जियान फेंग द्वारा तय की जाएगी। जियान फेंग के चेहरे पर एक बेहद शांत भाव था। उन्होंने आदित्य की तरफ़ देखा क्योंकि उनके दिमाग में एक विचार कौंध गया था। क्या यह वही किसान नहीं था जिसे उसने उस रात महसूस किया था? ली रान पर अपनी नज़रें फेरने से पहले उसने केवल आदित्य पर एक आकस्मिक नज़र डाली। जैसा ली रान ने सोचा था, वैसा ही उसने महसूस किया कि इस लड़ाई का आदित्य से कोई लेना देना नहीं था। यह सबसे अच्छा होगा यदि वह अपनी पहल पर मंच से उतरे। आदित्य चुपचाप वहीं खड़ा रहा।
हालाँकि उनके विरोधी स्वर्गीय डिपर सॉवरेन थे, लेकिन उनके लिए समान स्तर पर विरोधियों से जूझने से उन्हें कोई दबाव नहीं मिला। उस दिन प्राचीन राज्य में ग्रैंडजिया के शिखर पर सभी प्रतिभाशाली लोगों के साथ वहाँ उत्कृष्ट शक्तियों की दानवस्तर की प्रतिभाओं सहित क्या उसने भी पहली रैंकिंग प्राप्त नहीं की थी? और अब स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में यदि यह कबीले के स्वामी जोंग यी को तलवार रेंज के अधिकार हासिल करने में मदद करने के लिए नहीं होता तो उन्होंने इस लड़ाई में भाग लेने की जहमत भी नहीं उठाई होती। उनके लिए यह एक ऐसी लड़ाई थी जिसका कोई मतलब नहीं था। बेफिक्र आदित्य ने ऐसा अभिनय किया जैसे उसने ली रैन की बातें नहीं सुनी हो। ली रैन, जो वर्तमान में जियान फेंग पर अपना ध्यान केंद्रित कर रहा था, उसकी आँखों में ठंडक की झलक के रूप में नाराज़गी में डूब गया। जैसे ही उसने अपना ध्यान आदित्य की ओर मोड़ा, उसकी आँखें धीरे धीरे संकरी हो गईं और सीटी की आवाज़ के साथ उसकी पीठ पर प्राचीन तलवार अचानक उसके सामने आ गई। उसकी तलवार की नोक सीधे आदित्य की ओर इशारा कर रही थी। आपको इस लड़ाई में भाग नहीं लेना चाहिए। आपकी पहली गलती जोंग यी की मदद करने के लिए सहमत होना थी। पहले मैंने तुम्हें पीछे हटने का मौका दिया था और तुमने इसे संजोया नहीं। यह तुम्हारी दूसरी गलती थी। ली रैन ने उदासीनता से बात की, जिसके बाद उन्होंने जियान फेंग से कहा, हमें उन्हें बहुत ज़्यादा धमकाना नहीं चाहिए। एक एक तलवार चलती है, देखते हैं कौन पहले उसे मार पाता है। इसके बारे में क्या ख्याल है? जियान फेंग ने ली रैन के शब्दों को सुनने के बाद आदित्य की ओर देखा और कहा, आप हमारे मैच नहीं होंगे, इसलिए बेहतर होगा कि आप अभी मंच से उतर जाएँ, जबकि आप अभी भी कर सकते हैं। स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में जियान फेंग को विश्वास नहीं था कि कोई भी प्रतिद्वंद्वी उन्हें हराने में सक्षम होगा यदि वे दोनों एक ही स्तर पर हों। ली कबीले से एकमात्र अपवाद ली रैन था। यह कहा गया कि ली रैन की प्रतिभा भी बेहद उत्कृष्ट थी और वह एकमात्र व्यक्ति था जो जियान फेंग को रुचि महसूस करा सकता था। जब वह अभी भी युआनफू में था, स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के नेता जियान बुआ ने पहले ही उसे तलवार पुत्र के रूप में चुन लिया था। अब उल्लेख नहीं है, कई वर्षों की साधना के बाद उसका तलवार दिल और भी दृढ़ हो गया था। उनका दृढ़ विश्वास था कि स्वॉर्ड रेवरेंस सिटी में मूल रूप से किसी के लिए समान स्तर पर असंभव था कि वह उसे हरा सके। चूँकि आप एक चाल चलने को तैयार नहीं हैं, इसलिए मैं आपके खिलाफ लड़ने से पहले उसे नष्ट कर दूँ। ली रैन देख सकता था कि जियान फेंग आदित्य को एक मौका देना चाहता था। फिर भी उसके पास धैर्य नहीं बचा था। जैसे ही वह आदित्य की ओर कदम से कदम मिलाता है, उसके हाथ उसकी मंडराती तलवार को पकड़कर आगे बढ़ जाते हैं। तलवार से निकली देदीप्यमान रोशनी की किरणें इतनी चकाचौंध करने वाली थीं कि देखने वालों की आँखें भी खुली नहीं रह सकती थीं। उनकी पूरी तलवार इतनी चमकीली इतनी चमकीली और आँखों को भेदने वाली थी कि उसकी चमक एक प्रज्वलित सूर्य के समान थी। हवा उठी, चमक तेज हो गई। भीड़ ने केवल ली रैन के शरीर को तलवार की रोशनी की किरण में तब्दील होते देखा। जो कमज़ोर थे उनके पास अपनी आँखों के सामने हाथ उठाकर रखने के अलावा कोई चारा नहीं था। ली रैन की तलवार का प्रकाश इतना तीव्र क्यों था? ऐसा लगा जैसे धधकते सूरज की कठोर किरणें।
चकाचौंध करने वाली रोशनी चमकी और अगले ही पल ली रैन की तलवार नीचे गिर गई और लगभग तुरंत ही प्रकाश की एक तीव्र किरण ठीक आदित्य के सामने दिखाई दी। तलवार की रोशनी की यह किरण दूसरों को हड्डियों में ठंडक देने वाली अनुभूति दे रही थी। ली रैन एक ही चाल से आदित्य का गला काटना चाहता था। यह अफवाह थी कि अपने अभिमान के कारण ली रैन ने शायद ही कभी अपनी तलवार का प्रयोग किया हो। लेकिन आज तलवार रेंज की लड़ाई में जहाँ अनगिनत लोग तमाशा देख रहे थे और जियान फेंग के साथ अपनी लड़ाई से पहले उसने आदित्य को खत्म करने के लिए अपनी सबसे दिखावटी और ध्यान आकर्षित करने वाली हड़ताल करने का फैसला किया। जोंग कबीले के तलवार पुत्र के जीवन को अपनी तलवार की भेंट के रूप में उपयोग करना। चकाचौंध करने वाली चकाचौंध के साथ भी भीड़ में से कई अभी भी अपनी आँखें मूंद रहे थे। वे सभी ली रैन की जानलेवा तलवार तकनीक पर एक नज़र डालना चाहते थे। ली कबीले के सभी सदस्यों के होठों के कोने थोड़े मुड़े हुए थे, क्योंकि उनके चेहरे पर अहंकार और गर्व के संकेत देखे जा सकते थे। जहाँ तक ली नियान की बात है, उसके चेहरे पर एक उपहास भरे भाव चित्रित देखे जा सकते हैं। जिस क्षण तलवार उतरेगी, उसी क्षण आदित्य की मृत्यु हो जाएगी। दर्शकों ने केवल उसे अपनी आँखें बंद करते देखा। आदित्य तलवार जो उनकी पीठ पर बंधी हुई थी, बिजली की गति से अचानक अपनी म्यान से बाहर निकली, हवा में उड़ते हुए उनकी फैली हुई हथेली में जा गिरी। उनकी हरकतें असंभव रूप से आकस्मिक और अविश्वसनीय रूप से सहज लग रही थीं। इसके अलावा, उसने ली रैन द्वारा तलवार से वार को चकमा देने की कोशिश भी नहीं की। इस तरह की एक अविश्वसनीय रूप से तेज तलवार को उसके जीवन को चुराने के लिए केवल पलक झपकने के समय की आवश्यकता थी। लेकिन यद्यपि ली रैन तेज था, आदित्य तलवार तेज थी। उसका तलवार पकड़ने वाला हाथ कांप रहा था जैसे तलवार की कीन उसके कंपन के साथ गूंजती थी। हालाँकि दर्शक पहले से ही लीरान की उस तीव्र तलवार की किरण से आदित्य के मारे जाने की कल्पना कर सकते थे। जोंग कबीले के लोग भी दंग रह गए, आदित्य चकमा क्यों नहीं दे रहा था? लेकिन अभी उस तलवार की आक्रमण गति से आदित्य के पास चाहकर भी चकमा देने का कोई अवसर नहीं रह गया था। तलवार की किरण नीचे उतरी, आदित्य का सिलहुट अलग हो गया और दर्शक अवाक होकर देखते रहे। जोंग कबीले के लोगों ने महसूस किया कि उनके दिल ठंडे पड़ गए हैं, जबकि अन्य लोगों ने महसूस किया कि यह केवल उम्मीद की जा सकती थी। ली नियान के होठों के कोने और भी ऊँचे हो गए क्योंकि उसके चेहरे पर उपहास और भी अधिक प्रमुख हो गया। वह ठीक इसी समय एक विचित्र घटना घटी। उन्होंने एक धुंधली सी छाया को धीरे धीरे लंबा होते देखा, एक आकृति में प्रकट होने से पहले जो अंतः ली रैन से दो कदम पीछे दिखाई दी। ली रैन ने तलवार की किरण को सिलहूट को अलग करने के लिए निर्देशित किया, केवल यह देखने के लिए कि सिलहूट पूरी तरह से गायब हो गया था, जिससे उसका स्लैश शून्य पर गिर गया। यह कितनी तेज है, दर्शकों ने हवा की ठंडी सांस ली। यहाँ तक कि अपनी अंधाधुंध हमले की गति के साथ भी ली रान अपने प्रतिद्वंद्वी को हिट करने में कामयाब नहीं हुए। तलवार का इरादा गायब हो गया और इसके साथ तलवार की किरण बिखर गई। फिर भी आदित्य को अपने मूल स्थान पर खड़ा देखा जा सकता था, उसकी पीठ ली रैन की पीठ की ओर थी। सभी दर्शकों की निगाहें उस पर टिकी थीं, वे देखना चाहते थे कि कहीं आदित्य उस प्रहार से घायल तो नहीं हुआ है। ली रैन धीरे धीरे मुड़ा, फिर भी आदित्य निश्चल रहा। इससे दर्शकों की आह भर गई, आदित्य अभी भी ली रैन के हमले से नहीं बचा था। यह कैसे संभव है?
एक कर्कश आवाज़ ने चुप्पी तोड़ी। ली रैन जिसने अपने शरीर को मोड़ा, हांफने लगा। उसके गले पर एक खूनी घाव देखा जा सकता था, क्योंकि उसमें से लगातार ताज़ा खून बह रहा था। उस पल में सभी की निगाहें उस पर टिकी हुई थीं, जैसे उनके चेहरों पर आतंक के भाव दिखाई दे रहे थे। ली रैन धीरे धीरे ज़मीन पर गिर पड़ा, मर गया। तलवार तेज होती है, आदमी गिरता है। जब तलवार की खेती करने वालों ने वार पार किया तो तलवार की हवा सबसे खतरनाक थी। जरा सी चूक से गला काटा जा सकता है। ली रान ने खुद को किसी से श्रेष्ठ माना, अपने औसत दर्जे के कौशल को उदारता से दिखाया और आदित्य को अपने हिसाब से लड़ाई छोड़ने का मौका दिया। फिर भी अंत में उसके गले पर एक वार से मारा गया। ली कबीले के बेटे की तलवार गिर गई है। ली नियान के शरीर में एक तीव्र ठंड छा गई। भयभीत होकर वह अविश्वास के साथ अपने सामने के दृश्य को देखती रही। गिरी हुई आकृति को देखकर उसका शरीर अनायास ही कांपने लगा। ली कबीले के सभी लोगों के भाव भस्मीभूत थे। वे स्वर्गीय तलवार संप्रदाय के साथ एक समझौते पर आए क्योंकि वे ली रैन को जियान फेंग के खिलाफ लड़ने का मौका देना चाहते थे, यह देखने के लिए कि उनमें से कौन अगले दस वर्षों के लिए तलवार की सीमा पर नियंत्रण अधिकार हासिल करने में सक्षम होगा। लेकिन अब ली कबीले को वास्तव में प्रतियोगिता से बाहर कर दिया गया था और उन्होंने एक सोर्ड सन भी खो दिया था। उत्कृष्ट तलवार बेटा, किन वेन. जोंग कबीले के सभी लोगों की आँखें कट्टरता से चमक उठीं। पहले वे अभी भी घबराए हुए थे, लेकिन अब उनकी निराशा पूरी तरह से गायब हो गई, उनके दिलों में केवल गर्म खून की लहर दौड़ गई। वह तलवार का हमला बहुत ही शानदार था, जो जोंग कबीले के अपमान की संपूर्णता को मिटा देता था, इसे ली कबीले के लोगों के चेहरों पर एक कड़ी स्मैक में बदल देता था। इससे पहले ली कबीले के कबीले के स्वामी ली जेंटियन ने जो शब्द कहे थे, वे अभी भी हवा में गूंज रहे थे। अब वह बस अपने आप को चेहरे पर थप्पड़ मार रहा था। जोंग यी ने उदासीनता से कहा, कबीले के मालिक ली, अपने मुर्गियों की गिनती मत करो। जोंग यी ने उदासीनता से कहा, उनके शब्दों ने ली जेंटियन की आँखों में एक भयानक ठंडी रोशनी झिलमिलाहट पैदा कर दी, क्योंकि वह मंच पर खड़े आदित्य को घूर रहे थे। इसे साफ करो, ली जेंटियन ने अपने हाथों को लहराया क्योंकि उसके कबीले का कोई व्यक्ति ऊपर गया और ली रैन की लाश को ले गया। तीनों शक्तियाँ इस बात पर सहमत थीं कि प्रतियोगिता में जीवन और मृत्यु उनके अपने भाग्य द्वारा निर्धारित की जाएगी। ली रान आदित्य को मारना चाहता था, लेकिन इसके बजाय उसे मार दिया गया। इस क्षेत्र में सभी के चेहरे पर आश्चर्य के भाव थे। ऐसा लगता है कि जोंग कबीले ने बहुत पहले से अपनी तैयारी कर ली थी। प्रारंभ में ली क्लान अगले दस वर्षों के लिए स्वॉर्ड रेंज के नियंत्रण अधिकार प्राप्त करने के लिए अंतिम लड़ाई में सीधे स्वर्गीय तलवार संप्रदाय को शामिल करना चाहता था। फिर भी उन्होंने यह अनुमान नहीं लगाया था कि वे पीड़ित बन जाएँगे, जिससे उनके लिए मार्ग प्रशस्त होगा। इसके बजाय जोंग कबीले अगली लड़ाई के लिए जब तक जोंग कबीला विजयी रहा, तब तक तलवार की सीमा पर नियंत्रण का अधिकार जोंग कबीले का होगा। जब भीड़ की निगाहें एक बार फिर आदित्य पर चली गईं, तो उन्होंने केवल उसे जियान फेंग को घूरने के लिए अपना सिर झुकाते देखा। जब तक आप कर सकते हैं, तब तक आप मंच से नीचे उतर सकते हैं।
आदित्य की आवाज़ बेहद साधारण थी, बिना किसी उतार चढ़ाव के। पहले जियान फेंग ने उसे मंच से नीचे उतरने की अनुमति दी थी और अब वह जियान फेंग को बोले गए शब्दों का जवाब दे रहा था। लेकिन अब स्थिति पहले से अलग थी। इससे पहले हर कोई सोचता था कि जियान फेंग के शब्द उचित थे, लेकिन अब उनकी स्थिति उलट गई थी। तलवार की एक चाल ने लीरान को मार डाला था और यद्यपि जियान फेंग स्वर्गीय तलवार संप्रदाय में सबसे मज़बूत प्रतिभा वाला उम्मीदवार था, क्या वह जोंग कबीले के तलवार पुत्र के खिलाफ लड़ने के लिए पर्याप्त मज़बूत था? उस दिन चट्टान के नीचे समतल भूमि में वह महिला जिसने कभी आदित्य तलवार कला का अतुलनीय अनाड़ी कहकर मज़ाक उड़ाया था, ने अपनी इंद्रियों पर अतियथार्थवाद का एक उछाल महसूस किया। वह जिसका उसने पहले उपहास किया था, अपने आदरणीय वरिष्ठ भाई जियान फेंग को अपनी मर्ज़ी से मंच से उतरने के लिए कह रही थी। तलवार कीन तलवार की छाया प्रकट करना। वास्तव में आपने किस दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि को समझा? जियान फेंग ने पूछा। तलवार के ऐसे इरादे ने उनके दिल में भी एक ठंडक का एहसास करा दिया। मुझे नहीं पता कि दूसरे इसे क्या कहते हैं, लेकिन मैंने इसे नाम दिया स्वॉर्ड मेलोडी, आदित्य ने उदासीनता से कहा। जियान फेंग ने अपना सिर हिलाया। स्वॉर्ड कीन, स्वॉर्ड मेलोडी, यह इसके लिए एक अत्यंत उपयुक्त नाम है। मुझे डर है कि अगर मैं इस मंशा के खिलाफ लड़ता हूँ तो मेरा अंत वही होगा जो ली रान का था। मैं अपनी हार स्वीकार करता हूँ। जियान फेंग के शब्द हवा में गूंज रहे थे। दूसरों की राय पर ध्यान न देते हुए और तलवार स्वर्गीय संप्रदाय की प्रतिष्ठा की उपेक्षा करते हुए वह मुड़ा और मंच से नीचे चला गया। वह हार मान रहा था। क्या यह मृत्यु के भय से था या उसका तलवार दिल काफी दृढ़ नहीं था? इसके विपरीत यह सीधे तौर पर था क्योंकि जियान फेंग का सोर्ड हार्ट इतना दृढ़ था कि वह उस स्थिति में खुलेपन और ईमानदारी के साथ ऐसे शब्दों का उच्चारण कर सकता था। अगर आदित्य के साथ उसका झगड़ा होता तो उसकी मौत निश्चित रूप से आसन्न होती, इसलिए उसने मंच से उतरने का फैसला किया।